आज जो हम लोग चाप्टर पढेंगे वो है बायोटिक्नोरोजी का पहला चाप्टर बायोटिकनोरा यूनिट ही बहुत इंपोटन्ट है क्योंकि हर बार इस यूनिट से अराउंड छे से इस साथ क्वेशन बन जाते हैं पर्स्ट चाप्टर से हर साल दो से चार के बीच में क्वेशन रहते हैं, अभी 2023 में भी तीन चार क्वेशन आये थे, तो आप समझ लिजी, इसका इंपोर्टेंस कितना जादा है, 12 से 16 नंबर आपके नीट 2024 के एक्जाम के इस चाप्टर पे डिपेंड कर रहे हैं, और जैसे से पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं कोशिश करूंगे कि जिस सिक्वेंस में चीजें होती एं चाप्टर में उसी सिक्वेंस मैं आपको पढ़ाऊं, और NCRT में आपको साथ साथ में पढ़ा दूंगी, आप फिर खुद से समझ सकते हैं, कि अच्छा, यहाँ य कर पाएंगे आपको बिल्कुल कर पाएंगे और साथ में मैं आपको अपनी खुद की बनाई हुई DPPs, daily practice papers भी दूंगी अपने telegram पे उससे क्या होगा कि NCRT का line by line question आपको पदा चल जाएगा कि आपको आता है या नहीं आता क्योंकि line to line ही हमें NCRT learn करनी है मेरे telegram का ID रहता है रितु रतेवाल official एक लाग से जाधा का बच्चा है तो आपने वो ही जॉइन करना है बहुत सारे fake groups है आपने वो जॉइन नहीं करना है end में इस chapter का next Sunday not this Sunday next Sunday इसमें इसका test आपको मिल जाएगा टेलिग्राम पे ही वो भी मेरा खुद का खुद से बनाया हुआ test है जो मैंने बैटके एक एक कोई line NCRT की आप लोगं के लिए test में उतार के आपको दी हुई है वो भी आपको टेलिग्राम पे मिलेगा रितु रतेवाल official so make sure class join अगर आपने कर ली है इसको पढ़ने से पहले आप एक लिए टेलिग्राम को क्लिक कर दीजे कि भईया मैंने जोइन कर लिया ताकि आपको सारा written material मिल जाए जो मैं नोट्स यहां पे मिलाओंगी बनाओंगी वो नोट्स भी आपको वहां पे मिल जाएंगे now let's start with the chapter बहुत logical chapter है step by step chapter है तो आप थ्यान से सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा बिलकुल आएगा what is recombinant DNA technology यह chapter है recombinant DNA technology जिसको हम RDT भी कहते है recombinant DNA technology RDT भी कहते हैं इसको और इसी को हम genetic engineering यह GE भी कहते हैं यह सेम चीज़ है RDT equal to genetic engineering देके यह क्या है पहले आपको इसका basic process बता होना चाहिए genetic engineering मतलब कि आपने किसी के genes में engineering लगा दिये मतलब कुछ change कर दिया है आपने किसी के genes में ठीक है आप क्या करते हैं आप कोई host organism लेते हैं this is a host cell या organism मैं एक cell ले रही हूँ उस organism का या हो सकता है वो single cell organism हो बैक्टीरिया हो तो host cell ले लेते हैं हमने इसके genetic material को change करना है उसमें engineering कर देनी है इसका खुद का खुद genetic material है मान लिजे यह इसका खुद का chromosome है यह मैंने DNA बनाया है chromosome की shape में नहीं बनाया बट यह chromosome है अब अगर यह bacteria है तो इसके पास nucleus नहीं है तो यह ऐसे ही cytoplasm में पड़ा हुआ है अगर यह कोई eukaryotic cell है तो मैं यहाँ पे nucleus भी बना सकते हूँ तो मैं आभी इसको ऐसे छोड़ रहे हूँ मुझे इसके genetic material में जो इसके पास genetic material है DNA है उसमें engineering करनी है उसमें change करना है अब मैं क्या करूंगी मैं एक जीन यह से मैं एक DNA अलग से उठाओंगी मैं किसी और organism का E. coli का नहीं some other organisms DNA मैं यहाँ पे उठाओंगी suppose it is human DNA for example इसमें मुझे एक gene बहुत पसंद आया आपको पते है gene क्या होता है piece of DNA नहीं होता है तो इसमें एक specific gene है जो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यह माल लो यह green में जो है यह एक gene है जो मुझे बहुत पसंद है suppose it is the gene for insulin insulin एक hormone है जो human body में produce होता है और अगर किसी का blood glucose level उपर चला जाए तो हम वैसे तो हमारी body खुद से insulin produce करती है तो हमारे blood glucose level को control में रखता है लेकिन माल लो किसी की body insulin produce करना बंद कर दे तो उसका blood glucose level बहुत उपर चला जाता है और उसकी death हो सकती है इस condition को हम diabetes कहते हैं तो ऐसे लोगों को जिनकी body insulin खुद बनाना बंद कर दे उनको हम बाहर से insulin के injection देते हैं अब बाहर से insulin आप उस human being को कैसे दोगे या किसी और human being का insulin आप निकाल के दे सकते हो insulin निकालना बहुत मुश्किल है भाई human body से आप नहीं निकाल पाओ फिर आप क्या कर सकते हो आप गाय का insulin निकाल सकते है या आप पिग का जैसे पिग के insulin को पॉरकाइन insulin कहते हैं गाय के insulin को बवाइन insulin कहते हैं आप वो निकाल के remove करके ठेक है और आप human में inject कर सकते हो लेकिन दिक्कत उसकी यह है कि वो दूसरी species है तो वो हमारे अंदर chemical reaction कर सकता है क्यों ना मैं recombinant DNA technology की help से human insulin का gene काट दूँ सपोज यह insulin gene है मैंक्स को यहांसे cut कर दूँ यह जो green बाला है यह insulin gene है मैंक्स को यहांसे cut करके यह gene मैं एक bacteria E. coli की body में डाल दूँ तो E. coli के enzymes यूज करके यह gene यहां पर express हो सकता है gene express होने का मतलब होता है gene से RNA और फिर RNA से protein बन गया तो insulin protein में E. coli की body में बना सकते हैं फिर मैं E. coli को निचोड के तोड के जो भी है मैं insulin अपना निकाल के injection में भरके उस human being को दे सकते हूं तो recombinant DNA technology यही है बेटा किसी gene of interest बोल देते है हम इसको जो भी हमारा gene interest का है जिसको की हम चाहते है कि उससे protein बने है तो मैं इसको यहां पर gene of interest कह सकते हैं यह तो मैंने gene of interest का interest का example लिया है insulin gene gene of interest कोई भी हो सकता है कोई भी hormone कोई भी chemical produce करने के लिए कोई gene हो सकता है पर यहां मैंने example लिया है insulin gene का कोई भी gene of interest इसको मैं GOI भी लिख हूंगी जगे जगे पर हमने निकाल के किसी और organism में डालना है और यह organism कोई भी हो सकता है यह prokriotic cell भी हो सकता है यह plant cell भी हो सकता है यह eukaryotic cell भी हो सकता है depending कि हमें क्या produce करने है जैसे humans में कुछ ऐसे substances हैं जो कि prokriots बहुत अच्छे से नहीं produce कर पाएंगे क्योंकि prokriotic और eukaryotic machinery थोड़ा अलग रहता है protein production का ठीक है तो कुछ है जो हम yeast में produce करेंगे तो recombinant DNA technology क्या है अपने gene of interest को हमने किसी दूसरे organism में डालना है जिसको हमने host organism या host cell बोलना है ठीक है और वहां से अपना desired protein produce करवाना है यह recombinant DNA technology है अब सुनने में यह बहुत बात असान लगती है ठीक है मैं फिर इसको काट दो और इसमें डाल दो लेकिन यह इतना असान नहीं है इसके steps है तो four steps हमने इस chapter में पढ़ने है जैसे कि एक step ही है कि भाईया यह आपको यहां से और यहां से properly gene काटना है तो ऐसा हम कौन सा enzyme लें कि जो properly वहीं से ही gene काट दे कि properly हमारा gene of interest हमें मिल जाए तो हमारे पास एक enzyme होता है बेटा जिसको हम बोलते है molecular scissors क्या बोलते है molecular scissors, scissors होती है कैंची ठीक है ऐसे मैं उसको ऐसे दिखाऊंगी कैंची की तरह ऐसे दिखाऊंगी यह basically एक enzyme है जिसका actually में असली नाम है restriction endonuclease इसका नाम यह क्यों है मैं आपको बता देते हूँ कोई बात नी अभी नहीं जब restriction endonuclease को topic पढ़ेंगे अभी के लिए आप यह जान लो, this is a nuclease, nuclease मतलब nucleic acid को तोड़ने वाला enzyme ठीक है nucleases में DNAs भी हो सकते हैं जो DNA को तोड़े, RNAs भी हो सकते हैं जो RNA को तोड़े so nucleases is a big category of enzymes which break nucleic acids endonuclease का मतलब होता है जो बाहर से ना तोड़े, end से ना तोड़े, देखो nucleases में exonuclease और endonuclease हो सकते हैं exonuclease का मतलब होता है जो बाहर से आपके nucleotides remove करना शूरू कर दे endonuclease का मतलब होता है जो beach से cut मारे, बाहर से ना nucleotides ना निकालके beach से cut मारे कहीं से और specific location पे cut मारे, beach से तो यहां से भी लग सकता है cut मेर को चाहिए, बिलकुल specific location पे, यहां पे मेरा molecular scissor cut मारना चाहिए और यहां पे मेरा molecular scissor cut मारना चाहिए ऐसे specific locations पे जो enzymes cut मार सकें, उनको restriction endonuclease को लते हैं restriction endonuclease पे पूरा एक topic है इस chapter में पढ़ने के लिए और उसे बहुत सारे neat questions आते हैं, which we are going to study so restriction endonuclease नाम के enzymes है, जिसको molecular scissors भी कहता है, मैंने अपना gene of interest काट लिया and I have got this beautiful gene over here, insulin gene all I have to do is to put it here, तेक है, अब क्या है बिटा, मेरे पास direct इसमें डालने की technology भी है तेक है, although DNA को डालना हमेशे ही मुश्किल होता है, cell के अंदर, क्यों मैं समझाती हूँ cell की जो, cell membrane होती है, वो lipid plus protein की बनी होती है और इसका बहुत बड़ा part lipid का बनाता है, जो central part होता है तो lipid हमेशा lipid soluble molecules को ही अंदर एंटर करने के लिए, जो है, allow करता है DNA is actually a water soluble molecule water soluble is not a very good word, hydrophilic is a good word, let me write hydrophilic it's a hydrophilic molecule इसकी बात हो रहे है, DNA की बात हो रहे है तो इसके लिए इससे निकलना बहुत मुश्किल है, तो हमने इससे टेक्नीक्स बनाई है कि हम इसको इसमें डाल सकते है मालो मैंने इसको directly डाल दिया, और यहाँ पे मेरा piece of DNA यहाँ पे आ गया यह मेरा insulin gene आ गया, आपको क्या लगता अब यहाँ पे क्या होगा, क्या यह protein बनाने शुरू कर देगा most probably यह protein नहीं बनाएगा, most probably यह ऐसे ही पढ़ा रहेगा देखो, protein बनाने के लिए ज़रूरी है, पहली बात तो एक cell में सिर्फ एक gene के होने से हमारा क्या ही protein बनेगा, कितना molecules of insulin बन जाएगा हमारा फाइदा तब है कि जब भी यह bacteria multiply करे यह एक bacteria से दो bacteria बनाएगे, जब भी इसकों बोल देंगे, progeny जब भी यह progeny बनाएगे, तो यह साथ में replicate हो यह जो हमारा gene of interest है, इसकी copies बने, और फिर एक copy इदर आजाएगे और एक copy इदर आजाएगे, तो अगली बार जब यह फिर से replicate हो, तो फिर से इसकी copy बने और फिर से वो अगली progeny cells में आएगे, तब ही हमारा protein बनने का chance है क्योंकि मानलो यह cell मानलो protein बना भी दे, एक cell के protein बनाने से हमारा कोई काम नहीं बनेगा न, हमें तो insulin का कुछ molecule तो दो, 10 लाख molecule, 20 लाख molecule, कुछ तो दो, तब तो मैं उसको निकाल के तभी तो मैं commercially viable है मेरे लिए वो निकालना, एक cell से में क्या insulin निकाल लूँगी, कुछ निकाल पाऊंगी, so मेरा काम तब बनेगा, मेरा जो protein बनाना है, एसे protein को recombinant protein बोलते हैं, जो किसी और organism में बनता है, कि cell कि, gene किसी और का है, और express किसी और में हो रहा, gene expression मैं ने बता दिया क्या होता है, gene से RNA बनना और RNA से protein बनना, एक है, so किसी और organism के gene से protein किसी और organism में ब जा सके, मालो इस bacteria के 2,00,000 molecules बन जाएंगे, cells बन जाएंगे, sorry, 2,00,000 cells बन जाएंगे, तो 2,00,000 के 2,00,000 में मेरा geno-pintrust जाना चाहिए, तब तो insulin मिलेगा, तो, directly, अगर मैं इसको डाल दू, most probably replicate नहीं करेगा, और यह replicate नहीं करेगा, तो यह आगे progeny cells में नहीं जाएगा तो मेरा काम नहीं बनेगा, क्यों replicate नहीं करेगा, actually मैं किसी भी piece of DNA को replicate कराने के लिए, मालो यह कोई piece of DNA है, and I want कि इसके 2 piece of DNA बन जाए, replicate करने हो जाए, so actually, this is DNA replication, for DNA replication, this piece of DNA, this original piece of DNA, has to have a specific sequence of base pairs called origin of replication, origin of replication, origin of replication, ऐसे base pairs का sequence होता है, जहां से DNA replication start होती है, DNA replication starts from, यह आपको question आ सकता है, needs में कि DNA replication कहां start होती है, इसको ORI भी कहते हैं, बीटा, origin of replication, एक है, तो भाया, ORI नहीं है, तो replication नहीं है, तो replication नहीं हो सकता है, जब replication होगा, तो समझे नहीं, यहां पर भी ORI आएगा, यहां पर भी ORI का भी तो replication होगा, तो जो मेरा piece of DNA है, इसके पास most probably ORI नहीं है, अगर ORI नहीं है, तो इसका replication नहीं होगा, replication नहीं होगा, तो progeny cells में नहीं जाएगा, progeny cells में नहीं जाएगा, तो मेरा protein नहीं बनेगा, मुझे क्या चाहिए, I need it to have an ORI, so मैं क्या करूँगी, इसको एक और piece of DNA के साथ जोड़ दूँगी, उसके पास ORI होगा, और फिर मैं इनको इसमें डालूँगी, मैं इसको directly ना डालके, देखो, अगर मैं directly डाल रही हूँ, तो मेरा best effort ही हो सकता है, कि मैं इसको इसके साथ जोड़ने के कोशिश करूँ, जो kromosomal DNA, तो this is kromosomal DNA, kromosomal DNA के पास अपना ORI रहता है बेटा, जैसे इसके पास यहरा ORI, यह इसका ORI है, अगर मैं directly डाल रही हूँ, तो मेरे को क्या कोशिश करनी चाहिए, कि इसका attachment मेरे kromosomal DNA के साथ हो जाए, अगर kromosomal DNA के साथ मेरा gene of interest जुड़ गया, तो kromosomal DNA के पास अपना ORI है, तो मेरा replication हो जाएगा, लेकिन यह generally बहुत मुश्किल प्रोसेजर होता है कि आप nucleus के अंदर deliver कर दो अपना gene of interest, मानलो यह eukaryotic cell और समें nucleus है तो, और वो फिर जुडबे जाए और फिर वो replicate भी हो जाए, इस वेरी difficult, what we do, what is the easier process, I take another piece of DNA, okay, I take another piece of DNA, why I am making it round, क्योंकि जो सबसे common piece of DNA जो इस चीज के लिए use किया जाता है, अगर मुझे prokriotic host cell में कोई अपना gene of interest डालना है, तो उसे हम plasmid कहते है, now what is a plasmid, let's talk about it, plasmid is, मालो यह bacterial cell है, bacterial cell में एक ही chromosome रहता है और वो generally circular रहता है, like this, ठीक है, this is chromosomal DNA, yes, prokriotic cells में chromosomal DNA के अलावा कुछ extra-chromosomal, मतलब chromosome से अलग circular pieces of double-stranded DNA, ऐसे पड़े होते हैं, these are called plasmids, plasmids का definition क्या लिखेंगे हम, what is a plasmid? it is a circular, extra-chromosomal, extra-chromosomal मतलब, chromosome जो main chromosome है अलग, extra-chromosomal circular double-stranded pieces of DNA, which replicate independent, independently, of chromosomal DNA, chromosomal DNA अलग replicate करेगा, इनके पास अपना ORI अलग से रहता है बेटा, जैसे यह मानलो इसका ORI है, ठीक है यह इसका ORI, this is the ORI, अब क्या है, यह chromosomal DNA replicate करे ना करे, यह अपना replication खुद से ही चलते रहते हैं, plasmid में, अपने आप इनकी replication होती रहती है, तो अगर मैं किसी एक plasmid को बहर निकाल दू, अचा इन में क्या होता है, non-essential genes होते हैं, मतलब मैं इनको निकाल दूँगे तो cell की death नहीं हो जाएगी, बड़े non-essential genes होते हैं, मालनो एक plasmid में बहर निकाल दू, मैं उसको काटके, कट मारके उसमें, उसमें अपना gene of interest डाल दू, और फिर मैं यह plasmid वापस reintroduce कर दू, तो मेरे gene of interest को ORI मिल जाएगा, क्योंकि plasmid के पास already अपना ORI है, और plasmid बहुत सारा अपनी ही copies बनाता रहता है, तो मेरा gene of interest भी copy होता रहेगा, मालो मैंने इसमें अपना gene of interest डाल दिया, सपोज यह मेरा gene of interest है, तो अब जब भी plasmid copy होएगा, इसमें मेरा gene of interest भी copy होएगा, मालो यह plasmid ऐसे copy होगया, तो मेरा gene of interest साथ में copy होगया, है ना, तो मेरे gene of interest की बहुत सारी copies बन जाएगी, जब यह cell replicate करेगा, तो plasmid की बहुत सारी copies में से कुछ इधर चले जाएगी, कुछ इधर चले जाएगी तो मेरा gene of interest भी प्रोजनी cells में आ जाएगा, सो मेरे लिए एक बहुत अच्छा तरीका है अगर मैं इसका plasmid बहार निकाल दूं, काट दूं और फिर अपना gene of interest उसमें घुसा के plasmid में वापस reintroduce कर दूं, ऐसे piece of DNA को, so plasmid is one such piece of DNA और भी बहुत सारे piece of DNA जो हम यूज कर सकते हैं, जो कि हम पढ़ेंगे, एक आगे topic आएगा जिसको हम वेक्टर बोलेंगे, वेक्टर में हम पढ़ेंगे, such piece of DNA which is used to carry the gene of interest, such piece of DNA is called a vector. What is it called? So plasmid is a vector. Now, जैसे कि vector, मच्छर एक vector है, Plasmodium, Malarial Parasite के लिए, वो एक इंसान से दूसरे इंसान में Malarial Parasite डालने के लिए, वो इदर से उदर ले जाने का काम कर रहा है Malarial Parasite को, वैसे ही ये gene of interest को बाहर से अंदर ले जाने का काम कर रहा है, तो I will take a vector, in this case I will take the plasmid, तो E. coli का ही plasmid निकाल दिया मैंने, and फिर मैंने इसमें कट मारा हूँ, इसको भी beta मैं किससे काटूंगी, I will cut it with molecular scissors, ये, ये molecular scissors यहीं, और same molecular scissors I will use here. Now, restriction endonucleases, molecular scissors यह होती हैं, वो बहुत सारे प्रकार कियें, 200-300 तो हम discover कर चुके हैं, नहीं, जादा जादा, I am so sorry, जादा कर चुके हैं, 200-300 strains हैं, काफी सारे restriction endonucleases discover कर चुके हैं, हार restriction endonuclease एक specific site पे cut मारता है, ठीक है, तो जो मैंने restriction endonuclease यहां use की है, save restriction endonuclease मुझे वेक्टर को cut करने के लिए use करना होता है, you might ask why, मैं यहां पे कोई और कर दो, यहां पे कोई और कर दो, इसका reason हम जब restriction endonuclease का topic detail में पढ़ेंगे न, तब मैं आपको समझाऊंगी, but just remember, this and this restriction endonuclease has to be the same, so मैंने इसमें cut मारा and मेरा plasmid ऐसे खुल गया, I am going to take my gene of interest and I will say कि भाया इसमें इसको जोड़ दो, अगर मुझे इसको यहां पे जोड़ना है तो मेरको यहां पे बेटा bond बनाना पड़ेगा इनके बीच में, DNA की backbone में कौन सा bond होता है, phosphodiester bond होता है, तो basically मुझे यहां पे phosphodiester bond बनाना पड़ेगा, phosphodiester bond अपने आपनी बनता, हमें एक बूंद glue की डालने पड़ते हैं यहां पे, थोड़ा सा glue यहां पे, थोड़ा सा glue यहां पे, तो यह जो glue डालता है, यह glue डालने वाला, मानलो यह glue की किप्पी रख्य हुए है इसने, उससे यह glue डाल रहा है, यह एक और enzyme है, इसे कहते हैं DNA ligase, ligate करना, अगर आपके English अच्छी है तो ligate कमर करने का मतलब आपको पता है, क्या होता है, जोड़ा, तो जब भी दो पीस अफ डिनने को जोड़ना है, तो आपने DNA ligase नाम का enzyme डालना है, तो आपने DNA ligase सा जोड़ दिया, आपने DNA ligase सा जोड़ दिया, Now we have something beautiful, this is the DNA of a bacteria, this is the DNA of a bacteria, bacteria का DNA, यह plasmid DNA है, and this is the DNA of a human being, यह this is the DNA of two species now, joined together by ligase how amazing is that you can actually join DNA of two species, इससे हमें क्या पत्त चलता है इससे हमारी वो थीओरी भी थीओरी भी थीओर होती है और पता है यह बिल्कुल इसके जीन की तरह फंक्शन करेगा, यह इसका आरने बनाएगा, प्रोटीन बनाएगा, सब कुछ बनाएगा इसके बास ORI है तो हमें कोई दिक्कत भी नहीं है इसका ORI है ईसे आप किसी भी थो स्पीशित का जॉइंट कर सकते हो, यहान तो उसीड पिझेमपल है बेक्टिरील एन हुट है तुछ बीन नीसे थैने प्टेयने मेटिरण अप्टिर आप्टिरीली थो स्पीशिति स्कॉल्री कोफिकें ए विर्यकॉंविन ने meaning क्या है, recombinant that you are combining two different DNAs recombinant DNA आपने बना लिया है, ठीक है since यह recombinant DNA plasmid के form में है, आप यहाँ पे सको recombinant plasmid भी कह सकते हो, so this recombinant plasmid has recombinant DNA recombinant plasmid आपने बना दिया, ठीक है this recombinant plasmid now we are going to force it to enter the host cell, which is very difficult, इतना easy से यह अंदर नहीं जाएगा, क्योंकि DNA is a hydrophilic material, so hydrophilic material को lipid वाली उससे cross करना बहुत difficult है, so we are going to you know, अलग-अलग torture करेंगे, जैसे हम बेक्टिरिया का एक simple सा torture ही होता है, कि we pass electricity from the bacterial cell which is called, this method is called electroporation तो जब electroporation होता है, तो इसकी membrane में बड़ा-बड़ा छेद बन जाता है पोर्स बन जाते है, उस पोर से जो plasmid है, वो एंटर कर जाता है this plasmid is going to enter like this, and यह हमारा gene of interest के साथ आ गया देक्या, ORI तो इसमें है यह देक्या, and this is going to enter, and now this can be done by electroporation एक तो मैंने method बताया ही है दूसरा method जो हम इसको directly डालने में help कर सकता है वो है, calcium chloride से treatment कर देते हैं हम इस cell का कोई भी divalent cation से treat कर देते हैं, divalent cation में दो valency वाला cation से treat and then we give it shock therapy shock therapy as in हम इसको पहले कुछ heat करेंगे and then फिर एकदम से bacterial cell हो जाता है and then transient pores बन जाते है and then वो इससे enter कर जाता है यह दोनों चीज़े electroporation और जो shock therapy वाला heat shock वाली चीज है यह भी मैं आपको अलग से पढ़ाऊंगे भी हाला कि मैंने आपको बता दिया basics बता दिया मैंने आपको आपको समझ में आ जाए and then this has entered पर depend करता है, एक plasmid 100 copies भी बना सकता है एक cell के अंदर और एक plasmid 10 से 15 copies भी बना सकता है, so यह कौन decide करता है कि plasmid कितनी copies बनाएगा ORI ही decide करता है, so ORI is origin of replication, यहां से replication होगा plus it decides the copy number decides how let me write it nicely decides the copy number कि किसी plasmid की कितनी copies बनेगी यह भी ORI ही decide करता है तो ORI जब जैसे जैसे अपनी क्या कहते है plasmid जैसे अपनी copy करेगा वैसे वैसे मेरा gene भी copy होता रहेगा मेरा gene of interest भी copy होता रहेगा ठीक है and then वह आगे progeny में भी फिर यह plasmid जाएगा मेरा काम पूरा हो गया यह मेरा gene of interest चला गया ठीक है this is my process of recombinant DNA technology I hope यह clear है step by step आपको clear है first you will have a DNA that you you know jiska gene आपलेना चाहते हो then you will cut that DNA at precise locations with the help of restriction endonuclease and you will have your gene of interest now your gene of interest has to be ligated to another DNA with an ORI this DNA is called a vector in this case we are taking plasmid as the vector अब आप plasmid और इसको combine करेंगे plasmid को भी आप same molecular scissors से काटेंगे same restriction enzyme से काटेंगे and then you are going to join it to form a recombinant DNA plasmid with the help of an enzyme called rygase and then with the help of various techniques आप इसको host cell में डाल तेंगे now I have to teach you one more concept here and then we are done with this slide recombinant DNA technology का purpose आप समझ चुके हैं कि आप यहां से माला this is going to produce an RNA and this is going to produce an RNA and this is going to produce a protein further which protein insulin right this is called expression of a gene all the progeny is going to express this gene and we are going to get insulin how are we going to get insulin इसका बेक्टेरिया को कि मैं छोड़ दूँ कि उख जाएगा no, what I am going to do I am going to put it okay I don't have space for this I will just make it here I am going to put this bacteria okay I will just tell you in large containers यह जो मेरा E. coli है in large containers में मैं डाल दूँगी ठीक है और उस container में मैं E. coli के लिए बहुत सारा खाना डाल दूँगी food डाल दूँगी E. coli will eat that food and E. coli will grow E. coli 2-4, 4-10 E. coli से बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा ultimately इतना जादा billions and billions of cells of E. coli होँगे और वो सारे के सारे मेरा insulin इंसुलिन पर दूँगी ठीक है उन बड़े-बड़े containers को जिनमें मैं इन cells को उगाऊँगी उन्हें bio-reactors कहते है bio-reactor reactor क्या होता है जहां पर chemical reaction होता है bio मतलब जहां पर biological reaction हो रहा है ठीक है आप खाना डाल रहे हो E. coli बढ़ता जा रहा है जितना E. coli बढ़ रहा हुतना ही वो insulin produce कर रहा है ultimately मैं अपना insulin E. coli को तोड़ मरड़ों के निचोड़ के पीसके अपना insulin बहार निकाए ठीक है first you understand this ठीक है bio-reactors के बारे में भी हम पढ़ेंगे दूसरी चीज़ जो मुझे बतानी है कभी-कभी RDT का जो गोल है वो protein expression नहीं होता कभी-कभी RDT का goal mostly 99% cases में तो आपको protein ही बनाना है expression ही आपका goal है protein production, recombinant protein production ही आपका goal है लेकिन in some cases this is not the goal in some cases you just want कि आपके gene of interest की बहुत सारी copies बन जाए ठीक है in some cases आपको सिर्फ चाहिए कि मेरे पास एक insulin का gene है मैं चाहता हूँ मेरे पचास हजार copies हो मेरे insulin के gene की तो भी आप यही सेम चीज कर सकते हैं मान लो किसी plasmid का high copy number है high copy number मतलब वो अपनी ज्यादा copies बनाता है मान लो 1000 copies उसने एक cell में बना दी तो आपके gene में भी तो 1000 copies हो गई फिर आप क्या करते हो इस case में आप यह cell तोड़के अपना gene of interest काट लेते हो आपके पास copy आगी आपके genes की तो यह भी कभी कभी इसका purpose रहता है इसे gene cloning कहते है clone करने का मतलब क्या है आप लोग ने जानते हो आप लोग आप लोग ने सुना होगा movies में fantasy movies में भी देखा होगा एक बंदेगा मेरा एक और रितुरतेवाल बनाना है तो मतलब मेरी cloning हो गई है ठेक है अगर scientific basis पे देखो human cloning तो allowed नहीं है अगर scientific basis पे देखो तो आप पड़ते हो कौन साल dolly sheep का cloning dolly sheep की cloning होई थी same organism आप बना दो इसको cloning कहते है basically तो वैसे ही gene की अगर आप copies बना देते हो इसे आप gene cloning कहते हो there are two you know reasons why you do recombinant DNA technology one to get a recombinant protein protein पाने के लिए or second case जो बहुती कम case होता है but ऐसा आप कर सकते हो to make multiple copies of your gene here and then cut your gene and you can get that multiple copies of gene which is called gene cloning, सारा procedure वही same है, लेकिन आप protein के पीछे नहीं भाग रहे हो, आप protein नहीं extract करोगे, basically आप क्या extract कर रहे हो सिर्फ उसकी बात है, जब आप protein extract कर रहे हो, protein protein निचोड़ने चोड़के, protein निकाल रहे हो, ekolea को तोड़ तोड़के, purify करके protein बेच रहे तो मतला आप protein के पीछे थे recombinant protein के पीछे थे, अगर आपने protein बन रहा है तो बन रहा है मेरेको फरग है नहीं बढ़ता मेरेको इंट्रस्टीन यह protein में मेरेको पस अपने gene काट के अपने gene निकाल लेने है, तो आप gene cloning के पीछे थे, these are the two reasons why you do recombinant DNA technology, clear? then, last thing I'll teach you on this slide because आपने slide पे already this chapter I think 20% part तो खतम करी लिया है this slide पे, last thing I'll teach you on this slide is a term called transformation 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 is the process by which a cell takes up a foreign DNA और any DNA which is outside the cell अगर outside cell अगर cell अपने outside से कोई genetic material अपने अंदर ले ले तो हम इसको कहते है, यह cell यह transform हो चुका है this is a transformed cell हमेशा ऐसा नहीं होता है recombinant DNA technology इतना simple लगता है, उतना simple नहीं है आप 10 कोशिशे करते हो plasmid को इसके अंदर डालने की तब कहीं दो बार यह इसके अंदर जाता है तो आपको हमेशा ही चेक करना होता है plasmid डालने की कोशिश के बाद कि क्या आपका cell transform हुआ है उसने plasmid को take up कर लिया है या नहीं take up कर लिया है जब आप डालने की कोशिश करोगे आपको दो प्रकार के cells मिलेंगे transformed cells जिन्होंने plasmid को take up कर लिया है and acid E.coli के cells भी मिलेंगे जो कि transformed नहीं हुए जिन्होंने plasmid को नहीं लिया है तो non transformed cells भी आपके पास होंगे आपको आपका goal क्या होना चाहिए कि आपको एक transformed cell को separate करना है non transformed cells से क्योंकि अगर आपने non transformed cell को bio reactor में डालके grow कर दिया तो आपका waste of money हो जाएगा non transformed cell grow करता रहेगा लेकिन वो आपको insulin नहीं देगा तो आपका step क्या होना चाहिए जब आपने एक बाद plasmid को डालने की कोशिश कर दी कि मुझे transformed cell को ढूंडना है non transformed cell से उसके भी हम तरीके करेंगे फिर हम ढूंड के सिर्फ transformed cells को bio reactor में डालेंगे ताकि वहां से हमें protein मिल सके next part जो आपके NCRT में दिया हुआ है वो यह है कि सबसे पहला recombinant DNA कब और किसने बनाया था आप समझते हो अगर दो different species के DNA को हम join कर दें तो उसको हम एक recombinant DNA बोल देते हैं वो सबसे पहले किसने बनाया था यह NEET में directly question भी आ सकता है आपको कौन से year में बनाया था और कौन से scientist से बनाया था Stanley Cohen और Herbert Boyer नाम के scientist थे यह आपके chapter के starting में भी इनके बारे में इन scientist के नाम में बारे में दिया हुआ है मैं चाहती हूँ आप उसको अच्छी तरीके से पढ़ ले इन पर question आ सकता है Stanley Cohen and Herbert Boyer यह मैंने जबी quiz किया था बैल जी का मैंने question पूछा था और बच्चे को नहीं आया था Herbert and यह क्या करते है मैं दोनों में हमेशा mix कर देती हूँ, कोई बात Herbert Boyer and Stanley Cohen 1972 में 1972 में उन्होंने experiment किया था उन्होंने क्या किया था Salmonella typhi जो कि typhoid कॉज करने वाला bacteria है उसका native plasmid ले लिया था अब यह मरेगा तो है नहीं plasmid के बना थे निकाल लिया हमने इसका plasmid और मर भी जाये तो हमें क्या फरक बड़ता है तो हमने इसली निकाल लिया इसका plasmid फिर हमने इस plasmid को एक restriction endonucleus से काट दिया अब हमने कहीं से उठाया एक antibiotic resistance gene antibiotic resistance gene का मतलब यह होता है बहुत सारे antibiotics होता है canamycin हो गया, ampicillin हो गया tetracycline हो गया Antibiotics bacteria को मारते हैं अगर किसी bacteria के पास किसी particular antibiotic को resist करने का gene है तो वो bacteria उस antibiotic की presence में भी grow कर सकता है मानलो, देखो NCRT ने specify नहीं किया कि कौन से antibiotic का gene है बस मैं आपको एक example देके बता रहे हूँ मानलो, यह ampicillin resistance gene है तो जिस bacteria में यह gene चला गया उस bacteria के उपर ampicillin भी डाल दोगे तो वो bacteria मरेगा नहीं ampicillin से, वो resist करेगा ampicillin को ठीक है, so antibiotic resistance gene है, यह कोई XYZ antibiotic है, आपको नहीं जाना कौनसी antibiotic है, हमने उसको काटा इनोंने काटा, Herbert Boyer Stanley को है नहीं काटा उन्होंने salmonella typhi के plasmid में इसको जोड़ दिया, हमारे पस recombinant plasmid आ गया, तो यह पहला recombinant plasmid बन गया, दुनिया का पहला फिर हमने इस recombinant plasmid को salmonella typhi में वापस नहीं डाला हमने इसको डाला E. coli में, E. coli is closely related to salmonella typhi, तो E. coli ने easily इसका plasmid gain कर लिया यह experiment था, इसको आपने वापस, experiment करते हुए वापस salmonella typhi में नहीं डाल देना आपने यह कि अगर salmonella typhi में डाल दोगे तो भाया सोचो, यह ampicillin resistant हो जाएगा, यह ampicillin सा नहीं मरेगा तुम एपसलन उपर से डालोगे, फिर भी टाइफोइड फैलता रहेगा लोगों में तो याद रखना है, experiment किया हुआ था Salmonella typhi का आपने native plasmid निकाला था उसमें कोई XYZ antibiotic gene डाल दिया था यह भी नहीं NCIT मेंशन किया कि यह antibiotic gene कौन से organism से आया था सिर्फ plasmid mention किया हुआ फिर इनको जोड दिया था, उन्होंने recombinant plasmid बना दिता और फिर यह mention कि कौन से cell में हुगाया गया है उनने काया NCIT में कि E. coli resembles, मतलब बहुत closely related है Salmonella typhi से, तो E. coli में हमने plasmid डाल दिया था, this was the first experiment done in 1972 by Herbert Boyer and Stanley Cohen Now RDT का traditional hybridization पे क्या advantage है, पहली बात तो हमारा दिमाग यही नहीं grass कर पाता कि यह दोनों related भी कैसे है, why are we comparing the two मैं आपको बताती हूँ कैसे RDT का भी काम यह है कि हमारे पास कोई XYZ organism है उसको मैंने improve करना है I don't want to say improve करना है, but मैंने इसमें कोई अपनी मर्जी का gene introduce करना है कोई XYZ gene मैंने introduce करना है, RDT में ही होता है अगर आप traditional breeding में देखो तो उसमें भी ही होता है, मेरे पास एक plant है उसका high yield है लेकिन low disease resistance है low disease resistance है तो क्यों ना मैं क्यों ना मैं उसे एक ऐसे plant से breed करा दू जिसमें high disease resistance हो यही करते हैं हम traditional breeding में यही करते हैं हम एक अच्छा gene डालने की कोशिश करते हैं अपनी crop variety में मेरी crop variety वैसे तो अच्छी yield करें लेकिन बिमार जल दी जाती है मर जल दी जाता है plant तो क्यों ना मैं एक ऐसी crop variety से breed करा दूँ माल लो यह wheat की variety है यह भी wheat की variety है ताकि इसका high resistance वाला disease resistance वाला gene है वो इसमें चला जाए ताकि हमें बढ़िया hybrid मिल जाए इसमें हम hybrid में क्या expect कर रहे हैं माल लो इसका high disease resistance है low yield है low yield है तो मैं अपने hybrid में क्या चाहती हूँ कि इसमें high yield आए and high disease resistance आए resistance आए अब आप समझ सकते हैं कि मैं यह NCRT दोनों को compare क्यों कर रहा है RDT को और traditional breeding को क्यों compare कर रहा है क्योंकि RDT में भी आप एक desirable gene चाहते हैं कि एक organism में आ जाए और traditional breeding में भी आप यही चाहते हैं कि मेरे organism में मेरे particular crop में या मेरे particular cattle में एक desirable gene आ जाए लेकिन तरीका दोनों का अलग है यहां मैं बड़े ही scientific तरीके से अपना gene काट के सीधा उठा के अंदर डाल रहे हूँ यहां मैं थोड़ा traditional तरीके से इनका sexual reproduction करा रही हूँ and I am just praying कि hopefully इसके अच्छे gene इसमें आ जाए आड़ेट ही हमेशा यह advantages रहेगा traditional breeding के ओपर क्योंकि traditional breeding में you can just hope कि इसका अच्छा gene आए और इसका खराब gene ना आए hybrid ऐसा भी तो बन सकता है यहां पर जिसमें तोनों ही खराब चीज़े आए इसका खराब चीज आजाए low disease resistance आजाए और low yield आजाए ऐसा भी तो hybrid बन सकता है कि दोनों के खराब gene उठाके hybrid में बन जाए hybrid ऐसा भी बन सकता है कि इसका भी अच्छा gene आजाए hybrid ऐसा भी बन सकता है कि इसका भी अच्छा जीन आजाए आजाए when you make hybrids you are not sure कि कौन सा gene इनका उठके hybrid में आजाएगा chance की बात है आप chance ले रहों कि isका भी good gene आजाए iska भी good gene आजाए high disease resistance आजाए, but it is just a matter of chance, you can have such hybrids which will have low yield और उसका भी बुरा low disease resistance, you can have a hybrid जिसका की high yield और low disease resistance रहे, कैसा भी hybrid बन सकता है, फिर उन hybrids में से आपको चूज करना पड़ेगा कि आपके मतलब का hybrid कौन सा है, जिसके पास तोनों बढ़िया qualities आईए I hope you understand my point, topic is advantages of RDT over traditional breeding, RDT is very specific, you know I want this gene, आप उस gene को cut करेंगे and you will put it in the organism traditional breeding is not so specific you just want some good genes from an organism into another organism, so you are making them have sexual reproduction and you are just hoping कि इन के दोनो genes इसका better gene इसमें आजाए but you are not sure, in this you are very sure कि ये जीन चाहिए और ये ही gene आएगा और कोई खराब जीन नहीं आएगा साथ में, done, this topic is done right now, NCRT पढ़ लेते हैं यहां तक and जो NEET में questions आये हैं, वो कर लेते हैं पहला part NCRT का शुरू होता है कि biotechnology बेसिकली क्या है biotechnology deals with techniques of using live organisms जो भी biotechnology की आप उसमें लाइव और्गेनिजम्स यूज होंगे या उनके enzymes यूज होंगे from organisms to produce products and processes useful to humans biotechnology is basically the science of using जिन्दा और्गेनिजम या जिन्दा और्गेनिजम से डिराइब चीजे to make products and services for humans, okay, in this sense तो सब कुछ ही biotechnology है अगर आप दही जमारे हो तो आप उसमें Lactobacillus नाम का बेक्टिरिया डाल रहा तो यह आपने लाइव और्गेनिजम यूज कर लिए आपने फाइदे के लिए ब्रेद बनारे हो तो आपने इसमें येस्ट डाल दिया सेकरोमाइस सेरविसी ये भी biotechnology है आप वाइन बना रहे हो तो आपने और बेक्टिरिया जो है उसमें डाल दिये वाइन में भी तो ये यूज होता है Brewers yeast है सेकरोमाइस सेरविसी ठीक है येस्ट ही यूज होता है ठीक है विचर ओल माइक्रोब मेडियेट प्रसेश इसमें लाइव जाते हैं वाइन जाते हैं अब थोड़ा रिस्ट्रिक्ट कर दिया है जिसमें हम लाइव और्गनिजम नहीं यूज कर रहे है Fertilization leading to test tube baby Synthesizing a gene, आप artificial gene बना रहे है Developing a DNA vaccine और correcting a defective gene are all part of biotechnology now So, इस paragraph से आप क्या समझते हो पहले biotechnology जो traditional sense में था हर एक process को include करता था जिसमें कोई भी live organism यूज होता था दही बनाना, अलकोहल बनाना जैसे जैसे अब फ़रा restricted sense में यूज होने लगा है अब हम उन्ही प्रोसेस को बोलते है जहां पर हम GMOs, genetically modified organisms को use कर रहे है जैके, genetically modified organism you understand The organism which has the gene which doesn't belong to that species किसी और ही species का gene लेके बैठा हुआ है वो प्लस, not just GMOs, अब और भी technologies को biotechnology के under लेने लग गया है हम जैसे की production of test tube baby, production of an artificial gene, DNA vaccines ये सब का सब Now, ये question आपको आसकता है, the European Federation of Biotechnology, EFB मैंने तो अपने question में इसका full form भी पूछा हुआ है, ठेके has given a definition of biotechnology that encompasses both traditional view and modern molecular biotechnology definition क्या दी हुई है, ये definition आपको as such याद करने है the integration of natural science, integration मतलब जोडना, किस-किस को जोड़ दिया, आपने natural science को जोड़ दिया है ठेके, and organisms, organisms के cells, cells के parts और उनके molecular analogs for products and services it's a bad definition, समझने में मुश्किल होता है, but थोड़ा सा आप दिमाग open करें तो आपको समझ में आएगा ये क्या कह रहा है, it is just a process, biotechnology, group of processes है जिसमें आप क्या यूज कर रहे है, आप natural sciences यूज कर रहे है आप organisms को यूज कर रहे है, आप organisms के कोई cells को यूज कर रहे है, या उनके कोई parts जैसे के enzymes को यूज कर रहे है किसके लिए, humans के लिए products and services बनाने के लिए इस definition में देखो, सिर्फ modern sense ही नहीं, biotechnology के traditional sense भी आ रहा है traditional view और modern view दोनों को लेके EFB ने बनाया है definition natural sciences को प्लस organisms को उसने यह नहीं का कि GMOs ही होने चाहिए natural sciences को आप ले रहे है, organisms को ले रहे है, उनके cells को ले रहे है, उनके parts को ले रहे है, cells के parts को ले रहे है, for products and services, एक चीज़ रहे है and molecular analogs, molecular analogs होता है molecular copies, जैसे कोई enzyme है वो आपने किसी organism से निकाला है, और वोई enzyme आपने lab में खुद से बना लिया, artificially बना लिया तो वो जो artificial enzyme है, उसका molecular analog हो गया, जो आप किसी organism से निकाल रहे है analog मतलब same काम कर रहे है, analogous organs आप देखते है, they do the same work हाला कि उनका origin different होता है, but they do the same work तो X मेरे पास material है, जो मुझे किसी organism से मिला है, अगर मैंने Y बना दिया तेक है lab में या कहीं और से मैंने ले लिया और यह दोनों same काम करें तो यह molecular analogs है, तो हम molecular analogs को भी include करेंगे integration of natural size and organisms, organisms के cells को include करेंगे, उनके enzymes को अगर उनके enzymes का कोई molecular analog counterpart है, उसको use करेंगे for products and services, यह ऐसा कैसा आपको याद रहेगा principles of biotechnology, देरा two principles of biotechnology पहला principle है genetic engineering, जो अभी हमने पढ़के हटें, जो हमने आदर घंटा जिसको पढ़ने में लगाया techniques to alter the chemistry of genetic material, DNA and RNA to introduce these into host organisms आप DNA और RNA की chemistry चेंज कर देंगे, मतलब उसमें दूसरा DNA आड़ कर देंगे और फिर आप उसको host organism में डाल देंगे and thus change the phenotype of the host organism और आप host organism का genotype चेंज होगा तो फिर phenotype भी चेंज होगा तो चेंज कर देंगे, यह पहला principle है दूसरा principle है, बायो प्रोसेस इंजिनेरिंग, इसका मीनिंग क्या है, ध्यान से सुनिए मैंने एक E. coli बना लिया और यह एक genetically modified E. coli है, इसमें insulin का gene है मेरा फाइदा सिर्फ तभी है अगर मैं इससे insulin large scale पर produce कर सको इससे insulin produce करने के लिए मुझे ऐसी conditions चाहिए कि मेरा bacteria grow करे और आसपास कोई random हवा में इतना bacteria वो नहीं grow करना चाहिए यह तो मेरा तो सब waste हो जाएगा material है जो भी मैं वहां पर food material डाल रही हूँ मेरा सिर्फ यह genetically modified E. coli ही यहां पर grow करना चाहिए है ना, so इस चीज को make sure करने के लिए कि वो E. coli इसे बायो प्रोसेस इंजिनेरिंग कहते है यह आपने genetically modified तो कर लिया एक और गयानिजम को अब उससे commercially product भी तो निकालो, product निकालने के process को बायो प्रोसेस इंजिनेरिंग कहते है maintenance of sterile ambience in chemical engineering processes to enable growth of only the desired microbe or eukaryotic cell in large quantities for the manufacture of biotechnological products like antibiotics, vaccines and enzymes I hope it is clear है what are the two principles of biotechnology दोनो ही आप इस चैटर में पढ़ेंगे genetic engineering जिसका भी आप detail पढ़ेंगे and bioprocess engineering जिसका आप detail let's understand the conceptual development of principles of genetic engineering genetic engineering के बारे में आगे ये paragraph में बोल रहा है you probably appreciate the advantages of sexual reproduction over asexual reproduction sexual or asexual reproduction में आपको you know sexual reproduction is advantages in the sense recombination allow करता है genes का एक organism के दूसरी organism में gene मतलब बच्चे में इधर वाले organism के भी जाएंगे और मा के भी जाएंगे और बाप के भी genes जाएंगे recombination allow करता है asexual reproduction में clone बनता है कोई recombination नहीं the former provides opportunity for variations and formulations of unique combinations sexual reproduction की बात हो रिया some of which may be beneficial to the organism as well as the population asexual reproduction preserves the genetic information clones बनाता है exact genetic information अगले बच्चे में पास कर देता है while sexual reproduction permits variation traditional hybridization procedures used in plant and animals breeding very often lead to inclusion and multiplication of undesirable genes traditional में along with the desired genes the technique of genetic engineering which includes creation of recombinant DNA use of gene cloning and gene transfer overcome this limitation RDT ने तो इस limitation को ही खतम करती है आप अपनी मर्जी का gene डालो and allows us to isolate and introduce only one or a set of desirable genes without introducing undesirable genes into the target organism अब यह कह रहा है आपको पता है कि अगर आप do you know the likely fate of a piece of DNA which is somehow transferred in an alien organism alien organism का मतलब है जिसका वो gene नहीं है अब E. coli में अगर human का gene डाल रहा हो तो E. coli के लिए वो gene alien gene है और gene के लिए organism alien organism है alien मतलब strange, different most likely this piece of DNA would not be able to multiply itself in the progeny मैंने ये बताया था ना अगर आप डारेक्ली gene of interest को अंदर डाल दोगे गलाए कि तो वो multiply नहीं करवाएगा क्यों? ORI नहीं उसके पास but when it gets integrated in genome of the recipient अगर ये उस host cell के genome में गुजगा मतलब chromosomal DNA में गुजगा क्योंकि chromosomal DNA के पास तो ORI है it may multiply and be inherited along with the host DNA this is because the alien piece of DNA has become a part of the chromosome which has the ability to replicate chromosome के पास ability है replicate करने क्योंकि उसके पास ORI है in a chromosome there is specific DNA sequence called origin of replication which is responsible for initiating DNA replication therefore multiplication of any alien piece of DNA alien piece of DNA you understand? in an organism it needs to be a part of chromosome या तो वो chromosome का पास ORI हो thus an alien DNA is linked with the origin of replication so that this alien piece of DNA can replicate and multiply itself this can also be called cloning अगर आप gene का replication हो रहा है तो उसम gene cloning भी कह सकते है which is you understand it, right? चाहे वो gene chromosome में जाके लगे और chromosome अपना replication करे तब मेरा gene का replication हो जाए तो भी वो gene cloning है चाहे वो मेरा alien gene है या gene of interest है वो चाहे प्लास्मिट में जाके लगे प्लास्मिट का replication होगा तो भी मेरा gene का replication होगा वो भी gene cloning है gene cloning is just making multiple copies of the gene और making multiple identical copies of any template DNA let's now focus on the first instance for the construction of an artificial recombinant DNA the construction of first recombinant DNA emerged from the possibility of linking a gene encoding antibiotic resistance with a native plasmid autonomously replicating circular extra-chromosomal DNA of salmonella typhi Stanley Cohen and Herbert Boyer accomplished this in 1972 by isolating antibiotic resistance genes by cutting out a piece of DNA from plasmid which was responsible for conferring antibiotic resistance since the cutting of DNA at specific locations became possible with the discovery of so-called molecular scissors वो कहरा है कि यह antibiotic resistance gene है यह एक और plasmid से लिया हमने यह plasmid यह नहीं बताया है यह कहां से है यह gene यहां से काट दिया हमने molecular scissor से यह ले लिया फिर हमने उसका salmonella typhi का plasmid ले लिया फिर यह इसमें जोड दिया यह कहां the cut piece of DNA was then linked with the plasmid DNA this plasmid DNA act as vector to transfer the piece of DNA attached to it you probably know the mosquito acts as a vector to transfer the malarial parasite वैसे यह रहा है वो जो plasmid है वो भी vector की तरह यह रहा है in the same way a plasmid can be used as vector to deliver an alien piece of DNA into host organisms the linking of antibiotic resistance gene with the plasmid vector became possible with the enzyme DNA ligase ताकि वो जोड सकें दोनो molecules of DNA को which acts on cut DNA molecules and join their ends this makes a new combination of circular autonomously replicating DNA created in vitro in vitro का मतलब होता है lab में in why वो होता है natural environment में and is known as recombinant DNA when this DNA is transferred to E. coli a bacterium closely related to salmonella it could replicate using the new host DNA polymerase enzyme एक DNA से दो DNA copy बनाने के लिए आपको में शेक इन्जाइम चीए इसको DNA polymerase कहते है तो plasmid जब E. coli के अंदर गया E. coli का खुद का DNA polymerase ने plasmid को help किया copy बनाने में and make multiple copies the ability to multiply copies of antibiotic resistance gene in E. coli was called cloning of antibiotic resistance gene you can hence infer that there are three basic steps in genetically modified an organism क्या basic steps है identifying the DNA with desirable gene DNA ढूंडो जिसमे आपका gene of interest है introduction of identified DNA into host फिर उससे वो gene of interest काटो और फिर वो host में डाल दो of course with the help of vector and maintaining the introduced DNA in the host and transfer of DNA to its progeny फिर जब वो host cell अपनी progeny बनाएगा तो आपका gene of interest भी उसकी progeny में जाना चाहिए यह basic three steps है good, let's do the questions you are done with the first part of the chapter अगर आपको chapter का पहला part समझ में आ गया है तो अब आपके लिए chapter आसान है क्योंकि यही बात समझने में time लग जाता है थोड़ा सा कि हम क्यों कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं अब तो एक एक step का बस elaboration करना है हमने चली, the DNA molecule to which gene of interest is integrated for cloning is called gene of interest, जिस DNA molecule में include किया जाता है इसको क्या कहते हैं template कहते हैं, carrier कहते हैं, transformer कहते हैं या vector कहते हैं 2011 का question है, which of the following techniques made it possible to genetically engineer live organisms आपको समझ में आता है genetic engineering का मतलब क्या है live organism का DNA या genetic material को change कर देना, नया genetic material उसमें add करके what is that technique called? recombinant DNA यह देखो अब आपको मन कर सकते हैं hybridization में भी तो यह होता है कि live organism का आपने DNA चेंज कर दिया पहली बात तो hybridization में आप हमेशा progeny का DNA recombine करने ही कोशिच करते हो, ठीक है जैसे मैं और say, my husband हमारा DNA का recombination होगा हमारे बच्चे में मेरे अंदर कोई DNA recombination नहीं हो, एहली बात दूसरी बात आप इंजिनेर वर्ड नहीं यूस करोगी कभी भी hybridization की engineering is that means you are doing some processes in your lab to do this, okay now, when scientists make an animal superior by view of genotype introducing some foreign gene in it, it is called genetic engineering अब लगता है कि biotechnology भी answer हो सकता है but no, biotechnology के तो और बहुत parts है, तेस्ट्यूब बेभी बनाना भी biotechnology का part है, gene एक बनाना lab में वो भी biotechnology का part है so, इस biotechnology की specific branch को जहां पेचीज हो रही है, उसे आप genetic engineering कहोगे हमें RDT के basic steps पता चल गए है तो इससे अगर मुझे basic steps पता चल गए है तो मुझे सबसे पहले यह पता है कि मुझे मेरा gene of interest चाहिए है अगर मैं अपना gene of interest properly निकाल लूँ human DNA है, human DNA कहा है एक nucleus के अंदर बंद है nucleus कहां पे, cell के अंदर बंद है तो भाईया, मुझे पता है अगर मुझे मेरे DNA तक पहुषन है तो पहले मुझे human cell को तोड़ना पड़ेगा फिर मुझे nucleus को तोड़ना पड़ेगा फिर इतनी सारी चीजों में से protein में से, RNA में से मुझे अपना DNA अलग से निकालना पड़ेगा DNA का isolation हो गया अब इस DNA में मेरा insulin का gene है वो भी ढूणना पड़ेगा मेरे को insulin का gene ढूण के काट के निकालना पड़ेगा तब मेरा gene of interest isolate होगा तो पहला step जो हम करेंगे जो मैंने अभी आपको बताया हम वही करेंगे Let's break a cell to get to our DNA पहले DNA तक तो पहुंचिए आप जब आप DNA तक पहुंच जाएंगे फिर आप DNA काट के अपना gene निकालने की बात करियेगा अभी तो आप DNA आपका cell के अंदर बैठ है So first step in this addity is isolation of gene of interest First, let's do the isolation of DNA पहले तो आप DNA को निकालिये then you cut the DNA with the restriction enzyme फिर कट कीजे फिर DNA को आपने कट कर दिया इतने सारे टुकड़े हो गए DNA के आपको अपना टुकड़ा अपना gene of interest insulin वाला वो isolate कर रहा है Isolation of gene of interest via gel electrophoresis उसके लिए एक process होता है जिसको gel electrophoresis कहते है सबसे पहल तो भाहिया DNA निकालिये DNA कैसे निकालेंगे यह एक cell है अब आपका gene of interest तो बेटा किसी में भी हो सकता है cell है मेरा gene of interest human cell में हो सकता है मालो यह human cell है यहाँ मेरा यह bacterial cell भी हो सकता है उसमें भी मेरा gene of bacteria का gene भी मेरे को जरूत पढ़ सकते है काटके किसी और में multiply करने में fungus का gene भी निकाल के मेरे को जरूत पढ़ सकते है मालो मुझे fungus का gene अच्छा लग गया मैं काटके किसी और organism में डाल दूँगी यह मैं हो सकता है human में डाल दूँगी human में कोई property आ जाए fungus का कोई protein बनने लग जाए human के अंदर तो बहुत ही बढ़ी है इपोथेटिकली मुझे मेरा gene of interest किसी भी cell के अंदर बंद हो सकता है human cell के अंदर, plant cell के अंदर, animal के संद के अंदर, fungus cell के अंदर तो सबसे पहले तो मुझे अगर इस cell में cell wall है तो मुझे cell wall तोड़नी पड़ेगी सबसे बहार तो cell wall ही होती है अगर मेरे पास plant cell है, तो plant cell की wall ही है cellulose की तो मुझे एक enzyme ही है shell wall तोड़ सकूं अगर फंगल सेल है, तो इसकी सेल वाल बनती है, काइटिन की, तो मुझे एक इंजाइम डालना पड़ेगा, काइटिनेज, ताकि मैं इसकी सेल वाल तोड़ सकूँ, बेक्टिरियल सेल बनता है, सेल वाल बनता है, पेप्टीडो ग्लाइकन का, तो मुझे पेप्टीडो ग्ला तो lyzoom उस bacteria की cell wall destroy करके उस bacteria को ही destroy कर देता है, it's an antibacterial enzyme, इस पे नीट में question आये हुए, suppose you want to break a plant cell, what enzyme will you use, आपको पता होना चाहिए कि plant cell की cell wall किस चीज़ की बनी हुई है, bacterial cell को तोड़ना है, अच्छा, lyzoom, अच्छा ठीक है, fungal cell को तोड़ना है, tightness, animal cell के लिए क्यों ने लि अब आपको उस cell, आपने cell के अंदर घुस गे, basically अब आप, अब आपको उसके contents digest करने हैं, आप चाहते हो सब कुछ टूट जाए, बस मेरा DNA बज़ जाए और मैं उसको इसको निकाल लो, cell membrane तोड़ोगे पहले आप, cell membrane से फिर आप अंदर पहुंचो गया, cell membrane में प्रोटीन ह अब आप आप ने को भी तोड़ना है क्योंकि DNA में अगर आप नूुकलिस के इंदर जाते हो, तो RNA साथ साथ चिपता हो, चिपका होता है DNA के, DNA ऐसी नेकेड नहीं घूम रहा है DNA रैप होता है प्रोटीन के लोपर, histone प्रोटीन के बोलते हैं, तो आपको वो प्रोटीन के digest करने है, आपको वो RNA भी digest करने है, आपको बिल्कुट pure DNA आ जाए, आप RNAs डाल दोगे, ribonucleus या RNAs बोलते हैं, यह enzyme को डाल देंगे, हम RNA को digest करने के लिए, amylase, carbohydrates को digest करने के लिए, lipase, lipid को digest करने के लिए, now you have a pool, आपका cell पूरा digest हो चुका है material आपने digest कर दिया, and आपका DNA इसमें ऐसे कहीं फसा हुआ है this is your DNA how will you remove this DNA from this टूटा हुआ सारे चीज़ें, cell का कभी भी DNA is not of DNA, अचा हाँ DNA को मद डाइजेस्ट करने है ना गलती से कभी भी DNA is मद डाल देना, आपको DNA को नहीं तोड़ना आपको ओगे माँ, DNA को तोड़ना ही है DNA को तोड़के तो मेरा जीन ओफिंटरस निकलेगा उसके लिए कोई normal DNA ने डालना आपको एक specific enzyme डालना जिसको restriction endonuclease बोलते हैं और वो बाद में डालेंगे पहले DNA को पूरे का पूरा ऐसे खिंचके निकाल लो उसके बाद मैं चूज करूँगे कि कौन सा restriction enzyme डालना है restriction enzyme जो है restriction endonuclease भी एक प्रकार का DNA ही है लेकिन वो इस step में नहीं डालना आपको अगर आपका DNA digest हो गया ना आपका gene of interest है बेटा ये gene of interest है आपका यहाँ पे मालो insulin gene आपका अगर आपने DNA डाल दिया ना तो इसके इतने टुकड़ हो जाएंगे आप बचा नहीं पाओगे यहाँसे टुकड़ा, यहाँसे यहाँसे, यहांसे, सारा टुकड़ा हो जाएगा अगर आपने normal DNA डाल दिया तो DNA तो खतमी कर देगा ना DNA को never put DNAs here पूरा साबूत DNA निकालना है, तो, you put everything else, RNAs डाल दो, lipase डाल दो, protease डाल दो, put everything, but don't put DNAs, now, इस गंद में से, मुझे अपना DNA निकालना है, for this, I have a procedure called spooling, which is very easy, जितना cell का गंद, plus हमारा जो DNA है, पूरा लंबा DNA, जिसको उने तोड़ानी है, विल्कुल भी, उसमें थंडी दारू डाल देजिए, put chilled ethanol in it, this process is called spooling, NCRT में इसका डाइग्राम दिया हुआ है, spooling क्या है, डरना निये, spooling से विल्कुल भी, इस test tube में, आप जितना आपका, cell का digested content है, digested, content है, आप वोले लिजे, साथ में आपका DNA पड़ा हुआ है, इहां पर DNA पड़ा हुआ है, देखें, उसको separate करने के लिए, आप इसमें chilled ethanol डाल देजिए, chilled ethanol, खंडी दारू आप इसमें डाल देजिए, थोड़े देर बाद आप क्या देखेंगे, आपके test tube में, यह आपने chilled ethanol डाल दिया, आपका DNA साइड में प्रेसिपिटेट आउट हो जाएगा, आपका DNA किस कलर का बनाया था मैंने, ब्लू कलर का, आपका DNA साइड में ऐसे प्रेसिपिटेट आउट हो जाएगा, separate पड़ा मिला आपको मिले गाया, आपका DNA सेपरेट हो जाएगा, प्रेसिपिटेट आउट, प्रेसिपिटेट आउट, आपका DNA सभी चीजों से सेपरेट हो जाता है, spooling के प्रोसस से, spooling is nothing, but addition of chilled ethanol, now you can easily remove your DNA, आप ऐसे कुछ, ऐसे हुग्ट सा इंस्ट्रुमें आपके NCRT में दिखाया हो है, you can take this as a hooked instrument, and you can pull out your DNA from this mess, अभी आपने क्या किया है, आपने सिर्फ सेल तोड के आपने उसका DNA सेपरेट कर लिया है, बाकी सब चीजों से, isolation of DNA किया है, अब इस DNA की cutting होनी है, एक है, लेकिन, एलो, isolate to हुआ कम से कम, इसकी NCRT पढ़ ले, और मैं आपको डाइग्राम भी दिखा दे हूँ, स्पूलिंग का, पहले ये पढ़ लेते हैं बार, isolation of genetic material, see, this is the first step of recombinant DNA technology, और ये आपके चाप्टर के last में दिया हुआ है, इतनी गंदी तरीके से NCRT बनाई है, प्लीज जो भी लोग NCRT बना रहे हैं, मैं आप लोगों से request करना चाओंगी, on students' behalves, and on teachers' behalves also, please revise the NCRT, don't revise the material, but at least revise the sequence, so that पढ़ने में बच्चों को असानी हो, अब तो YouTube आगया, which is a great thing, for all the students who can not take coaching, जो coaching नहीं ले सकते, कोई सम्झाने वाला है, इतना authentic content आपको YouTube पर मिल जा रहा है, तो पहले कौन सम्झाता था, कुछ नहीं बच्चा बाइट रहता था, परिशान हुता रहता था, recall that nucleic acid is the genetic material of all organisms, without exception, in majority of organisms, this is DNA, in order to cut the DNA, with restriction enzymes, it needs to be in pure form, pure form में चाहिए आपको, free from other biomacro, sorry, macromolecules, since the DNA is enclosed within membranes, we have to break the cell open to release DNA, along with other macromolecules like RNA proteins, polysaccharides and also lipids, this can be achieved by treating the bacterial cell, ya plant cell, ya animal tissue, jisse bhi आप अपना DNA नी कालना चाहते है, with enzymes like lysozyme, cellulase, chitinase, you know that genes are located on long molecules of DNA, intertwined with proteins, histone protein पे चिपका होता है, आपका DNA लिप्टा होता है, आकि packaging हो सकते DNA की प्रॉपर्ली, such as histones, the RNA can be removed by treatment with ribonuclease, RNAs enzymes जिसकों बोलते हैं, whereas proteins can be removed by protease, other molecules can be removed by appropriate treatment, जैसे carbohydrate के लिए amylase, lipids के लिए lipase, and purified DNA, ultimately precipitates out after addition of chilled ethanol, this is seen as collection of fine threads, in the suspension, fine threads दिखने लगते हैं, आपको DNA के, यह DNA that separates out, separates out can be removed by spooling, यह process spooling का दिखाया हुआ है, कि आपका DNA निकल गया है, okay, so, here DNA is on the upper side, so, मैंने शाइड डाइग्राम में गलत बना दिया, मैंने पहले सही बनाया था, कि उपर की तरफ आजाता है DNA, ठीक है, which doesn't matter, ऐसा question नहीं आएगा, कि नीचे precipitate out होता है, यह उपर होता है, कोई फरक नहीं पढ़ता है, DNA ultimately separates out, and you can remove it, ठीक है, इस process को spooling केता है, यह आपका DNA निकलता हुआ नजर आ रहा है, okay, question आया से, 2023 में इसी बात से ही question आया हुए, during the purification process of recombinant DNA technology, purification process मतलब, pure DNA निकालने का process, cell में से, pure DNA निकालने का process, addition of chilled ethanol, precipitates out, क्या precipitate out कर देता है, very very easy question, plus 4 marks, then, 2021 में question आया था, during the purification process of recombinant DNA technology, addition of children, same question is repeated, 2021 का question repeat हो, 2023 में आगे, यह भी एक beauty है, PYQ करने के, अगर आप PYQ करते हैं, तो आपको कुछ similar pattern के questions दिख जाते हैं, तो बिल्कुल exact same question है, 2021 में, 2023 में, 2019 में, DNA precipitation out of a mixture of biomolecules, can be achieved by treatment, with DNA का precipitation, इस सी से आप अचीव कर सकते हैं, जब आप इस तरीके से पढ़ते हैं, चाप्टर को, NCRT को, then I hope you can realize, the beauty of it, आपने एक topic पड़ा, and आप immediately question solve कर पारें, आप यह लाई कि यह कोशन आया है, राट, राट, and then you can understand that, NEET, is not actually about difficulty level, at least for biology, for my subject I can say, it is not about the difficulty level, it is about understanding properly, and then remembering it all, during the exam, 2013 में कुशन आया था, विच अचीव कोशन आया था, विच अचीव कोशन आया था, is not correctly matched for the organism, and its cell wall degrading enzyme, plant cell cellulose, cellulase से degrade होते हैं, bacterial isozyme से, fungi, kitinase से, अचीव कोशन आया था, but algae, which is, which belongs to plant kingdom, methylase से क्यों degrade होगी वह, उसके cell wall में, cellulose ही है, तो ये भी cellulose से ही degrade होना चाहिए, अगर आपने मेरे साथ plant kingdom पढ़ा है, जिसका one shot हमारे चानल पर पढ़ा हुआ, you know that algae, bryophytes, teridophytes, gymnosperms, angiosperms, all belong to plant kingdom, and plant kingdom में एक common feature, जो cell wall में रहता है, that is cellulose, sorry cellulose, एक छोटे से paragraph से कितने questions आयो है, आप देख लिए ज़र, and they are just, same question, कितना information उस paragraph में, कुछ भी नहीं, 2013, during the process of isolation of DNA, chilled ethanol is added to, precipitate DNA break open cell, break open करने के लिए, you have other enzymes, proteins remove करने के लिए, you have proteases, okay, so now, you have, you have a DNA now, my human DNA, it is complete DNA, and you have your gene of interest here, your gene of interest, now, this is pure DNA, and this is gene of interest, now, now, अब मैं इसमें, एक प्रकार का, DNAs add करूंगी, so this is not gel electrophoresis, this is a step before gel electrophoresis, this is a step, before, चल, एक प्रकार का, एक प्रकार का, I am going to add a restriction endonuclease, अब यह मैं कैसे decide करूंगी, कि मैं कौन सा restriction endonuclease डालूंगी, सिम मुझे अपना जीन काटने है, हर restriction endonuclease, एक particular recognition site पे ही cut करता है, DNA के अंदर, उसकी recognition sites होते है, recognition site क्या होता है, एक specific base pair का sequence होता है, specific basis का sequence होता है, वो जैसे, मालो मैं एक restriction endonuclease हूँ, मालो मेरा नाम रितु है, मालो कहा है मेरा नाम रितु है, बट मैं एक restriction endonuclease हूँ, और मेरा recognition sequence है, AAAG, मालो, तो जहां पे भी DNA मुझे AAAG देखा, मैं वाहाँ से काट दूँगी, AAAG देखा, मतलब यह sequence मुझे चाहिए काटने के लिए, तो यह मेरा recognition sequence हो गया, जिसको मैं recognize कर सकती हूँ, और मैं वाहाँ से काट सकती हूँ, एक DNA में हर restriction enzyme के लिए, बहुत सारे recognition sequence होंगे, मुझे वो restriction enzyme यूज़ करना है, जिसका recognition sequence जस्ट इसके ends पे हो, टाकि वो फिर यहां से आके cut मारते हैं, मैं चाहती हूँ मेरा gene of interest कट जाए, तो मुझे ऐसा restriction endonuclease यूज़ करना है, जो कि बिल्कुल इसके edge पे जिसका recognition sequence हो, this is the, यहां पे, recognition sequence, ठीक है, अब पूरे DNA में सिर्भ यही दो recognition sequence नहीं है, अच्छा है, recognition sequence कभी gene of interest के बीच में नहीं होना चाहिए, यहां से कट मार देगा, अगर यहां से कट मार दिया, तो मेरा gene of interest इस्ट्रॉय हो जाएगा, बात ही खतम होगी, तो मुझे restriction endonuclease ऐसा ही यूज़ करना है, कि पूरे gene of interest में उसका कोई recognition sequence नहीं होना चाहिए, लेकिन edges पे उसका recognition sequence होना चाहिए, ताकि ऐसी, ऐसा हादसा ना हो मेरे साथ, जो मैंने अभी बनाया है, हादसा हो जाएगा ना, या तो बीच में से अगर मेरा gene कट गया, तो gene ही, अगर कोई gene बीच में से कट गया ना, बेटा, डिस्ट्रॉइड है, यूज़ नहीं कर सकते आप उस gene को, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता कि सर्फ दो ही recognition sites हो, पूरे DNA में बहुत सारी recognition sites आपको मिलेंगी, बस gene of interest में नहीं होने चीए, अगर जीन ओफ इंटरस्ट में है, तो फिर में वह रिस्ट्शिण अंड़नुकलिस नहीं यूज़ करूँगी, मैं वह ही रिस्ट्शिण अंड़नुकलिस यूज़ करूँगी, भी अंड़नुकलिस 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 नहीं जीन सेपरेटगांभी अंड़न। जेल इलेक्रोफॉरसिस प्रेटी सिम्पल्बॉट से टेखनीक है, is used to separate DNA pieces ताकि मैं अपना gene of interest recognize करके उसको ले सके हूँ तभी तो host organism में डालूँगी ना पहले निकाल तो लूँ इस mess में से एक है, for this I use a technique called gel electrophoresis fragments of DNA can be separated by इतना simple question आजाता है neat में कि fragment of DNA किस से separate होता है gel electrophoresis से क्या मैं टेक्नीक अपनाऊंगी, सोचो DNA molecules जो है hydrophilic होते मैंने बताया था और negatively charged होते हैं यह नहीं बताया था कि negatively charged होते हैं इनके negatively charged होने को मैं अपने advantage के लिए use करूँगी मैं gel electrophoresis में इनके negatively charged होने को use करूँगी मैं क्या करूँगी तो यह Gel Electrophoreses यहां पर हो रहा है, मैं आपको दिखाती हूँ क्या होता है I will use मैं एक बेड बनाऊंगी जिस पर DNA दोड सकता है I will make a bed like this किसी भी चीज का बेड नहीं बना सकती है, it has to be material जिसमें DNA जिसमें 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 बेड बनाती हूँ Agarose Gel, जिन्हों बच्चों ने Plant Kingdom नहीं पढ़ा है हमें Red Algae से मिलता है Red Algae की दो स्पीशी से हमें Agarose Gel मिलता है Gracilaria, यह भी नीट का कॉश्चन है Gracilaria Gelidium यह भी कॉश्चन है, Agar बोलते हैं इसको Agarose Gel यह Agar Gel, Agar भी बोलते हैं इसको मैं Agar ही लिख दती हूँ I think NCRT मैं आपके Agar लिख I don't know, NCRT पढ़ लेते हैं भी क्या लिखा हूँ Agar लिखाएगा एक रोज लिखा हूँ Agar I can, मैं race लगवा सकती हूँ DNA की इस पे जब race लगेंगे तो separate तो होएंगे बेटा कोई तेज दोड़ेगा, कोई धीरे दोड़ेगा लेकिन दोड़ेगा क्यों मैं DNA को यहाँ पर ऐसे गड़े बना देती हूँ इनको हम wells बोलते हैं wells बोलते हैं इन गड़े में DNA के pieces को मैं भर दूँँगे DNA fragments को मैं भर दूँगे अब मैं कहूंगी दोड़ो दोड़ो तो मैं देखती हूँ कौन फरस्ट आता है तो कहेंगे हम क्यों दोड़े भई मैं कहती हूँ मैं बताती हूँ तुम क्यों दोड़ो अगर मैं इनके आगे एक positive charge रख दूँ यहाँ पर यहाँ पर मैं एक negative charge का रख देती हूँ ताकि उससे दूर भागे हूँ जिस पर अनायन्स मूव करें मैं I can understand कि मिस्ट्री में कुछ confusion है अनोड के थोड़ का कुछ शायद उसमें इससे अलग होता है बट मैं इस experiment के लिए आपको बदा देती हूँ biology के लिए मैं बदा देती हूँ अगर कोई NIN मतलब negatively charged molecule जिससे attract हो रहा है उसे अनोड बोलते है अफकोर्स आप समझ सकते हैं मैं यहाँ पर इसको wiring से जोड दूँगी I will attach it यहाँ पर मैं इसको electricity से जोड दूँगी है ना अभी तो यहाँ पर negative और positive हो पा रहा है ठीक है नाओ DNA fragments will run they will run and जो छोटे pieces हैं वो ज्यादा agile हैं वो easily भाग सकते हैं वेट कम है ठीक है तो बड़े pieces पीछे रह जाएंगे ऐसे एसे एसे और छोटे pieces आगे भाग जाएंगे ठीक है smallest जो है वो वेल से सबसे दूर हो जाएगा और अनोड के सबसे पास हो जाएगा और largest piece सबसे पीछे रह जाएगा मैंने race लगवा दिए उनकी in presence of an electric field ठीक है now my DNA pieces are separated यही है gel electrophoreses आपने एगरोज जल लिया एगरोज जल ही लिख दरती हूँ क्योंकि जल electrophoreses पर जल कर अगर मैं एगरोज जल नहीं लिख रहे तो एगरोज जल लिया उस पर आपने DNA की race लगवा दी and then DNA fragments get separated very easily and then आपका जो इंसुलिन का जीने वो एक यह देख रहा है मुझे ऐसे DNA आपको दिखता ही नहीं है DNA is invisible to naked eye और even microscope के नीचे भी आपको नहीं दिखेगा यह naked eye से तो नहीं दिखेगा so we have to do some things आप DNA को stain करोगे एक dye से this dye is called ethidium bromide ethidium यह neat का बहुत famous question है कौन सी dye से आप stain करते हो you put ethidium bromide here now I don't have orange color okay I don't have orange color so I am just going to make it in red but it's orange तो DNA molecules orange हो जाते हैं ऐसे उस dye की बैसे and still you can't see it so ma'am dye क्यों डाला है you can see this orange color DNA in presence of UV light only you have to put a UV light आप यहां से उपर UV lamp लगाओगे UV lamp लगाओगे only then you will be seeing this orange colored orange color pieces otherwise you cannot see the DNA आप कैसे डूंडोगे की मेरा insulin के जीन का साइज यह है तो अच्छा इस यह insulin gene होना चाहिए पका you have to see it first आप देखे नहीं पारे हो DNA ने दॉर लगा लिगा ली separate होगे बड़ आप देखनी पारे हो आप देखोगे कैसे उसको उसमें इथीडियम ब्रोमाइड नाम की डाई डाल दो stain कर दो उससे and then you use UV lamp इतना प्यारे इतने easy question आते हैं इस topic से पहला question यह जाता है कि DNA fragments को separate करने के लिए पहले के लिएक लाउज आप आता गी मॉनसी टीघनीक है यह जयल वर्सशम बाता है यह जयल यूसकर से पांगर जयल उसकर Pengवा करता है जयले लुद कर आओ अ राशियbn वथ दॉह मिल अजम्पल से एक्जांप्ल वता हो कि बडिये आवी के लिएर मिलता है वेल्स में लोड कर दिया and then DNA के pieces are running towards, देखो, can you see the positive sign here, positive देख रहा है, that means यह आपका, यह आपका anode है, देख रहा हूँ, anode की तरफ कैसे भाग रहे है, यही questions आते हैं इससे, so I get to see, अच्छा, मेरा known size है, जो piece का, जो insulin की जीन का, वो यह है, oh ho, मेरा जीन मिल गया मुझे है, last step यह चीज है, कि इससे निकालोगे कैसे, यह यह जल में फसा हुआ है, जल के अंदर आपका DNA फसा हुआ है, this is the last thing, बाकी जल यह जल का piece है मालो, your DNA is properly इससे फसा हुआ है उसके अंदर, how are you going to remove it, यह insulin जीन है, आपको दिख गया, अच्छा, यह जीन है, यह इस size का जीन है, यह जीन है, मेरा, यह, how are you going to remove it, you don't have to learn the technique, आपको लर्न नहीं करने के ज़ुरत, सिर्फ आपको यह जानने के ज़ुरत है, कि इस जल से, रिमुवल के प्रॉसस को, जल से, रिमुवल फ्रॉम जल, रिमुवल औफ जीन, प्रॉम, जल, इस गॉल्ड, इस गॉल्ड, इलूश यह ज़ुर्म याद करने के ज़ुरत है, नीट में आ जाती है, यह term, इलूशन कहते हैं इस प्रॉसस को, आपका जीन ओफ इंटरस्ट आपके पास आ चुका है, लेट्स रिकॉल, जीन ओफ इंटरस्ट कैसे आए, पहले आपने सेल को तोड़ा, आपने सेल के बाकि सब कर दिया, और इंजायम के घल से जैसे RNAs, protease, lipase, amylase, pure form of DNA आपके पास आ गया, कैसे आपने pure DNA को निकाला, spooling से, क्ये help से, chill dithanol डाल के, लो आपके पास pure DNA आ गया तो आपने उसको restriction endonucleus से कट किया, ऐसा restriction endonucleus आपने यूस किया, जो की gene of interest को बीच से ना काट दे, ति जिसको जहां मठ दिसकाट है मुझे फरक नीपड you use the restriction endonuclease and then you get a fragment of DNA's का पूल पूरा now you want to separate these fragments लाकि आपना gene of interest निकाल सको how will you do? आप रेस लगवा दोगे DNA की gel electrophoresis पे, उस रेस में छोटे वाले आगे भाग जाएंगे, बड़े वाले बीछे रहाएंगे आपको पता है आपकी DNA का size का है तो आप अपना fragment पे चान लोगे, but not like that first you have to make it visible, so you will stain it with ethereum bromide and then see it in UV lamp, आपको पेचान में आगया मेरा gene of interest यह है, आप जल से निकालने के process को illusion बोलते हैं और आपने निकाल लिया and वो कुछ ऐसे दिखते हैं, so you understand this and this this this, can you see orange colored bands, ऐसा कुछ दिखते है ethereum bromide sustained okay, orange bands of DNA when stained stained with ethereum bromide and viewed under UV, clear, clear, now, इसके हम करते हैं, यह आपकी NCRT में वो दिया है, यह diagram से question कूछ सकता है, आपको A और B लिख सकता है, कि A largest है कि B largest है इस तरीके से कर सकता है, I hope this is very clear, यहाँ पे आपका anode है, okay, now, आप इसको read कर सकते हैं, I hope, एक paragraph रीट करना है, I am, यह responsibility में आपको दे रही हूँ कि आप इसको NCRT से धीक से पढ़ लेंगे, मैंने अपनी तरफ से सब कुछ पढ़ा दिया है, मैं थोड़ा सा चारियों कि जो पांच मिनिट में पढ़ाने में लगा हूँ, मैं आपको next topic पढ़ा दू इसमें, आप NCRT यहां पर वीडियो पॉस करके खुद से बढ़ सकते हैं, खली, क्वेशन देखते हैं, 2023 में इससे क्वेशन आया हूँ है, see, how simple, upon exposure to UV radiation, DNA stained with ethidium bromide will show, bright blue, bright yellow, bright orange या bright red, इतना simple question आपका नीट 2013 में आया हूँ है, 2022 में भी question आया हूँ है, which of the following statement is not true, that means, जब भी not true आएगा, please put a false, ऐसे false लिखना है ताकि आप पहचान सको easily, not true दिमाग में true का सेंस देता है, हमारा दिमाग ऐसे ही काम करता है, main word को पकड़ता है वो, so हमेशा उसके उसके ऊपर false लिख लेंगे, regarding gel electroparesis, process of extraction of separated DNA is called illusion, सही है, separated DNA fragments are stained using ethidium bromide, presence of chromogenic substrate give blue color DNA bands on gel, no, orange, chromogenic substrate का मतलब होता है, color giving substrate, bright orange color bands of DNA can be observed in gel when exposed to UV light, ठीक है, blue color DNA bands कहीं पे भी नहीं पढ़े हैं, आपने orange color DNA bands पढ़े हैं, इतने easy, सिर्फ color पे ही दो पिछले दो सालों से question आ रहे हैं, DNA stained on gel stained with ethidium bromide when viewed under, oh my god, color से पिछले तीन सालों से question आ रहे हैं, 2023 में भी color पे question आ रहे हैं, 22 में भी और 21 में भी, आप देख रहे हैं, कितना predictable pattern है, 20 में, in gel electrophoresis, separated DNA, oh my god, ethidium bromide in UV radiation, देखो, बच्चें आपे गलती कर सकते हैं कि IR में तो नहीं देख रहे हैं, आपे हैं, ethidium bromide तो दोनों option में हैं, given below are four statements pertaining to separation of DNA fragments using gel electrophoresis, identify the incorrect statement, DNA is negatively charged, correct, and so it is loaded on gel towards anode terminal, no, it is loaded, cathode terminal पे लोड़ोता है, anode की तरफ तो ये भागता है, DNA fragments travel along surface of gel, whose concentration does not affect movement of DNA, actually, मुझे लगता है, एक statement गलत है, surface, उसकी concentration I think affect करते, but I am not sure, क्योंकि NCRT में है नहीं, it's okay, we can just put a, this, we will still get the answer, smaller the size of DNA fragment, larger is the distance it travels, ये सही चीज़ है, इतना छोटा होगा, उतना ही जादा distance travel करेगा, pure DNA can be visualized directly by you, no, pure DNA कभी भी visualize नहीं होता directly, आपको पहले stain करना पड़ता है, इस से, dye से, so let's see, हमें क्या ढूढ़ना है, incorrect मतलब हमें ढूढ़ना है, false statement, ये नहीं हो सकता, क्योंकि first false है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, छेक है, ये हो सकता है, second, नहीं हमें पता, कोई बात नहीं, third true है, तो जहां पर भी third होगा, वो option हट जाएंगे, okay, so हमारा answer आगा, D, 1, 2 and 4, 1, 2 and 4, that means ये गलत है, hmm, NCRT में नहीं दिया हुआ, कि DNA उसके surface पर ट्रावल करता है, लेकिन, मैंने एक जिगह पढ़ा था, बट मैं, क्योंकि मैंने बहुत पहले पढ़ा था, इसलिए मैं आप लोगों को बताना नहीं चाती थी, पहले मैं answer confirm करना चाती थी, actually ऐसा होता है, जो जेल होता है, जेल में सीविंग एफेक्ट होता है, सीविंग जैसे चलनी में चलता है, तो सर्फेस सर्फेस पे नहीं भागता है, डिन उसके अंदर से हो हो के निकलता है, से चलनी में चलता है, तो एग्रोस जल के लिए स्पेसे होते हैं, उन स्पेसे में से चलनी में चलता है, Now, DNA fragments separated on an agarose gel can be visualized after staining width Same question, repeat, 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 2017 का question है 2017 में बहुत easy paper आया था What is the criteria for DNA fragments movement on agarose gel during gel retrofersis? क्या criteria से move करते हैं? यह सही है जलत positively charged fragments होते ही नहीं है negatively charged ही होते हैं, do not move negatively charged ही होते हैं fragments The larger the fragment size, farther it moves No, smaller the fragment, the farther it moves ठीके जी? 17 question था आप देख रहे हैं, एक छोटे से paragraph से कितने questions आए हैं? आईए, 2013 का बात करते हैं DNA fragments generated by restriction endonucleus in a chemical reaction can be separated by कैसे separate करेंगे आप? जो DNA fragments हैं, जो आपने restriction endonucleus से generate किये हैं उनको कैसे separate करते हैं? Electrophoresis से separate करते हैं Agro's gel extracted from sea weeds is used in Sea weeds का मतलब red algae क्योंकि वो sea में उग रही है red algae जिसकी बात हो रही है जल है DM हरो grassy ले रही है, ठीके? Gel electrophoresis is used for construction of recombinant DNA, no isolation of DNA molecules, cutting of DNA into fragment separation according to their size size के according separate करने के isolation of DNA material का समझे न, मतलब isolation मतलब cell में से isolate करना pure form of DNA चल न, एक बार हमारा gene of interest हमारे पास आ गया यह हमारा gene of interest है अब next step हमारा logical क्या होना चाहिए? कि क्योंना मैं इस vector को काट के अपना gene of interest इसमें fit कर दूँ next logical step मेरा यह होना चाहिए पर बिटा, एक थोड़ा सा हमें इसमें अपना logic थोड़ा सा expand करना पड़ेगा एक gene के किसी भी vector DNA में add होने के chances होते हैं बहुत कम आप 10 बार try करोगे तब जाके एक बार यह add होगा बाकि 9 times क्या होगा? यह खुद से अपने यह वाले जो दो ends है न यह खुद से जोड़के दुबारा से जैसे plasmid कटा यह वापस से ऐसे करके जोड़ जाएगा तो यह इसके बहुत कम chances हैं कि यह हमारे gene of interest इसमें आके लग जाएगा इसलिए एक gene of interest से सिर्फ एक plasmid में डालके अपना काम मैं यह निसोचती कि बहुत हो गया मैं ही चाहूंगी कि मेरे पास gene of interest कम से कम कुछ हजार हो, few thousand हो और मेरे पास few thousand vectors हो और फिर मैं इन में काटके इसको डालने कोशिश करूँ ताकि कुछ हजार में से कुछ hundred तो मेरे पास successful recombinant DNA बन जाए तो इसमें डालने से पहले ही मैं कोशिश करती हूँ कि मेरे gene of interest की few thousand copies मेरे पास होनी चाहिए मतलब की gene clone होना चाहिए मेरे पास gene cloning से मेरे पास few thousand copies होनी चाहिए फिर मैं उनको vectors में डालने की कोशिश करूँगी आपके दिमाग में कोशिशन आ सकता है कि मैम gene cloning तो मैं यहाँ पर जब gene डाल दूँगी जब यहाँ पर gene add कर दूँगी उसके बाद host cell में होनी चाहिए न जीन cloning तो आपने गाए था कि gene cloning host cell के अंदर होती है जब plasmator replicate करता है तो आपका gene भी साथ में clone करता है मैं अपनी बात से मैं जो पहले का था मैं उससे agree करती हूँ gene cloning का वो भी एक तरीका है कि आप host में gene cloning करो in fact वो ज़्यादा efficient तरीका है उससे gene cloning बिल्कुल perfect होती है जो host के अंदर होती है लेकिन ये करने के लिए भी बिटा पहले आपको थोड़ी cloning तो पहले करनी पड़ेगी आप एक gene से अपना experiment आगे जाके नहीं कर सकते experiment के failure के पहुँँ जाया chances है ना आप एक gene से अपने experiment शुरू नहीं करेंगे आपके पास कुछ thousand copies अपने gene की होनी चाहिए उसके बाद आप vector में डाल लो वेक्टर से अगर आपको gene cloning ही करनी है अंदर तो आप lakhs and lakhs of copies बना सकते हो अपने host के अंदर host cell के अंदर लेकिन कुछ genes आपके पास पहले आप single genes experiment नहीं करोगे I hope मेरा point यहां पर आपको clear है So जो यह पहले ही जो gene cloning करनी है Even vector में डालने से पहले भी एक gene का thousands of genes बनाने के लिए तो यहां पर मैं एक technique यूज करती हूँ PCR अब मैं चाहती हूँ कि आप इसका एक screenshot ले लो क्योंकि यह न वो temporary वाली screen है यह आपको notes में नहीं मिलेगी यह वाली screen So मैं side में हट रही हूँ आप इसका screenshot ले लिजे पॉस करके वीडियो को Okay, done Now, PCR की technique क्या होती है Synthetically आपके gene को copy करती है आपके gene की billions of copies बना सकती है PCR की technique PCR की technique केरी मुलस ने discover करी थी I think उसके लिए उनको noble prize भी मिला था हाला कि करी मुलस NCRT में नहीं है तो वो most probably नहीं पूछा जाएगा PCR की technique क्या होती है It's quite, इतना वो elegant technique है PCR का PCR मतलब पॉलिमेरेस chain reaction इतना elegant और इतना simple है That you'll find it wonderful कि अच्छा, ऐसे replicate हो गया gene Okay, PCR के PCR basically एक machine होती है इसके अंदर चो reaction चलता है उसको भी PCR ही बोलते है Polymerase chain reaction चलता है पहली बात तो ये NEET में कोशन आ जाता है कि full form क्या है दूसरा NEET में जो कोशन आता है कि steps of PCR क्या होते है, एक gene की दो copies बनाने के लिए क्या steps यूज किये जाते हैं हर cycle में, मतलब कि एक आपके पास ये इस तरीके से gene है DNA का piece है, उसकी दो copies बनने को एक cycle बोलते हैं ठीक है, एक से दो बनने को एक cycle बोलते हैं, और हर cycle में टीन स्टेप्स हैं इस थ्री स्टेप्स आर पर cycle ठीक है, इनका sequence आपको याद रखना है denaturation, annealing and extension ये भी नीट का question है कि sequence क्या है steps का, denaturation, annealing and extension, इसका meaning क्या है मैं आप लोगों को समझा देती हूँ, आगया आज़ेए देखें, PCR की machine में, आप सबसे पहले अपना gene of interest डालेंगे देखें, gene of interest आपका इस तरीके से आगया, आपको पता है DNA का अगर आपको basic structure पता है तो उसके दो strands होते है एक 5-2, 3- होता है और एक इस side पे 5-2, 3- होता है मतलब 5 और 5 कभी सामने नहीं आते है तेखें, क्योंकि anti-parallel strands होते है ये नहीं पता है तो मैं बता रहे हूँ then, यहाँ पे इनके कुछ bases होते है जो ऐसे आपस में paired होते है एक है first step of PCR is PCR machine का जो है, वो temperature increase कर दिया जाता है, कितना around, around 90 degree Celsius so this is not fixed और ये NCRT में दिया भी नहीं हुआ है कहीं पे 92 degree लिखा हो है basically, 92 degree लिखा होता है but 90 degree के आज पास आप याद रखो NCRT में नहीं दिया हो, तो कभी भी temperature पे question नहीं आएगा temperature बढ़ाया हमने, PCR के first step में so temperature बढ़ाने से first step हो जाएगा जिसको हम बोलते है, denaturation आपने proteins में ये शब्द सुना हुआ है denaturation मतलब breakage of the structure, structure का breakage हो जाने को ही denaturation कहते होते है हाला कि proteins में जब denaturation की बात करते हैं, तो हम कहते हैं कि secondary structure, tertiary structure टूडिया, जब हम DNA में denaturation की बात करते हैं, तो हम बात करते हैं कि ये जो दो strands है, जो कि यहाँ पर hydrogen, जैसे मालो यहाँ पर suppose A था और यहाँ पर T है माल लो C, G, G, A, T माल लो यह कोई sequence है, ठीक है? तो यहाँ पर गए T, A, G, C, C, T, A तो इनके बीच में, बिटा जो hydrogen bond है, वो ब्रेक हो जाते है denaturation में AT के बीच में 2 hydrogen bond, 2 hydrogen bond CG के बीच में 3 hydrogen bond, 3 hydrogen bond 3 hydrogen bond, 2, 2 ये hydrogen bond ब्रेक हो जाएंगे ब्रेक हो जाएंगे denaturation में और जो कि आपको first यहाँ पर GIF में नजर आ रहा है, this is the GIF of denaturation, की temperature बढ़ा, तो दोनो strands अलग-अलग हो गए तो denaturation के बाद, आपका DNA कुछ ऐसा दिखाई देगा ये separate और ये separate 5 से 3 5 से 3 ठीक है? first step is done, denaturation फिर क्या होता है, PCR की next step में next step होता है, उसको बोलते है annealing annealing के लिए आपको, you need small pieces of DNA इनको हम बोलते हैं, primer primer क्या है? small या oligonucleotides भी बोल सकती हूँ oligonucleotides या pieces of DNA ओलीगो मतलब कम नंबर nucleotides मतलब DNA बेसिकली चोटा सा एक segment है ये क्या करता है? बेटा ये strand अलग होगा ये strand होगा? आप तुम्हें क्या लगता है? कि दो strand कैसे बनेंगे? दो strand इस तरीके से बनते हैं, कि ये अपना नया strand बनाता है ये अपना यहां से नया strand बनाता है और ये यहां से अपना नया strand बनाता है और यहां पर दो हमारे पास strand बन जाते है एक जीन से दो जीन बन जाते है अब ये नया strand किस चीज़ से बनते है? ये नया strand बनते है मैटा nucleotide से ऐसे nucleotide जुडते जाते है Nucleotide जुटते जाते हैं, Nucleotide जुटते जाते हैं और नया strand बन जाता है, किससे बनते हैं, Nucleotide से That means, हमें Nucleotide भी डालने पड़ेंगे तो मैं Nucleotide को ऐसे बना रहे हूँ, ये Nucleotide से ठीके, और Nucleotide को जोडने का काम करता है एक enzyme जिसका नाम है DNA Polymerase DNA Polymerase joins Nucleotides to form a DNA strand तो मैं सीधा यहाँ पर Nucleotides डाल सकती हूँ और मैं यहाँ पर DNA Polymerase डाल सकती हूँ और फिर यहाँ से नया strand बना देंगे लेकिन actually मैं ऐसा नहीं होता DNA Polymerase directly काम करने से कर देता है मन वो कहता है मैं Nucleotides ऐसे नहीं जोड़ूँगा DNA Polymerase कहता है कि मैं Nucleotides तभी जोड सकता हूँ जब अलरेडी छोटा सा piece of DNA मेरा बना हुआ हो कैसे? DNA Polymerase अगर आपने Genetics मेरे साथ पढ़ी है तो आप जानते हैं कि DNA Polymerase हमेशा जो नया स्ट्रेंड बनाते हैं वो 5 to 3 direction में बनाते हैं जो नया स्ट्रेंड बनाएंगे उसकी शुरुवात जो है 5 दैश एंट पहले बनाएंगे उसका फिर वो 3 दैश के एंट की तरफ बनाएंगे अगर मुझे इस पर नया स्ट्रेंड बनाना है तो जो नया स्ट्रेंड बनाएगा उसकी polarity यहां पर 5 दैश होगी 3 के opposite में तो नया स्ट्रेंड यहां से बनना शुरुवाएगा 5 to 3 की तरफ नया स्ट्रेंड बनाएंगे इसके ओपर जो नया strand बनना है इसका 5' यहाँ पर इसका 3' यहाँ 3 के समने 5 आता है तो इसका नया strand इधर से ऐसे बनना शुरू है तो DNA Polymerase कहता है कि ठीक है मैं 5 to 3 नया strand बनाऊंगा बट मैं directly नहीं बनाना शुरू करूंगा मुझे यहाँ पे पहले एक छोटा सा पीस ओफ DNA ओल्रेडी चाहिए यहाँ पे मुझे एक पीस ओफ DNA छोटा सा चाहिए यह पीस ओफ DNA जिसको हम प्राइमर कहते है इट शुड बी कॉम्पलिमेंटरी तो इस एंड तभी तो वह आपर जोईन करेगा मालनो यहाँपे एक सीक्वेंस है ये法ली सीक्वेंस की में बात कर रहे हूँ मालनो यहाँपे ग अज ON सीक्वेंसस क्या होना च Soo ये प्राइमर आपके इसके 3 डाष ऐंड पर लग जाएगा यह प्राइमर लगने के बाद ही DNA पॉलिमरेज यहां से और नुकलिोटाइड अड़ करकर के इधर चेन बनाएगा लेकिन चेन बड़ा करने वाला स्टेप जो होता है वो तीसरा होता है जिसको हम extension का स्टेप बोलते हैं तो चेन यहां पर बड़ी नहीं होएगी यहां पर होता है यहां पर E B C अब प्राइमर जब यहां पर जुड़ गए इस स्टेप को एनिलिंक कहते है यह सेकेंड स्टेप है तभी DNA पॉलिमरेस आगर जाके णुकलिटाइड जोड़ पर जोड़ पाएगा तो उसे हमें extension का step कहेंगे क्योंकि वो extend कर रहा है इस chain को ठेक है? annealing होता है cool down होना annealing होता है जुड़ना ठेक है? तो ये annealing हो रही है यहां से जुड़ गया जाके तो तुमने भाईया actually क्या है? PCR में सब कुछ एक साथ ही डाल देते हैं DNA polymerase भी डाल देते हैं nucleotide भी डाल देते हैं primer भी डाल देते हैं तो पहले step में क्यों नहीं जुड़ा? जब denaturation हुआ temperature की बात है पहले temperature 92 degree के असपास था उसमें denaturation होता है उसमें कोई primer नहीं जुड़ेगा ठीक है? फिर हम PCR की machine का temperature देखो यहां पर हम कम कर देते हैं अगर आप यहां पर एजिफ्ट देख रहे हो temperature हो गया है कम इस step को annealing कहते हैं इसमें काफी कम कर देते है temperature आराउंड आराउंड 55 degree कर देते हैं उससे क्या होता है? जो उस system में उस machine में छोटे-छोटे primer घूम रहे है वो अपना complementary sequence ढूण लेते हैं और वहाँ पर attach कर जाते हैं अब यह primer हमने इसी तरीके से बनाया है हमें इस gene का sequence पता है यह primer हमने इसी तरीके से बनाया है कि भाया यह इस वाले sequence के complementary primer हो और इस वाले sequence के complementary हमारे पास primer हो primer जोड़ गए यह second step है इसको annealing कहते हैं इसका सबसे low temperature annealing का रहते हैं सबसे high temperature denaturation का रहते हैं ठीक है आप यहाँ पर बहुत प्यार से देख पा रहे हैं I hope आपको याद हो गया होगा आपको इस ट्रिक भी यूज कर सकते हैं बढ़ मुझे लगत है ट्रिक भी यूज कर सकते हैं denaturation, highest temperature बढ़ा, खुल गया 90 degree के आसपस, 92 degree के आसपस 92 दिया होता है most books में वैसे फिर देखो annealing कितने सुन्दर तरीके से दिखाई हुई है अब आप यहाँ पर बहुत प्यार से देख पा रहे हो that means यह इसका 3 dash end होगा तभी यहाँ पर जुड़ रहे है, जो नया sequence बनेगा वो 5 से, यह जुड़ गया फिर यहाँ से यहाँ इदर extension हो जाएगी 5 to 3 की extension हो जाएगी यह यहाँ पर इसका 3 dash end होगा तो यह 5 to 3 की यहाँ से ऐसे extension हो जाएगी क्योंकि DNA polymerase हमेशा 5 to 3 direction में ही नया strand बनाता है जो नया strand आगे न्यूक्लियो टाइड जोडने का जो step है उसको हम extension कहते हैं जैसा कि मैंने बता दिया आपको अब क्या होगा यह आपका तो DNA strands हैं जो एक दूसरे साथ जुदा हो चुके है यह आपका 3 dash end है यहाँ पर primer लग गया 5 dash end बन गया यहाँ पर यह आपका 3 dash है यहाँ पर primer लग गया यहाँ पर 5 dash end अब DNA polymerase क्या करेगा यह मान लो DNA polymerase है यह DNA polymerase है यह पकड़ पकड़के न्यूक्लियो टाइड को यहाँ जोड़ना शुरू कर देगा यह न्यूक्लियो टाइड को पकड़ पकड़के यहाँ जोड़ना शुरू कर देगा 5 to 3 direction में यह नया strand बना देगा और इधर भी नया strand बना देगा ऐसे इस step को हम कहते है extension क्योंकि DNA के strand extend हो रहा है यहाँ पर क्यों नहीं हो गया जब annealing होई थी तो यहीं पर तुम extension भी कर लेते temperature की बात है DNA polymerase इस temperature पर extension नहीं करता उसको थोड़ temperature जादा चाहिए यह है राउंड अराउंड 70 degree के आसपास का temperature समझ रो 1 90 तो बिल्कुल नीचे आगया 50 के आसपास 55 के आसपास रह गया फिर बीच में 70 इनाचुरेशन में सबसे जादा annealing में सबसे कम फिर थर्ड स्टेप में बीच का तेमपरेचर आज़ता है 70 के आसपास तब DNA polymerase यहाँ से extension करना शुरू होता है ठीक है question क्या क्या आते है PCR का क्या काम होता है replication of the gene replication of DNA multiple copies बनाना दुसरा क्या तीन स्टेप्स है denaturation, annealing, extension temperature पे question इसले नहीं आता है क्योंकि NCRT में नहीं है लेकिन अगर होगा तो यही question आएगा कि maximum temperature denaturation में रहता है और least temperature जो हमारा annealing में रहता है कभी specific temperature पे आस तो question नहीं आए बड़ फिर भी आप learn कर लीजे 90, 55 and 70 एक है हर step में क्या होता है वो आपको बता होने चाहिए पहले step में hydrogen bond टूड जाते हैं तीसरे step में प्राइमर जूड जूड जाते हैं तीसरे step में extension हो जाते है nucleotide चोड चोड के जो एक बहुत सबसे favorite question I think PCR का है वो मैंने अभी आ तक आपको नहीं बता है वो मैं आप बता रही हूँ आपने ये तीन steps देखे हैं denaturation, annealing और extension आपने इसमें temperature का variation देखा है आप ये तीनो steps सब कुछ डबा बंद करने के बाद करते हो मतलब जो डलना होता हो पहले डल जाता है nucleotide भी पहले डल जाता है primer भी पहले डल जाता है DNA polymerase भी पहले डल जाता है so DNA polymerase जो की enzyme है आप समझ सकते हैं के लिए इतना temperature जहलना कितना मुश्किल है क्योंकि जब denaturation का temperature था तब भी तो DNA polymerase अंदर ही था PCR की मशीन के अंदर ही था हाला कि वो काम नहीं कर पा रहा था लेकिन अंदर था जब annealing था तब भी DNA polymerase अंदर था most probably वो enzyme denature हो जाएगा वो enzyme खुद भी denature हो जाएगा denaturation वाले step में जब DNA denature हो रहा है तो ये problem आई होगी केरी मुलस को तो कैसे ये problem हमने solve करी कि भीया वो enzyme 90 degree सहन कर ले तो हम कोई normal enzyme लेते ही नहीं है एक bacteria है जिसका नाम है thermus aquaticus नाम से ही आपको बहुत कुछ पाया चल रहा है इस bacteria के बारे में thermus मतलब temperature thermus मतलब temperature aquaticus मतलब पानी ये गरम पानी में रहने वाला bacteria है ठीक है ये समुदर के नीचे hydrothermal vents में बहुत गरम पानी में रहता है bacteria इस bacteria को आदत हो चुकी है बहुत high temperatures जहलने की 100 degree, 200 degree जहलने की तो इसके सारे enzymes भी adapt कर चुके हैं इतने high temperature पे काम करने के लिए तो हम इसका DNA polymerase चुराते हैं तेरा DNA polymerase तो नहीं टूटेगा high temperature में क्योंकि तुम खुद इतना high temperature में रह रह हो तुमारे सारे its enzymes are adapted to higher temperatures तो हम कहते हैं कि भाईया ऐसा है temperature की temperature की spelling गलत है कोई बात नहीं, दुबारा लिख लेंगे हम इसका DNA polymerase यूज करते हैं PCR में ये बहुत ही favorite question है NEET का, आप बार बार इस question को देखेंगे इसके DNA polymerase का नाम है thermos से हम उठाते हैं T aquaticus से हम उठाते हैं यहां से T उठाया, यहां से A की उठाया Tark Polymerase Tark Polymerase is nothing but DNA Polymerase of Thermos Aquaticus Thermos Aquaticus ये बहुत question आता है कि DNA Polymerase जो PCR में यूज होता है वो कहां से obtain होता है PCR खतम हो चुका है, it is done मैं आपको इसके NCR दिखाते हूँ पर इससे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाते हूँ देखिए ये साइकल चल रहा है PCR का Cycle 1 Denaturation इसमें 95 डिग्री लिखा हो है तो वो ये 90 के असपास रहेगा ठीक है Denaturation में टेम्प्रेचर बढ़ा और देखो ये कैसे अलग हो गया हो गया अलग DNA का strand फिर Annyling का step आएगा जो दिखा है 55 to 65 समझ रहो न आप वही 50 की कैटेगरी में रहेगा ठीक है जब ये चलेगा देखो अभी आया निया Annyling वाला ये तो ये दिखा रहे है कि ये Polymerase भी पढ़ा हूँ और Nucleotide भी पढ़े हूँ है अब शुरू है Annyling जैसे ही Annyling 55 degree temperature आया तो आपके प्राइमर जाके जोड़ गए अब extension का step 72 degree पे आया अब DNA Polymerase ने जाके देखो extension करना शुरू कर दिया आप देख रहो यहां से extension करना शुरू कर दिया clear? तीनों step बहुत क्लियर है इस वाली जिफ में आपको नव PCS stands for Polymerase Chain Reaction in this reaction multiple copies of the gene of interest is synthesized in vitro lab में synthesized हो रही है जो gene cloning आप host के अंदर करते हो वो in vivo है क्योंके आप host के अंदर gene cloning कर रहा हूँ तीक है in vitro मतला आप machines के अंदर कर रहा हू using two sets of primers small chemically synthesized oligonucleotides that are complementary to regions of DNA two sets क्यों है एक इधर वाले 3-dash end के complementary होना चाहिए एक इधर वाले 3-dash end के complementary होना चाहिए तो ये ये अलग होएगा ये अलग होएगा इसलिए दो sets of primers चाहिए हामे एक इधर लगने के लिए समझे हो इसका sequence कुछ हो सकता है इसका sequence कुछ हो और हो सकता है तो उसके complementary भी अलग-अलग sequence रहेंगे and enzyme DNA polymerase लेकि निक बढ़ी special DNA polymerase the enzyme extends the primers using the nucleotides provided in the reaction and genomic DNA as template if process of replication of DNA is repeated many times the segment of DNA can be amplified to approximately billion times PCR की एक नुकसान दायग बात होती है अगर इसके बहुत ज्यादा cycle चला दो आप तो ये ना erratic करने लगता है बहुत अच्छा कॉपी नहीं करता है mistakes करने लगता है जब आप host के अंदर replicate करते हो mistake नहीं करता है biological systems are way more concerned कि कोई गलती नहीं होनी चाहे क्योंकि उनकी तो जिंदगी डिपेंड करती है mutate हो गया फल तुमें बिमार हो गया organism उनका cloning जो होता है बहुत जादा बहुत जादा accurate होता है as compared to BCR such repeated amplification is achieved by use of thermostable DNA polymerase thermostable जो temperature में ना खराब हो isolated from the bacterium thermos aquaticus which remains active during high temperature induced denaturation of double-stranded DNA the amplified fragment if desired can now be used to ligate with a vector for further cloning ठीक है आप steps देख सकते हो आपको पहचानने के लिया सकते हैं denaturation की step में heat में देखो यह separate हो गया फिर यहां पर annealing हो गया देखो प्राइमर लग गया देखो प्राइमर अमेशा 3-end पर जाके लगता है 3-end पर जाके लगता है नय सेगमेंट का 5 जो नया strand बन रहा है उसका 5-end बनाता है प्राइमर फिर यहां पर टाक पोलिमरेज ने DNA पोलिमरेज जो टाक पोलिमरेज है प्लस दियोक्सी नॉक्सी नॉक्लिटाइट दाल दिये और उनने आगे यहां पर एक्स्टेंड कर दिया और आपको कॉपी मिल गई आईए 2023 का कोश्चन है इसमें main steps in formation of recombinant DNA are given below arrange these steps in a correct sequence सबसे पहले आप isolation करेंगे cell तोड़के DNA की प्योर DNA निकालेंगे फिर आप उस DNA को restriction enzyme से cut करेंगे फिर आप उसका जल एलेक्टोफोरेसिस करके अपना gene of interest सेपरेट करेंगे पर वो step नहीं दिया हुआ फिर आप अपने क्या कहते है gene of interest जो आपका आगया उससे PCR कर लेंगे फिर PCR करके वेक्टर में डाल देंगे लेकिन वेक्टर वाला भी नहीं दिया हुआ इसमें फिर insertion of recombinant DNA into host cell वेक्टर में डाल के host cell में डाल देंगे तो आपका आना चीए CBDA CBDA तो यह कितना easy question है स्टेप्स पूछे में बताओ कौन सा पहले कौन सा बात में 2021 का question है which of the following is the correct sequence of steps in a PCR पहले denaturation फिर annealing फिर extension तेको कितना simple question plus 4 marks बिना बात के इतने easy चीज़ के which of the following is not an application of PCR अब यह 2021 का question है इसके लिए आपको जेनेटिक साथ में पढ़नी पढ़ेगी साथ में आपको applications of biotechnology पढ़ना पढ़ेगा तब आपको पहचलेगा कि PCR की applications के है एक gene amplification तो हमें पता चल गया है तेक है कि gene को यह copy करके gene amplification बढ़ा देता है number बढ़ा देता है molecular diagnosis में कैसे use करते हैं आपको पढ़ाओंगी applications of biotechnology में detection of gene mutation में कैसे use करते है application of biotechnology में पढ़ेंगे protein से कोई लेना देना नहीं है इसका यह आप बांद के रख लो जो भी इसका purpose होगा वो DNA से ही related होगा protein से related नहीं है तो अभी के लिए आप जान लो कि इसका answer D है वैसे ही आपको जादा explanation मिलेगा next chapter में 2021 during the process of gene amplification using PCR if very high temperature is not maintained in the beginning then which of the following steps will be affected first अगर बहुत high temperature अगर आप starting में नहीं रखेंगे तो कौन सा step affect होगा of course starting वाला ही step affect होगा जिसमें सबसे जादा temperature चाहिए denaturation का step खराब हो जाएगा समझ दो खराब तो फिर सारे हो जाएगे annealing भी नहीं हो पाएगी जब denaturation नहीं होगा तो चिपकेगा किसके साथ extension भी खराब हो जागा लेकिन सबसे पहला कौन सा खराब होगा affected first denaturation ही खराब होगा सबसे पहले 2020 का question है match the organism with its use in biotechnology अब देखो इसमें आपने कुछ पढ़ा है कुछ नहीं पढ़ा यह question आपको थोड़ा लेट मिलना चाहिए था क्योंकि अभी आपने कुछ steps इसके नहीं पढ़े देखो thermos aquaticus आप DNA polymers से यहां पर जोड़ साथ देखिया Salmonella tarphe murium construction of first our DNA आप पढ़ चुके यह दो चीज़ा आप पढ़ चुके अभी agrobacterium आपने नहीं पढ़ा है जो कि क्लोनिंग वेक्टर है और bacillus thuringiensis नहीं पढ़ा है जो भी cry protein देता है यह आप पढ़ोगे agrobacterium इस चाप्टर में पढ़ोगे यह bacillus वाला next chapter में पढ़ोगे बट कोई बात नहीं अभी के लिया आप इसको फुड़ा hold पे रख सकते है इस question को ठीक है answer क्या बन रहा है एक फोर एक फोर एक ही है NEED 2018 the correct order देखो order पे question आ रहा है ठीक है denaturation, annealing and extension 2012 which is a true statement true statement it is used to ligate, introduce DNA into recipient cells no DNA को cells में डालने का काम नहीं है PCR का सिर्स DNA को replicate करने का काम है it serves as selectable marker, it is isolated from a virus achha-achha-achha-achha-achha DNA polymerase का काम ठीक है ligate तो वैचया बनी कर रहा sorry मैंने question थ्यान से नहीं बढ़ा था DNA polymerase का काम हे new DNA का strand बनाना ligation का काम DNA ligase का है यह गलत हो गया, selectable marker तो आपको पता ही नहीं अभी क्या होता, ना ही होता, isolated from a bacteria, it remains active at high temperature, आपको सही ही ढूंडनी है, हाँ जी, figure यह कब का question है, 2012 question है, यह 3 steps दियो है, ABC of PCR, select the option giving correct identification together with what it represents, सही चीज ढूंडनी है, हमें क्या है, B, denaturation at a temperature of about 98 degree, separating 2 strands of DNA, क्या आप B denaturation को दिखाता है, is B showing denaturation, यह actually दो चीजों को दिखा रहा है, B, denaturation को भी दिखा रहा है, और annealing को भी दिखा रहा है, तो मेरको तो mainly annealing ही लग रहा है, तो अभी इस के लोग में छोड़ रहे हूं, क्योंकि NCRT में भी इसी तरीका के diagram दिया हुआ है, यहाँ पर den denaturation यहाँ पर annealing लिखा हुआ है, तो मैं इसको अभी के लिए छोड़ रहे हूँ, A, denaturation at a temperature about 50 degree, 50 degree पर denaturation नहीं होता, 90 degree पर होता है, ठीक है, और यह question भी बहुत पुराना है, शाहिए तब temperatures दिये होंगे, आज सिप 11 साल पहले का question है, तो आपने temperature से नहीं डरना, C, extension in the presence of heat-stable DNA polymerase, यह सही answer है, आपको साफ दिख रहा है कि यहाँ पर extension नहीं और heat-stable DNA polymerase, तो यह answer बन गया हमारा, A, annealing with the two steps of primers, नहीं, जो A है, वो denaturation शो कर रहा है, हलाकि A denaturation शो कर नहीं रहा है, खुल के दिखाना चाहिए था, बद NCRT में ऐसा दिया हुआ है, यह annealing show कर रहा है, क्योंकि प्राइमर लग गया, यह extension show कर रहा है, एक बर NCRT के डागरम पर वापस चलेंगे, प्लीज, लिए, यह denaturation बीच में लिख रहा है, यह denaturation नहीं हुआ है, यह denaturation नहीं हुआ है, यह denaturation के लिए खुलना चाहिए, इस step में इसने दोनों दिखा दिया, NCRT के ग को रेप्रेजेंट कर रहा है, denaturation को खोल के annealing, लेकिन actually में यह annealing है, क्योंकि denaturation इनको बिना प्राइमर के दिखाना चाहिए, वो step ही नहीं दिखाया है, जब सिर्फ DNA खुल गया हो और प्राइमर ना लगा हो, यह annealing है, यह extension है, heat proper दिखाया है, annealing और extension proper दिखाया है, denaturation क step ही नहीं दिखाया है, denature तो बस यह बताया है, कि heat देके denature हो गया है, लेकिन उस question के हिसाब से वो ही सबसे सही आंसर बन रहा था, यह denaturation का step है नहीं है, यह खुल जाता DNA, I hope आप मेरी बात समझ गयो, मुझे comment section में आप जरूर बतायेगा, जब मैं कोई चीज आपको उस time लिख दो हो, यह वो topic लिख दो, जिसे मैं समझाने कोश कर, and you say, I understood it, okay, this minutes पे, you can say, I understood it, a minute लिखना मुझकिल रहता है, you can just say, I understood this topic, which gives me a huge boost of confidence, that मैंने जो कोशिश करी, वो आप तक पहुँच किया है, and it also gives me feedback कि अगली बार मैं इसको कैसे और बेटर तरीके संझा हो, अगर नहीं समझ मैं आता है, so you can also write कि I didn't understand it, okay, so you understand my point, यह denaturation का step है ही नहीं, यहाँ पर denaturation लिखा हुए, NCRT में कि भाहिया, हमने denaturation यहाँ पर कर दिया है, heat से, but still, ठीक है, यह वैसे भी नहीं बनना था, क्योंकि 50 degree लिखा था, तो answer हमारा यह यह आना था, next, okay, okay, everything is done, सब कुछ हो चुका है बेटा, अब वेक्टर में घुसान आ है हमने, हमने अपना जीन ओफ इंटरस्ट सेल तोड़ के DNA निकाल लिया, DNA को काट दिया, जीन ओफ इंटरस्ट हमने अपना जले एक्ट्रोफोरेस से सेलेक्ट कर लिया कि तुम हो, रेस लगवादी DNA की, फिर उस जीन जीन भी बोल सकती हूँ, जीन ओफ इंटरस्ट भी बोल सकती हूँ, and I have thousands and thousands of vectors, मैंने vectors निकाल के रख लिया, किसी और कलर में बना दे vector, मैंने thousands and thousands of vectors निकाल के रख दिया, अब मुझे सिर्फ ये करना है, कि जिस restriction enzyme से मैंने इस जीन को काटा था, उसी restriction enzyme से मुझे अब अपना vector काट, जब ये vector कट जाएगा, तो मुझे अपना gene of interest इसमें घुसा देना है, और मेरे को DNA ligase की help से इसको जोड देना है, और फिर इसको host cell में transfer कर देना है, एक question जिसका answer मुझे पहले मैंने कहा था, कि मैं दूँँगी, वो ये था, कि same restriction enzyme से क्यों काटना है, जो gene of interest जिस restriction enzyme से काटा गया है, उसी restriction enzyme से मुझे अपना vector क्यों काटना है, अब उस question को answer देने का वक्त आ गया है, क्योंकि हमारा next topic है restriction enzymes, ठीक है, थोड़ा जीव लग सकता है कि मैं हम restriction enzyme बीच में क्यों पढ़ रहे हैं, पहले ये पूरा process करा देते हैं, पेटा हर step को हमें पूरी तरीके से पढ़ते हुए आगे जाना है, अभी तो आपको restriction enzyme पढ़ाओंगी, फिर में आपको वेक्तर के बारे में भी और पढ़ाओंगी, फिर इसको जोड़ के host में बारे में और पढ़ेंगे, फिर उसमें से protein बनाएंगे host में से, so हर step हमें पूरी तरीके से पढ़ते आगे जाना है, वेक्तर और जीन उफ इंटरस्टाइब टो पढ़ते हैं और गे जाना है, वेक्तर और जीन उफ इंटरस्टाइब डार जोइन लाइगे है, फिर माजरा है रिस्त्रिक्शन इंजाइम का, नीद दो हजार चॉब़स के लिए जैनवरी में मैं क्रेश कोर्स आपको जल्दी ही है अगले हसे के ऑंदर चानेट के अंधर 50 अधर कोस्टे विए कोई को पर अन बंच सीड्य लांफे करल के रहूँक, का इसकी भाषिकिश के इस की इस आप बने रहे खान थे तो अदर से नहीं चानल थे नहीं एपको मैं आपको इसकी इसे की महिने में हम दोनों, plus 1 और plus 2 का सलिपस, बस हो complete करेंगे आ, restriction endonuclease की बात करते हैं, फेले आप लोगों को ये basic बात बता है कि restriction endonuclease is basically, nuclease category का enzyme है, nuclease मतलब जो nucleic acid को तोड़े ठीक है, तो उसमें nucleases में 2 होते हैं, exonuclease और endonuclease, जो बाहर से काट दे दो नुकलिटोइड के बीच के फॉस्फोडास्टर बॉन्ड को वो एंडोनुकलियस मैं आपको बना के भी दिखा देती हूँ सबसे बिले हम बात करेंगे कि रिस्ट्रिक्शन एंडोनुकलियस का डिस्कवरी कैसे हुआ 1966 में इकोलाय में स्क्रिक्शन मॉडिफिकेशन सेस्टम की स्कवरी हुई नौ। आपको क्या पताँना चाहिए आपको पताँना चाहिए 1960 में 1963 NCRT में यार दिया हुआ है जूसरा आपको पताना चाहिए कि जो restriction enzymes हैं वो E. coli में discover किये गए थे restriction modification system का नाम NCRT में निदिया हूँ बट explain किया हुआ है क्या होता है तो मैं भी आप लोगं को explain कर देती हूँ क्या देख रहा है scientist ने restriction modification system में इसमें दो enzymes हैं जो कि prokaryotes में मिलते हैं इस system में दो enzymes हैं जो कि prokaryotes में मिलते हैं एक enzyme है methylase और दूसरा enzyme है restriction endonuclease तो scientist ने क्या observe किया कि मान लो कोई bacteria है जिसे E. coli ही में ही observe किया तो E. coli की बात लडेते हैं सबसे पहले इस ही में discover हुआ था restriction modification system इसमें एक virus ने attack कर दिया मान लो ये virus it's a bacteriophage bacteriophage मतलब a virus that you know uses bacteria as a host bacteriophage phage या phage वाइरस के लिए term है bacteria का मतलब है the host is bacteria मतलब जिस पह ये attack करता है वो bacteria तो viruses का क्या काम होता है viruses are not even living they are on the edge of living and non-living बड़ी बेसिक से organisms है बट इतनी बड़ी बीमारिया कर देते हैं जैसे AIDS या Corona जो इनका बाहर वाला cover होता है ये protein का cover होता है इसे capsid बोलते है capsid होता है और ये बनता है protein का ये सिर्फ इनका protective covering रहता है main जो वाइरस का component है वो अंदर होता है वो होता है इनका genetic material genetic material DNA भी हो सकता है RNA भी हो सकता है genetic material so virus का game क्या होता है अगर वो किसी बैक्टीरिया पर अटाक करता है तो वो अपना जेनेटिक मेटीरियल इसमें इंजेक्ट कर देता है तेके और इसका जो कैपसेड है वो बहार ही रह जाता है फिर यह क्या करता है इस genetic material को बैक्टीरिया के genetic material में जोड देता है जैसे यह बैक्टीरिया का kromosomal DNA मालो इस is kromosomal DNA और बैक्टीरिया ठेके तो वायरस का strategy यह रहेगा कि यह जाके इसमें जोड जाएगा जोड जाएगा इसमें ऐसे जोड गया अब क्या करेगा यह बैक्टीरिया के enzymes को यूज करके अपने और छोटे-छोटे इसमें यह पर जोड गया बैक्टीरिया के enzymes को यूज करके अपने छोटे-छोटे वायरल genetic material और बना लेगा copies बना लेगा और फिर अपने कुछ जीन से capsid अपने लिए नए तयार कर लेगा अपने ही कुछ जीन से अफकोर्स ब्रोटीन तो बनाई सकते हैं जीन capsid तयार कर लेगा और यहाँ पर ऐसे capsid बना के यह नए virus particles बना लेगा फिर यह virus particles बैक्टीरिया को तोड़ते हुए बाहर निकलेंगे और यह जाके नए बैक्टीरिया को इंफेक्ट कर देंगे basically virus के पास अपनी machinery बहुत कम होती है बहुत कम rare enzymes होते हैं तो वो अपने genetic material की देखो हर organism replicate करना चाहरा है इस दनिया में अपने genetic material को आगे पचाना जा रहा है और यह तो organism भी नहीं है on the boundary of living and non-living है तो यह भी अपने genetic material का replication करना चाहरा है viruses इसके लिए दूसरे cells का use करते हैं उनकी enzymes का use करते हैं सब भी viruses लेकिन कुछ plant cells का use करते हैं कुछ animal cells का use करते है कुछ bacterial cells का use गे क्टेरियोफाज, bacterial cells का use करते हैं यह क्या करते है अपने genetic material विजके इसके genetic material से चिपका देता है पिर उससे अपने genetic material की copy बना लेता है अपने कैपसिड बनवा लेता है, अफकोर्स अगर DNA तो उससे RNA बना के फिर उससे प्रोटीन बना के कैपसिड बना लेता है, और फिर baby virus particles बना के उनसे बहार निकाल लेता है, यह cell को मार देता है, generally bacterial cell को मार देता है, कुछ cases में नहीं भी मारता, वो दो cycle होते हैं, virus के life cycle के, व मुझे मार के चला जाएगा, bacteria ने, बहुत सरे bacteria ने, including E. coli ने, viruses के, against, एक system बनाया है, जिसको हम restriction modification system कहते हैं, उसमें क्या करता है E. coli, this is E. coli, this is chromosomal, genetic material of bacteria, and this is chromosome, this is the genetic material of virus, this is viral genetic material. E. coli ने, एक enzyme develop किया, जिसको हमने बोला restriction endonuclease, यह enzyme, specific recognition sequences को पहचानके वहां से cut मार देता है, DNA में मार देता है, RNA में मारता है, ठीक है, अब यह specific recognition sequences हमें virus के DNA या RNA में मिल जाएंगे, यहां पर उसके specific recognition sequence है, माल लो, यह recognition sequence है, यह recognition sequence है, यह recognition sequence है, यह recognition sequence, this is the recognition इसको आप समय जी सकते हुआँ यहां से काट देगा यहां से काट देगा यहां से काट देगा और इसके बन जाएंगे basically pieces वायरस का genetic material destroy हो गया ऐसे pieces बन गया ठीक है अब वायरस का genetic material destroy हो गया तो वो आगे replicate नहीं कर सकता है तो virus खतम हो गया यहां पे बैक्टीरिया ने वाइरस को खतम करने के लिए ये इंजाइम का डिस्कावरी मतलब इजाद किया है अपनी बाडी के ने अब दूसरा इंजाइम किया है क्उनके अब दूसरा इंजाएम के लिए रे माडिफिकेशन डिकेशन, इसी को restriction तो, restriction तो समझ में आ रहा है, कि वाइरस की growth को restrict कर दिया है, modification क्या है, restriction modification system क्यों कहते हैं, बेटा जी, जो ये recognition site है, ये बेक्टिरिया के खुद के DNA में भी तो है, recognition site तो यहाँ पर भी है, ठीक है, ये भी तो इसी restriction endonuclear की recognition sites है, दिटेंच को b्रमीडवा को व्हुत अधिा रिंग है अपर वह में हैं ऐफ से इसाक जा आप चुनिशन साइटेंग्या में विय के ओ को छा趣। इसको हम बुलते हैं, तो बेक्टीरिया को अपने पेर फे खुद कुलहाडी थोड़े मार रहें, बेक्टीरिया ही मर जाएगा, तो यह क्या करता है, इसके पास एक दूसरा इंजाइम होता है, जिसको हम बुलते हैं, methylase methylase इसके genetic material को modify कर दिता है यह क्या करता है जहाँ पर recognition site है वाँ एक methyl group लगा दिता है जब methyl group लगा दिता है तो यह restriction enzyme इसको पहचान नहीं पाता ठीक है तो अपनी recognition sites को छुपा लेता है methylase से ठीक है पहचान नहीं पाता इसकी recognition site नंगी गूमती है naked होती है sorry for the not so good language तो वो वहाँ से काटी जाती है यह restriction modification system है it is made up of two enzymes methylase and restriction endonuclease correct now it was discovered in 1963 by some scientist scientist का नाम आपको नहीं करना नहीं 1963 में यह बात पाचली थी E.K.O.L.I.E. के अंदर now हमने सोचा यह हमारे कितने काम आ सकता है यार यह enzyme जो एक specific sequence को देखके काटता है ठीक है तो फिर तो इसको हम यूज कर सकते है RDT में recombinant DNA technology में तो हमने इसको isolate करने की कोशिश करी first enzyme जो isolate हुआ था वो था हिंद 2 ठीक है आओ बात करते हैं थोड़ा सा आचा है restriction endonucleases के पार में थोड़ा और बात कर लेते हैं पहले nucleases क्या होता है they cut nucleic assets यह मैं बता चुकियो nucleases दो प्रकार के होता है exonucleases and endonucleases exonucleases कैसे काटेगा जैसे आपके nucleotides लगे हुए ना इसमें nucleotides लगे हुए यह इधर से निकालेगा इधर से निकालेगा edge से निकालेगा endonucleases में क्या है यह nucleotides लगे हुए beat से काटेगा recognition site मिलते ही beat से काटतेगा now recognition sites के बार में थोड़ी सी बात कर लेते हैं एक तो यह question बहुत आता है, कि restriction endonucleus जो पहला था, that was hind 2, h-i-n-d, actually नाम naming करनी है हमे, restriction enzymes की naming कैसे होती है, and then हम लोगो को यह करना है कि पहला कौन सा था, यह हमें learn करके रखना है, रटके रखना है, लेकिन उसको थोड़ा सा पोस्पोन कर सकते हैं, अभी मैं recognition sites के बाद करू क्यों restriction enzyme, same use करना होता है, vector को काटने के लिए, और gene of interest को काटने के लिए, उसकी बात करते हैं, ठेके, restriction sites क्या है, sequence of base pairs recognized by a restriction enzyme, recognition site को ही cloning site भी कहते है, क्लोनिंग site is equal to recognition site, क्यों भाईया, जहां पर, अच्छा, क्यों कहते हैं, मैं बता दूँगी, पहले बस अभी लिख लो, जिले, recognition site ही cloning site है, अब देखो, जो भी, पहली बात तो हर restriction enzyme की एक बहुत ही specific recognition site है, और दूसरे restriction enzyme की दूसरी recognition site है, तो दोनों की mix नहीं होने वाली ह है, ठीक है, हार recognition site एक palindrome है, every recognition site is a palindrome, palindrome का meaning क्या है, अच्छा, एक मिनट के लिए आप छोड़ सकते हो कि recognition site को cloning site भी कहते है, मैं बता दूँगी, इसका meaning क्या है, एक मिनट के छोड़ दो, पहले इस बात पहो कि recognition site दिखती कैसे है, palindrome होता है, जैसे आपके NCIT में दिय लम is a palindrome, इधर से पढ़ोगे M-A-L-A-Y-A-L-A-M, इधर से पढ़ोगे M-A-L-A-Y-A-L-A-M, ठीक है, सेम पढ़ा जाता है दोनों साइड से, ऐसे शब्द को हम palindrome कहते है, इधर से पढ़ो या इधर से पढ़ो, सेम पढ़ा जाएगा, M इधर है, M इधर है, A इधर है, M-A-L-A, M-A-L-A, Y-A-L-A-M, मालयालम, हा, Y-A-L-A-M, सही है, NCRT का एग्जाम्पल है, मैं सोच नहीं, गलत कैसे हो सकते है, हर recognition site, एक restriction endonuclease के लिए specific है, ठीक है, वो कोई और recognition site को नहीं recognize कर सकता, सिर्फ अपनी को ही करेगा, और हर recognition endonuclease के लिए site अलग-अलग है, ठीक 100 restriction enzymes हैं, तो उनकी 100 अलग-अलग recognition sites है, एक दूसरी की site को recognize नहीं करेंगे, वो, then, हर recognition site चाहे है, वो किसी भी restriction endonuclease की हो, वो हमेशा एक palindrome होती है, ठीक है, अब मलयालम में तो मुझे समझ में आ गया कि मैं palindrome क्या होता है, लेकिन अगर मैं recognition site की बात करूँ, उसका क्या meaning आओ देखते हैं, आपकी NCRT में सिर्फ आपको एक ही enzyme की recognition site दी है, enzyme का नाम है, E-Core-1, ये Aschirichia coli से मिला हुआ enzyme है, इसकी naming में आपको बता देती हूँ, कि naming कैसे करते हैं, restriction enzyme की, ये मिला है, Aschirichia coli, spelling Aschirichia की थोड़ी गलत हो सकती है, बट I hope आप NCRT से देखें, ठीक कर लेंगे, first letter जो है, वो genus का first letter उठाते हैं हमें यहां से, बट गया, second दो जो है, वो species का, यह specific epithet भी बोलते हो आप इसको, उसके यहां से दो letter उठाते हैं, जो R है, यह अब strain से उठाते हो, E coli के ही बहुत सारे strains है, तो यह basically कौनसे strains है है, rough strain है, smooth strain है, ठीक है, आर में भी rough को represent कर रहा हूँ या किसी और चीज को represent कर रहा हूँ, तो यह strain, क्योंसा strain है, आपको किसी bacteria को कोई strain याद नहीं करना है, आप ध्यान से सुनेंगे मेरी बात, आपको कोई recognition site भी याद नहीं करनी है, सिर्फ E cor 1 के अलावा, एक बड़ 2016 में, autosyllabist question आ गया था, कि बड़ा ही weird question था, कि which of the following restriction enzyme produce blunt ends, ना NCRT में था, ना कहीं दिया था, autosyllabist question था, उसके वज़े से teachers क्या है, कुछ restriction endonucleases की आपको recognition sequences दे देता है, मैं भी दे दूँगी आपको telegram पे, अला कि मुझे लगता है कि यासी हवा में तीर मारने वाली बात है, अगर वो कहीं से प बहुत ज़्यादा energy लगेगी learn करने में और आने के chances कुछ भी नहीं है, but still I'll give it to you on my telegram, कोई strain नहीं आपने याद करना, कौन से बेक्टिरिया का कौन सा strain, कुछ नहीं याद करना, सिर्भ याद रखना है कि यह strain को represent करता है, ठीक है, और यह जो है number जो है, जैसे 1 है, यह sequence of isolation है कि सबसे पहले कौन, कौन, जैसे एक ही बेक्टिरिया से बहुत सारे restriction enzymes isolate हो सकते हैं, एक ही strain से भी बहुत सारे restriction enzymes isolate हो सकते हैं, तो यह E. coli का जो यह R. strain है, उस ते यह पहला enzyme isolate हुआ है, sequence को denote करता है, 1 sequence को denote करता है, that it means it was the first enzyme to be, मतलब, first restriction enzyme to be isolated from this drain of bacteria. अब इतक आप restriction enzyme की बारे में क्या समझे है, पहली बात आप यह समझें कि 1963 में discard हुआ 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 है, यह यह एक पार्ट है, एक system का जिसको restriction modification system कहते है, जिसमें methylase और restriction endonuclease है, बेसिकली बेक्टिरिया ने अपनी protection के लिए बनाया है अपने जो वाइरस जो उसके उपर अटाक कर देते हैं. Then, पहला जो enzyme restriction endonuclease जो हमें पता है, that is HIND 2, second, ठेक है, hemophilus influenza bacteria से मिला है वो, so hemophilus का H आगया, influenza का IN आगया, ठेक है, D उसका strain है, second है, second number का isolation है, उस bacteria से, restriction enzymes का, ठेक है, then, अगली बात, हमने naming कैसे करनी है, जो first letter है, वो genus का आगया, जैसे मैंने तुम्हें हिंद बाला बताया, हिंद 2 का मैंने बताया, ठेक है, यह HIN, I think capital A, D जो है, capital A, यह hemophilus से आया है, hemophilus genus है, IN, influenza से आया, influenzae, यह IN यहां से उट गया, H से आगया, D जो है, strain है, यह जो है, order of isolation है, यह sequence of isolation, ठेक है जी, naming आपको पते चल गए, site आपको मैं बता रही थी, कि सिर्फ आपको E-Core 1 की याद करनी है, palindrome कैसा होता है, E-Core 1 की site से में पहाच चलेगा, यह E-Core 1 का recognition sequence है, of course, 5 to 3, 5 to 3, sequence है, G-A-A-T-T-C, यह आपको रटा मारना है, यह नहीं भूलना चाहिए, कुछ भी भूल जाओ, restriction enzyme में, G-A-A-T-T-C, अब आप इसको इधर से इधर पढ़ो, और पढ़ना हमेशा, एक ही उसमें, 5 to 3 पढ़ना है, 5 to 3 पढ़ना इधर भी, 5 to 3 ही पढ़ना है आपको, 5 to 3 पढ़ो, G-A-A-T-T-C आएगा, 5 to 3 पढ़ो, G-A-A-T-T-C आएगा, यह होता है, पलिंट्रोम का मतलब कि 5 to 3 आप दोनों स्ट्रैंट्स पर पढ़ोगे, तो सेम सीक्वेंस आएगा, आपको होगे मैं हमेशा तो ऐसे नहीं होता है, नहीं होता बेटा, बना लो यहाँ पर कुछ बना लो, G-T-A-T-T-C-G कुछ भी बना लो, यह माल लो 5 डैश है, इसका 5 डैश इदर से बना के देखो, C-G-A-A-T-A-C, G-T-A-T-T-C-G, C-G-A-A-T-A-C, यह तो सेम नहीं है, 5-2 इदर पढ़ो, 5-2-3 इदर पढ़ो, नहीं है न, सेम, तो यह पैलिंड्रोम नहीं है, यह पैलिंड्रोम है, G-A-A, इदर भी G-A-A, T-T-C, जब भी आप 5-2-3 पढ़ोगे, सेम आएगा, This is the recognition site for E-COR-1, समझ में आया, पैलिंड्रोम क्या होता है, और recognition site कैसी दिखती है, ठीक है, अगली बात, माम, जब इसको restriction enzyme काटने आए, E-COR-1 काटने आए, तो क्या वो सिर्फ एक strand को काटेगा, या वो दोनो strands को काटेगा, restriction endonucleus हमेशा DNA के दोनो strands को काटता है, कभी भी एक strand को नहीं काट, दोनों को काटेगा, लिख ली जए copy में, pause करके वीडियो को, अगली बात, माम, क्या वो center से काटेगा, या वो कहीं side से काटेगा, बेटा, वो restriction endonucleus पर depend करता है, कुछ restriction endonucleus center से काटते हैं, और कुछ restriction endonucleus side से काटते हैं, जो center से काटते हैं, वो हमारे काम के नहीं होते, क्यों नहीं होते हैं, वो भी मैं बताऊंगे, जो side से काटते हैं, वो हमारे काम के होते हैं, क्यों होते हैं, वो भी मैं बताऊंगे, इसकी बात करते हैं, e को और 1 हमारे बहुत काम का है, तो obviously वो side से तो, इधर भी वह G और A के बीच से काटेगा। यहाँ पर स RNA C के बीच में से काट देगा।, यहाँपे नहीं। 523 जाओगे तो, जिए भी 53 जाओगे तो, यह बी फाइब जी जाओगे तो, यह भी 53 जाओगे तो गळी A से काटेगा। आपने यहां से नहीं काट देना, यह गलत हो जाएगी बात, यह मैं हटाई देती हूं ताकि आपके दिमाग में भी ना ऐसी बात, बिल्कुल उसके नीचे से नहीं काटेगा, वो जो दो लेटर के बीच में यहां काट रहा है, वही दो लेटर के बीच में नीचे वाले में भ क्यूं काटना होता है, चलो, मैं E-Core 1 के example से ही आपको यह चीज़ सिखाती हूँ, आजो, मालो, यह आपका Gen of Interest है, चीक है, तो obviously अगर मुझे E-Core 1 से इसको काटना है, तो मैंने क्यूं डिसाइड किया E-Core 1 से इसको काटने के लिए, क्योंकि यहाँ पर recognition site है E-Core 1 की, recognition site क्या है, G-A-A-T-T-C, यह 5-dash-end, G-A-A-T-T-C, same here, G-A-A-T-T-C, यह 3-dash-end, यह G-A-A-T-T-C, let me cut it, मैं इसके ओपर E-Core 1 डाल देती हूं, E-Core 1 हाजिर हो, kabul है, तो यह क्या काटेगा, यह काटेगा, यह काटेगा, यहां से, यह काटके अलग कर देगा यह पीस काठ के लग कर देगा, तो जब यह तो 唯ह कुछ ऐसा दिखेगा, अजब वो यहां पे काठेगा और जा भौ यहां पर जहाँ पर काठेगा, तो यहां से यह तो यहां पर घ्र रह गया सिर्फ kण गया G और A के बीच में कड़ गया, यहाँ पर G था, G और A के बीच में कड़ गया, तो यहाँ पर इस तरीके से रहेगा, समझ में आया, अब आप देख सकते हो, यह तो इसका तो पेर है, यह अनपेर्ड हो गए है, सिमिलर्ली इसका पेर है, यह अनपेर्ड हो गए, इन सब का आपस में पेर है, जो जीन ओफ़ इंटरस्ट है, यह जीन ओफ इंटरस्ट है बीच में, समझ में आया, समझ में आया, इसको आप पॉस करके वापस जा के भी देख सकते हो, अगर आपको नहीं समझ बीच है, A, A, T, T, C था और यहां पर G था ठीक है, रेकोगनिशन साइट E को और 1 को मिली E को और 1 ने G और E के बीच में दांत गडा दिये तो G और A के बीच में यहां पर गडा दिये तो जब भी G और A के बीच में दांत गडाएगा यहां पर गड़ा दिये और यहां पर गड़ा दिये जब भी जैसे यह G separate हो जाएगा है यह AATC इदर लगा होगा रहे गया अब इदर दात गड़ाए तो यह पूरा का पूरा ही खट जाएगा जो इसके पास होगा G of interest के पास वो चप कर रहे जाएगा बाकिपोर्शन निकल क से कटके अलग हो गया. तो मेरे पास यही तो पीस बचना चाहिए. यही तो पीस बचना चाहिए. ऐसा दिखेगा. ऐसा दिखेगा. ठीक है है? यह जो unpaired bases है, यह हमारे बहुत कामाने वाले है. ठीक है? इन unpaired bases को हम एक नाम देते हैं. हम इने कहते हैं sticky ends हम इने sticky ends क्यों कहते हैं क्योंकि ये तड़प रहे हैं बेटा अपने partner के लिए इनको चाहिए मुझे hydrogen bond अकेला रहता नहीं ना hydrogenous base उसको कोई ना कोई partner चाहिए ही है ये basically तड़प रहे है partner के लिए तो ये किसी से भी इनको अपना complimentary मिलते ही चिपकने के लिए रेडी हो जाते हैं मतलब TTA है ना तो इसको जैसे ही AATT मिल जाएगा ना ये कहेगा मैं चिपक जाओंगा भाई मैंनी मैंनी रह सकता तुम्हारे भीना समझ रहो ये तडप रहे ये चिपकने के लिए तडप रहे इसलिए इनको sticky ends कहते हैं बहुत easily चिपक जाते हैं sticky वही चीज़े हैं जो easily चिपक जाते हैं sticky notes easily चिपक जाते हैं glue is sticky क्योंकि easily चिपक जाते हैं तो वैसे sticky ends है अगर e-core-one इधर मेरी बात सुनो यहाँ डाई काटता माल लो तो क्या sticky ends बनते हैं इसका ये partner है इसका ये partner ये partner इसका ये partner ये partner ये partner ये partner ये partner ये partner ये तो अगर बेत से काट देता तो sticky ends नहीं बनते लो जो ऐसे restriction enzyme जो acompan है उनकी हला कि उनका site इलिज़ग होगा recognition site अलग होएग ली ठीक है For example, इधर आओ मेरी बात सुनो, For example, मानलो मेरे पास ये है GGG CCC, GGG CCC, पैलिंडरों में ये, इधर से भी GGCCC, इधर से भी GGCC, मानलो किसी enzyme ने यहां से काट दिया, तो इसके क्या ends बनेंगे, इसके तो ये ends बनेंगे, GGG CCC, CCC, GGG, तो बीच से काटता है अगर कोई restriction enzyme, तो कोई अनपेड बेस नहीं रहता, अगर अनपेड बेस नहीं रहता, तो इसको blunt end बोलते हैं, blunt end या flush end, blunt end या flush end है, ऐसे restriction enzyme जो blunt ends बनाते हैं, उनको हम नहीं use करते हैं, RDT technology में, such restriction enzymes which produce blunt ends, are not used in recombinant DNA technology, क्यों, sticky ends easily चिपक जाते हैं वेक्टर से जाके, blunt ends चिपकते नहीं इसना easily, क्योंकि unpaired bases नहीं है, समझ रहो, sticky ends कैसे चिपक जाते हैं, मैं तुम लोगों को दिखाते हूं, blunt end तो तुम देख रहो हो, कोई stickiness है नहीं या पर, नीट 2016 में एक बर question आया था, which of the following restriction enzyme produces blunt ends, which enzyme, restriction enzyme of course, restriction enzyme की बात हो रही है, produces blunt ends, अब ऐसा तो भाई, कुछ नहीं दिया हो, NCRT में, जो enzyme answer था, वो enzyme ही NCRT में नहीं था, तुम blunt और sticky की तो दूर की बात है, सिर्फ एक enzyme दिया हो, NCRT में, E-Core 1 और वो sticky ends बनाता है, और उसका recognition site आपको याद करना है, कहां से काटता है, सब याद करना है, और कोई enzyme नहीं दिया हुआ था, जिसका हमने restriction, जिसकी recognition site लेन करना हो, या वो blunt बनाता है, और sticky बनाता है, कुछ नहीं देता, टोटली out of syllabus, बक्वास question, मतलब मैं निंदा करना चाहूंगी, जिनोंने वो paper बनाया, क्या सोच के आपने paper बनाया है, कि वो बच्चा जिसके पा V या 5, I don't know what was that, that was 5, ECOR 5, ठेक है, जैसे ECOR 1 हमारा चो है, हम यूज करते है, ECOR 5 था उसका अंसर, ECOR 5 है भी नहीं, पूरे NCRT में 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 नहीं, समाच रो, that was totally out of syllabus, बस यह एक enzyme learn कर लो, क्योंकि यह पहले आ चुका है, गलत तरीके से आ चुका है, अब इसके आने की sequence नहीं, it is just an example, it is not the recognition sequence of, recognition sequence of ECOR 5, it is just an example, बस blunt end दिखता है ऐसा है, मैं यह कह रहे हूं, ठेक है, So, वापस अब, sticky end बनाने के फादे क्या होते है, हम यह बात करते हैं, क्यों हम सिर्फ ऐसे restriction enzymes को use करते हैं, जो sticky ends बनाते हैं, और क्यों हम same restriction enzyme से काटते हैं, gene of interest को और vector को, अब मैं दिखाते हूं, अब मालो, यह मेरा vector है, अब दिखो, कितने प्यार से तुम्हें यहापर सम वापस अजया को प्यार समय बाता है, यहां से कट मारेगा और यहां से कट मारेगा, अगर यहां से कट मारेगा तो अब तुम समझ सकते हो कि कैसे open हुआ है, यह कुछ ऐसा open हुआ होगा, ऐसा कुछ उपन होगा, G दर रहे गया A, A, T, T, C दर चला गया है न, यहां से कट लगा तो अब यह यहां से उपन हो गया G दर रहे गया, यह अन्पेड रहे गया T, T, A, A अन्पेड रहे गया ठीक है, यहां पर क्या रहे गया G यहाँ पे C आपे रहे गया, TTAA अनपेड रहे गया, अनपेड रहे गया, ऐसे खुल गया यह, अब देखो, मैं तुम्हें क्यों कह रही थी, कि इसको इसमें डालना असान नहीं है, दस बार करूगे तब जाके कहीं एक बार जीन ओफ इंटरस्ट वेक्टर में आ पाएगा, आपास हो रहे थी, क्योंकि देखो, यह स्टिके एंड्स हैं, TTA और एए, TTA, यह आपस चिपकने के लिए खुद ही रैडि है, अपे भी स्टिके एंड्स बने है और ये आपस में चिपकने के लिए रेड़ी है क्योंकि A, A, Complementary है TT से और ये वाला A, A, Complementary है इधा वाले TT से तो ये Sticky Hands कई बार खुद ही बंद हो जाते हैं खुद बंद होके इसमें वापस इसमें convert हो जाते हैं तो भाई ऐसे अगर ये बंद हो गया वापस ऐसे बार खुलने के बाएद अकर वापस खुद ही बंद हो गया तो हमारा gene of interest लिया ही नहीं? ठीक है? कुछ जो chance की बात है कि जो खुला और ये इसमें आके fit हो गया. ठीक है? जो fit हो गया, उसको fit होने में sticky ends बहुत help करेंगे. कैसे help करेंगे? इदर देखो तुम अब. ये मेरा gene of interest है. ये मेरा gene of interest है. ठीक है? है न? ये proper मेरा gene of interest है. और अच्छा बन सकता है. ये मेरा gene of interest है. ठीक है? इसके sticky ends, देखो यहाँ पर चिपकने में कैसे help करेंगे? ये रिस्ट्रिक्षन एंजाइम से काटा हुआ, ये रिस्ट्रिक्षन एंजाइम से काटा हुआ, gene of interest और vector पे sticky ends complementary बनते हैं. दुबारा सुनो मैंने क्या बोला? क्यों मैं same restriction enzyme से काट रही हूँ, gene of interest और vector को? क्योंकि अगर मैं same enzyme से काटूंगी, gene of interest और vector को, तो sticky ends इसके और इसके complementary बनेंगे, easily चिपकने में help करेंगे, कैसे देखो, यहां sticky end क्या है? A, A, T, T, ठीक है? A, A, T, T, ठीक है? यहां C और G तो पहले से complementary हैं इसका sticky end बिलकुल complementary हो गया इसके, तो ये साथ जुणने में बहुत अराम से करेगा, बहुत easily मान जाएगा, similarly इस साइड का देखो आपका यहां पे क्या है? G है यहां पे, यहां पे C है, यह तो complementary है, पर इसका T, T, A, A तो ऐसे ही घूम रहे है? छड़ा घूम रहे है T, T, A, A, कहा रहा है प्लीज शादी करा दो किसी से? और इससे शादी करने के लिए रेडी है, उपर वाले क्योंकि यह complementary है, समझ रहे हो? दुबारा सुनेंगे, एक ही restriction endonuclease से gene of interest और vector को क्यों काटा जाता है? क्योंकि जब एक ही restriction endonuclease से काटा जाता है, तो इसके sticky ends और gene of interest के sticky ends complementary होते हैं। gene of interest का sticky end AATT है, जो यहाँ पर sticky है, अब unpaired है, वो इसके complementary है, जो TTA इसका sticky यहाँ पर बना हुआ है, जो इधर इसका sticky है, TTA यह वाला है, यह इसके complementary जो AATT इसका sticky है, vector का sticky है, समझ रहे हो? तो जल्दी प्यार से बैढ जाता है यह जाके, क्यों बैढ जाता है? क्यों क्यों से यार, अपना साथ ही मिला है मुझे वापस, और यह जाके इससे पहले ही hydrogen bond बना के बैढ जाते हैं, आराम से, क्याते हैं, हाँ, अब जैन मिला, So, basically इसके vector में लगने के chances बढ़ जाते हैं, अगर same restriction endonuclease से आप काटेंगे gene of interest को और vector को, अगर आप अलग-अलग restriction endonuclease से काटेंगे, इसको अलग और इसको अलग, तो यह इसका जो sticky end बनेगा, और जो इसके sticky end बनेगे, वो complimentary नहीं होंगे, तो वो चिपकेंगे नहीं पर सुहागा, एक चीज की कमी है, यहाँ पर थोड़ा गम डाल दो तो, यहाँ थोड़ा गम डाल दो, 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 ताकि यहाँ पर ऐसे, यह फॉस्फोर डायस्टर बॉंड बन जाए बस यह of interest के जो side में unpaired sticky basis पड़े हुँ है, वो complementary, वो खुदी चिपक जाएंगे, hydrogen bonds नहीं आपको बनाने पड़ते हैं, आपको सिर फॉस्फोर डास्टर bond बनना पड़ता है, I hope, एक question आपका clear है कि why, because they produce complementary sticky ends, तो ऐसे आपके चुक करके चिपक जाते हैं, then, can we read the NCRT for this, naming of restriction enzyme you have done, okay, tools of recombinant DNA technology, tools क्या है, कि हमें RDT के लिए क्या कहेंचे है, tools में यह आते है, restriction enzyme is a tool, ठेक है, then DNA ligase is a tool, then even vectors are tool, ठेक है, host cells are tools, ठेक है, यह ही तो help करते हैं, RDT में, now, we know that from the foregoing discussion that genetic engineering or recombinant DNA technology can be accomplished, only we have key tools, क्या-क्या tools है, यह भी question आ सकता है कि which of the following is not a tool for recombinant DNA technology, restriction enzyme, polymerase enzyme, ligase enzyme, vectors, host organisms, यह सब tool हैं, तो आपको एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच tools DNA-NCRT में, learn करलो इनको, मैं को एक कोस्टिन डाल दूंगे कि which of the following is not a tool for RDT, restriction enzymes, in 1963, two enzymes responsible for restricting the growth of bacteriophage in E. coli were isolated, 1963 में इनको इसोलेट किया गया, वो एक system का पात थे, restriction modification system not given in NCRT, one of these added methyl groups to DNA, concept, DNA of bacteria, while other cut the DNA, किसका, viral DNA the latter was called restriction endonuclease, जो cut कर रहा है the first restriction endonuclease, HIND2, whose functioning dependent on specific DNA nucleoid sequence was isolated and characterized 5 years later it was found that HIND2 always cut DNA molecules at particular point by recognizing a specific sequence of 6 base pairs, यह आपका homework है HIND2 का recognition sequence आप लिखेंगे, और यह आ सकता है NEET में क्यूकि वो mention कर रहा है कि HIND2 का specific base pair का recognition sequence है, अब 6 base pairs है, 6 उपर, 6 नीचे तो, मतलब 6 bases उपर, 6 bases नीचे, तभी base pair है, pair मतलब 2 का group तो, यह क्या है, यह मैं चाहती हूँ, आप comment section में खुद लिखें, खुद लिखें, खुद लिखें, लर्न करें और लर्न करने का technique भी लिखोगे, आपने कैसे लर्न करें, अगर आपके पास कोई technique है यह मैं बता रहे हूँ, question आ सकता है This specific base sequence is known as the recognition sequence for Hint 2, beside Hint 2, today we have known, we know more than 9 so restriction enzymes that have been isolated from 230 strains of bacteria एक क्योंकि bacterial strains से एक से जादा भी isolated हो सकता है, यह भी question आ सकता है, कितने हो चुके हैं, कितने strain of bacteria से ठेक है, the convention of naming this enzyme is the first letter of the name comes from genus, and second two letters, जैसे ECOR में CO, जो है, second two letters come from species, जैक है, from prokreatic cell from which they are isolated, जैसे कि ECOR 1 की अगर बात करें, comes from Estudia Coli, RY13, ठेक है, तो RY इसका strain है, जैक है, of course not rough strain, rough, तो मैं आपको एक्जाम्पल देरती कि rough strain होता है, smooth strain होता है, जैसे इसका RY strain है in ECOR 1, the letter R is derived from the name of the strain, strain क्या है इसका, RY, Roman numbers following the names indicate the order in which the enzymes were isolated from the strain of bacteria, naming आपको पता चल गिया, now, restriction enzymes belongs to a larger class of enzymes called nucleases, these are two, there are two nucleases, exonucleases and endonucleases, exonucleases remove nucleotides from the end of DNA, whereas endonucleases make cut at the specific positions, each restriction endonuclease functions by inspecting the length of a DNA sequence, वो ऐसे जाता है, यह भी आजाता है, true false में, true or false, each recognition, वो जो है, restriction enzyme, inspects the length and then, line to line learn करना है, line to line, इसमें line to line question आगे हो है, inspecting the length of a DNA sequence, once it finds its specific recognition sequence, it will bind to DNA and cut each of the two strands, दोनो strands को काटता है, अब दबल हलिक्स at specific points in their sugar phosphate backbone, कभी भी hydrogen bonds को नी तोडता है, sugar phosphate को, phosphodiester bond को तोडता है, इच restriction endonuclease recognizes a specific palindrome nucleotide sequence, do you know what palindromes are, these are groups of letters, that form the same word, when read both forward and backward, जैसे की मले आल, as against a word palindrome, where the same word is read in both directions, the palindrome in DNA, is a sequence of base pairs, that read same on both strands, when the orientation, is kept the same, orientation same रखने पड़ेगे, reading की, 5 to 3 read करें, तो नीचे वलो भी 5 to 3 read करोगे, orientation यहला कर दनी की, 5 to 3 पढ़ोगे, 3 to 5 पढ़ोगे, ऐसा नी करना, for example, the following sequence, reads the same on two strands, in 5 to 3 direction, यह orientation same रखने आपने, this is also true, if we read in 3 to 5 direction, अगर इदर 5 to 3 पढ़ रहे हो, तो इदर भी 5 to 3 पढ़ो, अगर इदर 3 to 5 पढ़ रहे हो, तो इदर भी 3 to 5 पढ़ लो, कोई बात नी, 3 to 5 पढ़ो, लेकिन सेम रखो फिर नीचे वाले strand के लिए भी, GAATTC, E-COR1 का है, restriction enzymes cut the strand of DNA a little away from center of palindrome sites, अब देखो, ध्यान से जुनाँ, NCRT क्लेम कर रहे है कि restriction enzymes हमेशा पैलेंड्रोम सीक्वेंस के थोड़ा side पे काटता है, बीच मनी काटता, that means वो sticky ends बनाता है, अब अगर कोई बच्चा ध्यान से NCRT पढ़के ना आ जाए और कोई यह ना देखे कि यह sentence NCRT में लिखा है, तो वो NEET में statement को wrong भी कर सकता है, कि भी, यह सभी restriction enzymes तो नहीं side से काटते हैं, कुछ restriction enzymes तो बीच से भी काटते हैं, बलंटेंड्स बनाने के लिए, और यह सच भी है, बलंटेंड्स बनाने के लिए कुछ restriction enzymes काटते हैं, और यह NEET में question भी आ चुका है, कि which of the following restriction enzyme produced blunt ends, however it was out of syllabus, लेकिन यह question मैंने किसी S-series में देखा हुआ है, यह मैंने शाए नीट में देखा हुआ है, कि, restriction enzymes cut the strand of DNA a little away from the center of palandromic sites, तो मेरे दिमाग में यह चीज़ आई, इसको true करो या false करो, क्योंकि हमेशा तो नहीं side में काटते हैं, कभी तो बीच में भी काटते हैं, बट क्योंकि यह NCRT में लाइन दी हुई है, और इसको contradictory कोई भी लाइन नहीं दी हुई है, this leaves the single stranded portions at the end, इसको sticky ends बोलते हैं, there are overhanging stretches called sticky ends on each strand, they are named so because they form hydrogen bonds with their complementary cut counterparts, their stickiness of the end facilitates the action of enzyme DNA liguses, DNA liguses का काम असान कर देते हैं basically sticky ends, क्योंकि यह जाकर चिपक जाते हैं, बस पर DNA liguses को चिपकान है, एक है, restriction endonucleases are used in genetic engineering to form recombinant molecules of DNA which are composed of DNA from different sources or genomes, when cut by same restriction enzyme, the resultant DNA fragments have same kind of sticky ends, vector or gene of interest को जब से काट होगे, तो same kind of sticky ends बनेंगे, and these can be joined together using DNA liguses, sticky ends बहुत प्यार से चिपक जाते हैं, इत्वर सा DNA liguses डालने से, you may have realized that normally, unless one cuts the vector and the source with same restriction enzyme, the recombinant vector molecule cannot be created, same से नहीं काट होगे, तो नहीं जुड़ेगा भाई या, gene of interest vector, very common vector नहीं बन पाएगा तुमारा, तेक है, अब इसके थोड़े diagram देख लो, यह diagram यह बताने के लिए है, कि कैसे vector DNA और जो gene of interest है, same restriction enzyme पे काटने से, कैसे प्रॉपर जुड़ जाएंगे, मैंने आपको दोनों साइड पे दिखाया है, इस साइड पे दिखाया है, और मैंने आपको इस साइड पे भी बना के दिखाया है, दोनों साइड पे दिखाया है, और मैंने वेक्टर की भी दोनों साइड दिखाई है, यह ना, लेकिन यहाँ पर यह एक ही side दिखा रहे हैं, तो आप एक ही side से भी बहुत प्यार से समझ सकते हो, यह vector का recognition site है, यह फॉर इन ये का recognition site है, यहाँ से g और a से कटा, तो g बच गया, c, t, t, a, a, bच गया, यहाँ पर कटा, तो g भग गया, a, a, t, t, c, इसके साथ बच ग अब ये और ये complementary हैं, तो ये easily चे पक जाते हैं, ये ही मैंने आपको बताया था, बस मैंने दोनों साइट से दिखा दिया था, ये एक साइट से दिखा रहे हैं, ये बल्कि एजी है, जो मैंने बताया है, वो तो आपको और अच्छी अंडरस्टेंडिंग देगा, देगा, दे आपको और ये पूरी उसको एक बड़ समझा रहे हैं, जो हम पढ़ चुके है, पॉरें डियन ने है, वेक्टर डियन ने है, सेम रिस्टिक्शन एंजाइम कटिंग बोथ फॉरें डियन एंड वेक्टर डियन ने, इससे आपका जीन ओफ इंटरस्ट यहां पर बन गया, और फिर ये आपके होस्ट में चला गया, होस्ट आपका मालो यहां पर इकुलाई लिया हुआ है, इसको बहर से गर आप कोई फॉरें डियन ने अंधर ले रहे हो, अपने सेल के अंधर ले तो इस प्रासस को ट्रांसफर्मेशन कहते है, ट्रांसफर्मेशन हो गया, फिर यहां वो प्रोजनी में भी चला गया, वोई चीज़ा जो हम पढ़ रहे हैं, आईए कोशन करते हैं, आपके पूरे चाप्टर में सिर्फ एक टॉपिक अब रहा गया है, जिसमें आपको थोड़ा दिमाग खर्च करने के जुरूँ तो आपको अब सब कुछ आता है, सिर्फ वेक्टर में और वेक्टर में भी जो सिलेक्टिबल मार्कर वाला पॉर्चन है, उसमें थोड़ा सा दिमाग खर्च होता है, आपको सब आता है, you are going to be master of this chapter, like every other chapter that you have read from me, तक है, इतना enthusiasm और इतना अच्छा मैं बहुत time-bad feel कर रहा हूं पढ़ाने में, जब मैंने अपने channel पर पढ़ाना शुरू किया है, तो इतना मुझे fresh feel हो रहा है, इतना creative feel हो रहा है, and I hope वो creativity आप तक भी पहुँच रहा है, and very clearly you are able to understand everything that I am teaching. Now, नी 2022 का question है, in the following palindrome-based sequence of DNA, which one can be cut easily by particular restriction enzyme? Now, आपको समें palindrome देखना है कौन सा है, ठीक है? अब मैं इसमें सीधा सा answer निकाल सकती हूँ, यहां से भी, क्योंकि मुझे एक और वन का site नजर आ रहा है, ठीक है? आप देखो, कोई भी और palindrome नहीं है, यह 5 GA है, तो यह AG है, तो पलिंड्रोम ही नहीं है, यह CT है, तो यह AC है, पलिंड्रोम ही नहीं है, 5-3 रीड करना है ना मुझे? यह GT है, तो यह GA है, पलिंड्रोम ही नहीं है, सर्फ एक ही पलिंड्रोम सीक्वेंस है, यह 5-3 रीड करूँ, तो G A A T T, इदर भी G A A T T C, मेरे को palindrome चाहिए, बेसिकलिए, वोई कट हो सकता, restriction enzyme स तो 2022 का question है, बहुत सारे question restriction enzymes से आते हैं, बहुत सारे questions आते है, तो दो statement है, आपको चूज करना है, कौन सा correct और सा कौन सा नहीं correct है, restriction endonuclease recognized specific sequence to cut the DNA, known as palindromic nucleotide sequence, नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा, मेरको लगता है, हमने typing में एक आधा an on, कुछ cut, साम रहा गया, अबर these statements है, restriction end endonuclease recognized specific sequences to cut DNA, and these sequences are known as palindromic sequences, ठीक, restriction endonuclease cut the DNA strand little away from the center, यह रहा, यह रहा, वो question जो मैं कहा रही थी, जो मैं पढ़के वोई थी, क्यों कि मैं 2000 का paper, paper, उसमें hall में जाके दिया हूँ है, so, जो confusion बच्चा feel कर सकता है, वही confusion मैंने भी feel किया है, वहां पर जाके, इसे लिए ही मैं paper देती हूँ, ताकि मुझे वो चीजे feel हो सकें, ताकि मैं उनका solution कर सकूँ फिर, restriction endonuclease cut the DNA strand a little away from the center of the brain, यह भी ठीक है, यह भी ठीक है, तो both 1 and 2 statements are correct, मैं को इसकी English में थोड़ी problem लग रही है, but मुझे लग रहा है, सही है यह, मैं इसमें कोई गलत होने वाली चीज है ही न हम, now, 2021, a specific recognition sequence identified by endonucleases to make cuts at specific position within the DNA is called, calendrome nucleotide sequence, Oka Zaki sequence, बिलकुल अलग चीज है, बिलकुल अलग चीज है, बिलकुल अलग चीज है, 2020, so, 2022 में भी question आया है, restriction enzyme पे 23 में नी आया, 21 में भी आया है, और 20 में भी आया है, identify wrong, statement, हमेशा ऐसे mark करना, आपने wrong और right को, with regard to this, each restriction enzyme functions by inspecting the length of a DNA sequence, दे को simple sentence आपको बोल रहा, wrong या right पोचो, यह अपने NCRT ध्यान से पढ़ी है, तो आपको पता है कि उसमें लिखा है कि each DNA restriction enzyme goes, inspects the sequence of DNA, they cut the strand at palindromic site, they are useful in आया, they can, sticky hands can be joined by using DNA, लाग या, wrong statement किया इसमें, पहला तो सही है, यह NCRT के line है, यह cut the strand of DNA by palindromic sites, at palindromic sites, सही है, they are useful in genetic, sticky hands can be joined by using DNA like this, this is not a very good question, answer D दिया होना चाहिए, बहुत बख्वास कोश्यन है, answer D दिया हुआ है, क्यों, क्योंकि sticky hands बो कह रहे है कि easily by hydrogen bond से अपने आप जोड़ जाते है, उनको DNA like this की जरूत नहीं हो, तो backbone जोड़ती है, but I think NCRT में दिया हुआ statement, let's check, here, sticky hands can be joined together using DNA like this, एक भी statement गलत नहीं है, it's not a good question, ऐसा कभी-गभी हो जाता है, हर दो-तिन साल में कुछ ऐसे questions हो जाता है, जिन में की बहुत confusion होता है, फिर जनरली वो उसमें grace मिलता है, ऐसा कुछ मुझे पता नहीं, इस question में grace मिला था या नहीं पर मिलना चाहिए, यह भी सही है, यह भी सही है, यह गलत नहीं है, तो answers का D दिया हो है, but मुझे तो इसमें कोई problem नहीं लग रही, sticky hands can be joined by using DNA like this, ठीक है, बिल्कुल, they are useful in genetic engineering, बिल्कुल ठीक है, they cut the strand of DNA like this, बिल्कुल सही है, आपको 180 questions सही बनाने है, अब तो 200 बनाने है, आपको सही है, गलत कैसे हो सकते हैं, इतने जादा checks से वो questions निकल रहे हैं, कहीं कहीं बार वो edit हो रहे हैं questions, कहीं कहीं बार वो, कहीं level से check हो के वो questions जा रहे है, how can a question be formed wrong, I don't know, अब एक teacher अगर कुछ गलत लिग जाता है, वो समझ में आ सकता है, क्योंकि वो teacher एक इंसान है, वो पड़ा रहा है, उसी का कोई अपने भई, एक human mind से गलती हो सकती है, आप से भी हो सकती है, मुझ से भी हो सकती है, किसे से भी हो सकती है, अगर आपके पास पूरी एक team है यह चीज करने के लिए, और वो repeatedly आपको सिर्फ वो 200 questions चेक करके देने हैं, उसमें गलती नहीं होनी चीए, यह उनका future depend करता है, बच्चों का future depend करता है स्चीज पर, चूस दे करेक्ट पर फॉलविंग, लाइगेज, जाइन, पॉलिमेरेज, ब्रेक नहीं, नया DNA strand बनाता है, ब्रेक तो नुकलिएज करता है, सप्रेट दे तो स्ट्रांट गें नुकलिएज, नुकलियस तो cut करता है, separate करने के लिए denaturation होता है, और कुछ enzymes भी होते हैं, जो आप बाद में पढ़ोगे exonucleism specific position, नहीं, they don't make cut at specific positions, they just remove from the end, specific positions में endonuclease काटता है, so सही कौन सा हो गया, ए 20 the specific palindromic sequence which is recognized by E-Core 1 is E-Core 1 G-A-A-T-T-C G-A-A-T-T-C, यह ओना चिए, यह गलत हो गया, G-G C-T-T, E-G गलत हो गया Ness identify the incorrect statement regarding restriction endonuclease, ठीक है, the enzyme recognizes the specific palindromics nucleotide sequence in the DNA, enzymes cut DNA at identify position within the DNA the enzyme binds the DNA at specific sites and cuts only one of the two strands, नहीं, दोनों strands काटता है enzyme cuts the sugar phosphate backbone दोनों strand काटता है foreign DNA and plasmid cut by the same restriction endonuclease can be joined to form a recombinant plasmid using lycase which of the following restriction endon, देखो, यह रहा था out of syllabus गलत बात है, out of syllabus देने का क्या मतलब है, blunt ends sequence ना तो इसका दिया हूँ, NCRT में sequence ना इसका दिया हूँ, यह तो NCRT में है भी नहीं Salvan तो आप फिर भी PBR322 में पढ़ते हो HIN3 फिर भी PBR322 में पढ़ते हो, यह तो है नहीं कहीं पे जो तोनोंग enzymes हैं, नहीं दे सकते हैं यह आप ऐसा कुश्चन 12, which of the following represents देखो Palandrome, Palandrome पे कितने questions हैं GAATTC जी, यह repeat question है अभी, I think अठारावनिस में भी same question है है, ना? तही किया है, मैने mark GAATTC मार किया है, ना? सही है, 11 Given below is a sample of portion of DNA strand giving the base sequence on opposite What is so special shown in it? Palandrome है यह Start पोड़नी है, Delay यह थे, इसके तो मैंने सिर्फ अभी आपको 2011 तक रहे हैं आप देख सकते हैं यह और भी होट सारे questions हैं यह सारे questions आपको मैं अलग से, यह तो एक तो questions होगे आपके, जो के बीच में है, notes के बीच से हम यह question हटा देते होते हैं, क्योंकि ताकि आपको specific notes ही मिल सके, ताकि आपको notes डाउनलूड करने हो, कुछ भी करना हो, print-out निकालने हो questions का pdf हम आपको अलग से देते हैं, जितना भी pyq तो और chapter का pyq plus उसका answer की हम प्रॉपर्ली आपको अलग से अपने telegram पे देते है, telegram आपको join Ritu Rathawal official पे करना है ताकि आपको सारा supporting material मिल सके, सिर्फ एक chapter की understanding काफी नहीं है, आपको questions प्राक्टिस करने है, आपको tests देने है, आपको notes चाहिए, you need everything to prepare एक 300 से उपर लाने वाला बच्चा ऐसे नहीं 300 से उपर लाता, everything has to be provided to that child ठीक है? next topic is cloning vectors next topic जो हम लोग पढ़ेंगे वो है cloning vectors का अब cloning vector का मतलब vector यह basically, जो भी vector आप use कर सकते हो, gene transfer करने के लिए अपने host cell में वो vector है, उसी को आपने cloning vector बोल दिया क्योंकि आप वो gene cloning के लिए भी use कर सकते हो now, हमें याद रखना है कि किस चीज में gene transfer करने के लिए कौन सा vector यूज करना है, इसको हमने याद कर लेना अच्छी तरीके से गांट पांदले इसको हमने, जैसे कि अगर आपको bacteria में आपको bacteria में अपना gene transfer करना है तो मैंने पहला बता है कि plasmid कर सकते हो तो आप bacteria phage को भी use कर सकते हो, अब अजीब बात है bacteria phage को आप कैसे use करोगे आपको bacteria phage को आप कैसे use करोगे यह एक virus है जो की इस bacteria पर attack करना चाता है ठीक है और यह है इसका genetic material तो basically virus क्या करेगा अपना genetic material इसमें डाल देगा bacteria के अंदर डाल देगा और कोशिश करेगा कि bacteria के genetic material से अपना genetic material जो है वो यह जोड ले यहाँ पर यह ऐसे attach कर दे और धिरे धिरे यह bacteria को ही मार देगा यह मैं तुम लोग को बता चुकी हूँ पहली कि bacteria की death का कारण बनेगा अगर मैं इसके genetic material से वो sequence हटा दूँ जो bacteria की death का कारण बनता है जो bacteria को तोड़ने पर मजबूर करता है virus को मानलो वो यह sequence है जिससे की actually मैं यह bacteria के लिए pathogenic है यह blue वाला sequence है यह खराब sequence है जिससे की bacteria की death होती है इसकी वज़े से यह bacteria को तोड़ देता है इसको मैं तोड़ देती हूँ काट देती हूँ हटा देती हूँ blue वाले को यह virus का generating material बचा बीच में से मैंने blue हटा दिया और मैं अपना gene of interest इसमें fit कर देती हूँ gene of interest मैं इसमें fit कर देती हूँ gene of interest मैं इसमें fit कर देती हूँ अब बताओ क्या होगा अब पहले की तरह देखो कुत्ते की पूँच अगर नली मेर भी रखोगे न 13 साल तो भी उसकी पूँच सीधी नहीं होती ठेक है इसका कहने का मतलब है कि चीजें अपनी आदत नहीं छोड़ती है तो वाइरस की आदत नहीं जाएगी अपना genetic material इधर transfer करने में वो फिर भी transfer करेगा ठेक है लेकिन अब वो खतरनाक sequence जो bacteria को मार देता है वो हमने हटा दिया और अपना gene of interest डाल दिया इसमें तो अब जब यह इस पर attach होगा तो हमारा gene of interest साथ में attach हो जाएगा अब इससे क्या होगा हमारे gene of interest को एक तो पहली बात तो chromosome में enroll हो गया गुस गया वो अंदर इंटिग्रेट हो गया तो अब यह अराम से अपना protein बना सकता है कोई दिक्कत नहीं है chromosome replicate होगा तो हमारा gene of interest पी replicate होगा साथ में यह bacteria की death नहीं होगी अब यूकि virus की जो tendency थी ना बैक्टीरिया को मारने वाली वो tendency of course उसके genetic makeup की वज़े से ही तो आई है ना तो वो genetic makeup ही मैंने हटा दिया वो खतरनाग gene ही मैंने remove कर दिया तो मैं यहां पर लिख सकती हूँ की gene for pathogenicity is removed from virus removed from viral genetic material gene of interest is inserted in place of it तो मतलब आपने इसको एक खतरनाग शिकारी से convert करके एक taxi बना दिया कि आप तुम कोई bacteria का शिकार ने करोगे bacteria को मारोगे नी लेकिन तुम हमारा gene जरू ट्रांसफर कर दोगे क्योंकि तुम्हारी आदत है genetic material को bacteria में transfer करने की ऐसे पैथोजन को क्या बोलते हैं disarmed vector disarmed vector बोलते है arm का मतलब यह नहीं कि इसकी बाजू निकाल दी है arm का मतलब होता है हमला करने के लिए gun है arms race लग गई है दुनिया में मतलब कि किसके पास कितने ज्यादा क्या बोलते है weapons weapons race को arms race so arms का मतलब है यहां पर दूसरे को नुकसान पहुचाने की चीज अब यह एक खतरनाक पैथोजन नहीं रहा है पर यह आपके वेक्टर का काम करते गा I hope you understand कि बेक्टिरोफाज कैसे काम करता है क्योंकि आदत नहीं जाएगी इसका genetic material अपना bacteria के लिए इसकी आदत नहीं जाएगी तो बस आपने इसका खराब जीन काट दिया जो कि बेक्टिरा के डेथ का करण बनता है आप अपना जीन डाल दिया तो आपका जीन इसली डिलिवर हो गया है आपे डिलिवरी सिस्टम बन गया बेसिकली है प्लास्मिट आपको पहले से ही पता है क्योंकि यह कर हमारे पास एक बहुत बढ़िया वेक्टर हमें मिला हुआ है इस बेक्टिरिया का नाम है अग्रो बेक्टिरियम ट्यूमिफेशियंज अग्रो बेक्टिरियम ट्यूमिफेशियंज एक बेक्टिरिया है जो बहुत खतरनाक है प्लांट्स के लिए यह एक अगड़ा पैथोजन है यह डाइकॉट प्लांट में एक बिमारी कॉज करता है जिसको हम बोलते हैं क्राउन गॉल्ड डिजीज यह भी नीट में कॉश्चन आ सकता है कि कौन से बिमारी कॉज करता है यह NCIT में भी दी हुई है तो तुम समझ सकते हो कि इस बेक्टिरिया को एसस तुमें यूज करनी सकती क्योंकि अगर मैंने प्लांट में यूज किया इसको तो यह तो प्लांट को बिमार कर देगा क्राउन गॉल्ड डिजीज कर देगा अब इसकी स्टोरी सुनो और देखो कि कैसे डिस आर्म किया जाता है दाइकोट पोस्ट के लिए इस चाप्टर के शुरू में स्किट है वो इस को लेके है इसी एक्जांपल को लेके है तो आपने मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना है बैक याग के बारे मताती हूं, इधर आज़ो एक खतरनाक बैक्टीरिया है, प्लांट पैथोजन है, इसमें क्या होता है, इसमें एक खतरनाक प्लाजमेड होता है, जिसको हम कहते हैं ट्यूमर इंडूसिंग प्लाजमेड है प्लाजमेड को हम ती, आइ, प्लाजमेड के नाम से भी प्यार से जाना जाता है ये, इसका एक स्ट्रेच ऑफ डिने है, जो कि एक्चिलि प्लांट को विमार करता है, जिसको हम कहते हैं टी डिने transfer DNA भी कहा जाता है T का मतलब transfer है यहाँ पर tumor inducing यह transfer DNA of course इसमें ORI है और सब कुछ है यह क्या करता है यह plant cell को यह plant cell है इसका nucleus है यह इसका genetic material है यह dicot plant cell है इसकी भी वही बात है कि आदत नहीं जाती कुट्टे की पूछ 13 साल भी नली में रखो तो भी सीधी नहीं होती यह dicot plant cell को देखते ही गुलाटी मारता है और अपना यह plasmid इसके अंदर घुसा देता है जो TI plasmid है और यह इसका TDNA stretch है यहाँ पर TDNA stretch है यहाँ पर अब plant cell को क्या दिक्कत आएगी इससे हैं यह क्या करता है अच्छा इस पर भी रुखता नहीं है यह अपना TDNA उखाड के ऐसे बाहर निकाल के यह TDNA बाहर निकाल के यह इसके अंदर गुसा देता है निकलेस के अंदर और अपना TDNA यहाँ पर attach कर दे यह TDNA जैसे ही attach होता है यह पूरे cell के functioning को hijack कर ले यह कहता है अब तुम मेरे गुलाम हो plant cell की ऐसे तैसे फिर गई यह plant cell को कहता है कि अब तुम एक tumor cell हो तुम unlimited growth करोगे कि tumor कैसे बनता है जब एक cell को पताने रहता कि मुझे कितने बार mitosis करना है वो continuously mitosis करता है और एक गुच्छा of cells बना देता है तो यह continuously अब mitosis कर करके ऐसे एक बहुत बड़ा गुच्छा बना देगा cells का और इन सब cells में यह खतरनाक DNA है TDNA है अब यह पूरा जो cell का ग्रूप है इसको हम बोलेंगे tumor या crown gall भी बोलते है crown gall crown gall या tumor बोल देते हैं ठीक है अब इन सारे cells से bacteria बैक्टिरिया तो इसके अंदर गुसी चुका है अपनी मर्जी की चीजे बनवाएगा ग्लूकोज चाहिए तो इनका ग्लूकोज फिर छिन के अपने पास रखलेगा यह बैक्टिरिया की factory क्तारे काम करेगा तरह काम करेगा है जो crown gall बन गया ना जो इतना सतरा बड़ा टिूमर बन गया यह बैक्टिरिया की factory की तबचिरिया की इन्जाइम चाहिए जो TNN होता है वो TNN ये बेसिकली पफले तो पूरा प्लास्मीड अद्र डालता है पिर TNN निकल के इसके जनोम के साथ लग जाता है और फिर वहां से टूमर इंड्यूस होता है और फिर बिमारी हो जाती है अब तो समझ सकत हो कि बात कहा पे जा रही है हमने ट्यूमर नी इंडिउस और हमने प्लांट को बियमार नहीं करना लेकिन हमें प्लांट में अपना कोई जीन डालना है जो हमारी मर्जी है मालो मैं इस प्लांट को गलो कराना चाहती हूं रात को एक कॉंसेप्ट था है कि क्यों न हम प्लांट को गलो करा दें ताकि रात को में स्ट्वीट लाइट की जरुट न पड़े और प्लांट ही चमकने लग जाएं मतलब साइन्टिस्ट है कुछ भी सोच सकते हैं तो क्यों न हम फायर फ्लाई का जीन जो जुगनू होता है उसका जीन प्लांट में डाल दें और फिर जुगनू की तरह चमकेगा आइड़ों नो एक्स्परिमेंट कितना सही मतलब कितना सकसेस्फूल था कितना नहीं आइड़ों मुझे यह चमकने वाला बायोलुम्निसेंस वाला जीन जो है वो प्लांट में डालना है तो मैं क्या करूंगी अफ्कॉर्स मैं इसे डिसार्म करूंगी सबसे पहले तो हाव विल आई डिसार्म इट आई विल रिमूव ये टी डिनने काट दोंगी मैं मैं क्या करूंगी मैं कहूंगी देख भई काम तो तुझे अभी भी वोही करना जो तुने पहले किया है लेकिन अब तू ये जो तिरा टी आई प्लास्मिड है उससे मैं कट मार के टी डीनने हटा दोंगी तिरा जो खतरनाग dn न है, काट दिया मैंने इसका plasmid, मतलब अफकोर्स पहले मैंने plasmid बाहर निकाला, यहीं तो मैं नहीं ही काट दूँगी न, पहले तो तुम बाहर आजो, बाहर आजो, बाहर निकाला मैंने, मैंने इसका tdn ने काट दिया, और मैंने अपना gene of interest घुशा दिया, इसके जगे, मेरा gene of interest घुश गया, ठीक है, फिर यह करने के बाद मैंने इस plasmid को वापस डाल दिया, बैक्टिरिया में वापस डाल दिया, अब बैक्टिरिया की आदत तो नहीं ही जाएगी न, अपना plasmid plant cell में ट्रांसफर करने की, तो यह अपना plasmid ट्रांसफर तो करेगा plant cell में, लेकिन अब आप समझ चुके हो कि क्या होने वाला मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रुत नहीं है, यह इसमें enter होगा, यह अपना यहां से, यह वाला portion निकाल के, अब gene of interest को निकाल के अंदर डाल देगा, और मेरा gene of interest, यहां पे attach हो जाएगा, अब मेरा gene of interest कोई भी protein बना सकता है, यहां पे attach होगा, तो मैं यह कह सकते हो, मैं इसमें निकालने की क्या ज़रुत थी, यहां पे भी तो बना सकता था, हाँ, plasmid के पास अपना origin of replication होता है, यहां पे भी हमारा gene of interest बहुत easily protein बना सकता है, लेकिन इस की आदत ही नहीं है, इसकी कमीना पंथी यही है, ti plasmid की, कि यह अपना एक piece इसने लगाना ही लगाना है उसके genome में, यह उसको help नहीं कर सकता, कि भई मैं चलो आज नहीं लगाऊंगा, इसने लगाना ही लगाना है, ठीक है, तो इसने जहां पे इसने अपना गंदा वाला TDN इसने देना था, हमने gene of interest दे दिया, तो इसने वो जाकर लगा दिया, हमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, ना भी लगाता, यहीं पे हम तो अपना protein बना लेते, यह gene cloning कर लेते, हमें क्या थे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहां पे भी करने से, लेकिन इसकी आदित ह नहीं देना है इसको अंदर, तो पहले अपना गंदा DNA देना था, TDN देना था, मैंने डिसारम कर दिया, गंदा DNA निकाल दिया, और मैंने अपना gene of interest जालगी कर दिया, समझ में आ गया, सो यह मतला हमने gene transfer के techniques इन से ही सीखिये, pathogen से ही सीखिये, वायरस से सीखिये, यह agrobacterium tum और लास्ट में, प्लांट्स वाला भी आपको क्लियर है, बैक्टीरिय वाला भी आपको क्लियर है, आपको लास्ट में याद रखना है कि अगर आपको animal host, जैसे कि human cell में अगर आपको कोई gene transfer करना है, तो जनरली आप एक वायरस की help से गरोगे, चिज़े हम रेट्रो वायरस कहते हैं, आप इसको biotechnology की जो applications है, उसमें आप सीखोगे, ठीक है, कि भाया, हम रेट्रो वायरस अच्छली जीन थेरपी में यूज़ करते हैं, जीन थेरपी क्या है, आप सीखिंगे, अभी आपको लर्न करना है कि रेट्रो वायरस अर यूज़े है, इतना याद हो गया, ब बहुत अच्छे vectors हैं, जो कि यह vector जैसे bacterial artificial chromosome है, इसमें क्या है, large piece of DNA, यह host में transfer कर सकते हैं, can be transferred to host. यह lab में बनाए गए vectors हैं, जैसे BAC है, bacteria artificial chromosome है, यह है, इसका क्या है, कि जब तक आप इसमें बहुत बड़ा एक gene of interest नहीं डालोगे, बहुत बड़ा piece of DNA नहीं डालोगे, तब तक यह transfer ही नहीं करता है, बहुत huge gene of interest ही है, transfer करता होता है, होस्ट में, तो इससे कि अगर आपको एक large piece of DNA को copy करना है, तो क्लोणिंग करनी है, किसी दूसरे cell में डालके, होस्ट cell में डालके, तो आप back use कर सकते हैं, यह आपको कोई protein बनाना है, जिसका gene बहुत ही large है, तो आप use कर सकते हो, generally gene cloning के यह use होता है, बड़े-बड़े genes की cloning के लिए, बड़े-बड़े pieces of DNA की cloning के लिए use होता है, yak is, this is bacterial artificial chromosome, and this is yeast artificial chromosome, कुछ चीजे ऐसी हैं, जो कि eukaryotic cell में ही clone हो सकती है, उनसे protein बन सकता है, तो आप क्या करते हो, उस case में yeast का use करते हैं, तो जैसे yeast cell है, इसमें अपना gene of interest कितना भी बड़ा हो, वो अटाच हो जाएगा, याप इसको डाल दो, yeast cell में, और यहाँ पे आप easily copy करवा सकते हो, तो आपको क्या याद रखना है, तो अपको फुल फॉम याद रखना है, बैक और याद याद रखना है, यह दोनों artificial chromosomes होते हैं, bacterial artificial chromosome and yeast artificial chromosome, bacterial artificial chromosome, बैक्टीरिया के अंदर बहुत बड़े pieces of DNA को clone करने के काम आता है, used to transfer and clone very large pieces of DNA in bacteria, जो एक normal plasmid है, वो छोटा सा piece, छोटा सा gene अंदर transfer कर सकता है, बैक्टीरिया के लेकिन अगर बैक्टीरिया के अंदर बहुत बड़ा आपको gene या DNA का piece डालना है, तो आप back use करोगे, इस्ट के अंदर अगर आपको बहुत बड़ा DNA का piece डालना है, तो आप yak use करोगे, ठीक है, वो ही है, same definition yak की, use to transfer or clone, transfer and clone, large piece of DNA, in eukaryotic yeast cell, question एक बार आगया था, I think out of syllabus question था है, प्रदा ने, चेक करना पड़ेगा, मिरको था किनी anxiety में, molecular basis of inheritance से, कि human gene project में कुछ vectors use किये गए थे, आप molecular basis of inheritance में पढ़ोगे, human gene project होता है, तो उसमें कौन से vectors use किये गए थे, बटा, back end yak use किये गए थे, they were used in human genome project, ये नीट का question है, I think, human genome project में कौन से vectors use किये थे, back end yak use किये, ठीक है, ये आपके NCRT में नहीं है, मैं आपको पता होने चाहिए, आप इसका screenshot भी ले सकते हैं, आपको notes मिल जाएंगे, कहां पे, telegram पे notes मिलेंगे, आपको रितु रतेवाल official पे, आपको join, सबसे पहले ये ही काम करना है, कोई भी chapter करते हो, आपको बेसिक सा पता चल गया कि क्लोनिंग वेक्टर कौन कौन से हैं, बेक्टिरिया के लिए plasmid और बेक्टिरोफाज है, plant के लिए, dicot plant के लिए, monocot plant के लिए नहीं है, क्योंकि वो dicot पे ही attack मारता है, agrobacterium tumefacians है, उसको disarm कर देंगे, बेक्टिरिया के लिए बेक्टिरोफाज को disarm कर देंगे, और रेट्रोवाइरस को भी disarm करके ही आप यूज करोगे, अनिमल सेल पे, क्योंकि रेट्रोवाइरस तो बिमारिया कॉस करता है, जो AIDS का वाइरस है, वो रेट्रोवाइरस ही तो है, रेट्रोवाइरस क्या होता है, बता हूँगी क्या होता, अचा तुम बताना मुझे, और जो भी कोमेंट करेगा न मैं उसको रेप्लाइ करोगी, यह रेट्रोवाइरस चीछ होता, पॉतन है, नीट का वाइरस ही तुम जानो, Vectors for cloning genes in plants and animals, you may be surprised to know that we have learnt the lesson of transferring genes into plants and animals from bacteria and viruses, which have known this for ages, how to deliver genes to transform eukaryotic cells and force them to do what bacteria or virus want, for example, Ectrobacterium tumefaciens, a pathogen of several dicot plants is able to deliver a piece of DNA known as T-DNA to transform normal plant cell into tumor and direct these tumor cells to produce chemicals required by the pathogen, भया यह चेक कर ले न, T-DNA का फुल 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 क्या है, transfer DNA है, I think transfer DNA ही होना ची, रुक जाप, एक बर गूगल पर चेक कर लेक्ता ही, no, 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 don't, don't, give me a moment, what does T-DNA stand for in Ti plasmid of agrobacterium tumefaciens हाँ जी ट्रांस्फर दन्न ही है ट्रांस्फर दन्न ही है ठीक है लिख दिख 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 ठीक है ArTV 220135 सब्सक्राइबर ग्रंडो का शीरस को घ्निख दिख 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 वो ये अदत तो जाएगी उसने अटैक टरना ही करना एनिमल सेल पे उनने जैसे अटैक कई अनिमल सेल पे तो वो घाठास्फ Clicking वो ट्रान्स यह इंट आशने ऑटरनींड डलेकल और पहत्द आनिमल सेल्प हां now been modified into a cloning vector yes a disarmed vector which is no more pathogenic to plants but still is able to use the mechanisms to deliver the gene of our interest into a variety of plants similarly retroviruses have also been disarmed world and are now used to deliver desirable genes into animal cells so once a gene or a dna fragment has been ligated into a suitable vector it is transferred into a bacterial plant or animal host where it multiplies vector topic two parts are one which is one which is a vector of a plant or bacteria of a vector of a human cell or animal cell of a vector of a good vector this is the characteristics of a good vector in a good cloning vector what features you need to have this part of your attention से सुनना है, यह पाट मुश्किल नी है, यह पाट लॉजिकल है, अगर आप धन्ह ध्यान थे सुनते रहे हो तो आपको समझ में आ जायेगा तो आपने of the foreign protein, recombinant protein को कैसे बनाना है, हमने commercially कैसे उसको निकालना है very very easy topic, 8th class के बच्चे का topic है 7th class के बच्चे का topic, कुछ नहीं हो समे ठीक है, थोड़ा सा focus करो, let's finish this features of a good cloning vector 3 features in NCRT में बताए है, cloning vector के पास होने चाहिए origin of replication होना चाहिए, जिसको हम ORI भी लिखते हैं प्यार से एक selectable marker होना चाहिए, जिसका meaning में आपको बताऊंगी और उसके पास cloning sites होने, cloning sites का मतलब सिर्फ क्या बोलते हैं, उनको recognition sites recognition sites of restriction endonuclease insects उनही को ही cloning site बोलते हैं, अब आप समझ सकते हो की cloning site क्यों बोलते हैं, मालो यह कोई plasmid है ठीक है, उसमें एक e-cor-1 की recognition site है, so this is the recognition site पर site for e-cor-1 Now, अब मैं इसे cloning site भी कह सकते हूँ, why am I saying कि यह cloning site है, क्यों मैं इसको cloning site कह रही हूँ, देखो, easy जब मैं इसको e-cor-1 से काट हूँगी, तो obviously यह recognition site खतम हो जाएगी इसकी जगह एक ऐसे छेद बन जाएगा recognition site आदी इधर आ जाएगी इसे कट जाएगी आदी इधर कट जाएगी, recognition site में छेद हो गया फिक है, यहीं पे मेरा gene of interest fit होईगा इसी छेद में अब यह मेरा gene of interest fit होगया अगर मेरा gene of interest इसमें fit होगया तो जब cloning होएगी मेरे gene of interest की तो इसी site पे तो clone होएगा अब यह जब भी इस plasmid की copies बनेंगी यब इस प्लाज्मिट की कॉपी से समझ में आ जाएगा, फोकस करेंगे थोड़ा सा, origin of replication आप जानते हैं, इसके दो फाइदे हैं, two important points हैं, क्या दो important points है, origin of replication होना ही होना चाहिए, किसी भी vector में, why replication starts from here, तो अगर आपके पास यह नहीं है, तो आप vector ही नहीं कहला होगे, vector का काम ही यह है, कि अपने gene of interest को अंदर ट्रांसफर करना है, प्लस वहाँ पे उसकी copies बनानी है, हमारे gene की, ताकि प्रोजनी में भी वो gene जाए, copy बन बन के, तो अगर ORI नहीं है, उसके बिना आप vector नहीं कहल सकते, you are not a good vector, अगर आपके पास ORI नहीं है, दूसरा काम क्या है origin of replication का, ORI decides the copy number, copy number क्या है, भाया, एक cell में एक plasmid गया, मेरा gene of interest लेके, यह मेरा gene of interest है, अब यह plasmid अपनी कितनी copies बना रहा है, एक plasmid दस copies भी बना सकता है एक cell के अंदर, एक plasmid 50 copies भी बना सकता है, और कोई और plasmid आगे 100 copies भी बना सकता है, तो यह कौन डिसाइड करता है कि इसकी कितनी copies बनेंगी इस plasmid की, जितनी copies बनेंगी उतनी मेरे gene of interest की copies बनेंगी, तो यह मेरे बहुत important है, मालो मुझे gene cloning ही करानी है, gene की copies ही बनानी है, तो एक मैं ऐसे plasmid में अपना gene of interest डालना की कोशिश करूँगी, जिसका copy number बहुत हाई हो, मैं तो यह चाहूँगी, मैं अपना gene of interest ऐसे उस में डालू, वेक्टर में डालू, जिसका copy number में भी 1000 हो, एक सेल में, या 500 हो, तो यह copy number कौन डिसाइड करता है, ORI ही डिसाइड करता है, कौन से वेक्टर के पास कैसा ORI है, वो ORI ही डिसाइड करेगा copy, तो ORI के दो काम है, एक तो replication को start होता है, replication starts from here, बिना ORI के काम नहीं चलेगा vector का, और दूसरा, यह copy number decide करता है, ORI क्लियर है, खतम point, next point is, selectable marker, यह क्या है, मैं आपको बताती हूँ, पढ़ा दूँगी मैं आपको, लेकिन पहले आप मेरी बात सुनो, selectable marker क्या होता है, मान दो, यह host cell है, host cell है, उसमें एक मुझे plasmid एंटर कराना है, यह plasmid, ठेक है, plasmid में मेरा gene of interest है, यह रहा, gene of interest, अब मैंने आपको यह का है, कि भाहिया, ऐसा भी हो सकता है, मैं तो होसेल एक में तो कोशिश नहीं करेंगे, बहुत सारे host cells हैं, यह पर पढ़े हूँ है, हमने कोशिश करना है, कि बहुत सारे plasmids उनमें चले जाए, अब देखो, दो केसे हो सकते हैं, यह एक में यह ब बात नहीं है, plasmid को बाहर के फॉरण DNA को cell के अंदर डालना बहुत कोई असान बात नहीं है, क्योंकि यह लिपिड की बनीवी लेयर है, लिपिड बाय लेयर है यह, तो और DNA जो है, वो hydrophilic molecule है, लिपिड से इसको कोई प्यार नहीं है, तो इसको अंदर डालने में महनत दस बार experiment करों कि 50 बार experiment करों कि तब कोई जाके एक बार एक plasmid अंतर जा पाएगा, तो बहुत chances है कि आपका जो host है वो non-transformant हो, non-transformant मतलब transform नहीं हो पाया, यह transform कैसे होता है जब बहार से कोई DNA एंटर कर जाता है, और बहुत कम chances है कि आपका, जो host है वो transformant या transformed हो, transformant हो यह transformed host भी बोल सकते हैं इसको ठीक है so आपको कैसे पैच चलेगा आपका तो बेफकू बन जाएगा आपने मान लो इसको bio-reactor में डाल दिया प्रोटीन बनाने के लिए यह तो प्रोटीन ही नहीं बनाएगा आपके तो resources waste हो जाएगे तो आपको पता करना होता है कि यह कौन transformed host है कौन non-transformed है ठीक है फिर को transformant लिखना अच्छा नहीं लग रहा है transformed लिख रहे हूँ English के लिहाँ से गंदा लग रहा है actually transformed host बोलते हैं या सिर्फ transformant बोलते हैं फिर host नहीं लगाते transformant और non-transformant इस तरीके से लगानी पड़े हम क्या करते हैं हम इसमें plasmid में plasmid को artificially modify किया जा सकता है हम अपनी मर्जी से अपना plasmid बना सकते हैं artificial plasmids भी होते हैं या आप natural plasmid लो एक bacteria को उसमें उसको modify कर दो अपने हिसाब से हम क्या करते हैं हम इसमें एक ऐसा gene डाल देते हैं जो हमें help करें आगे जाके यह पता लगाने के लिए कि cell transform हो चुका है कि cell transform नहीं हुआ है ऐसे gene को selectable marker कहते हैं selectable marker क्या है it's a gene which will help us to select transformants from non-transformants अब ऐसे कौन से gene है जो transformants और non-transformants को separate करने में help करें अभी तो इनका नम selectable marker है you want to select the transformed host आपको इसको select करना है और इसको आपको reject करना है तो यह आपको select करने में help करेंगा यह gene जो है इसलिए इसको selectable marker कहा गया है अब कैसे help करेंगा बड़े सरे selectable markers होते है या तो selectable marker कोई color produce कर दे कि जैसे host cell में जाए host cell चमकने लब जाए red color का हो जाए blue color का हो जाए तो आपको दिख जाएगा कि जो यह colony बनाएगा यह colored colony होएगी ठीक है आपको पाचल जाएगा अच्छा है मेरा plasmid आया हुए यह non colored colony होएगी तो आपको पाचल जाएगा अच्छा है मेरा plasmid नहीं आया ऐसे भी selectable markers होते है जो color produce करते हैं ठीक है resistance genes जैसे कि मैं तुमें example देती हूँ suppose this gene is ampicillin resistant gene ampicillin R लिख देते हैं ampicillin resistant gene है यह अगर gene किसी में आ गया तो वो bacteria ampicillin से नहीं मरेगा ampicillin resistant gene का मतलब यह होते है अगर यह gene किसी bacteria में आ गया तो ampicillin को resist करेगा मतलब मरेगा नहीं जब इसमें यह आ गया तो ampicillin resistant gene भी इसमें आ गया और इसमें कोई ampicillin resistant gene है नहीं अब मैं क्या करूँगी simple तुम समझ रहो उपर से ampicillin छड़क दूँगी ampicillin की बारिश कर दूँगी यहां पर ampicillin छड़क दो जैसे ही ampicillin छड़क दिया यह अब ज़स ने colony बना ली तो colony microscope के नीचे दिख जाती है तो हमें पर चल जाएगा कि चलो ठीक है मतलब इस colony के पास अगर इसके पास ampicillin resistant gene है तो यह जो भी बच्चे बनाएगा आपने इसकी colony में इसी के बच्चे होएंगे ना तो सबके पास यह gene जाएगा ampicillin resistance वाला क्योंकि यह अपनी कॉपी बनाएगा यह कॉपी बनाएगा यह कॉपी बनाएगा यह समझ जो ना यह अपनी ऐसे कॉपी बनाएगा और फिर यह आगे भी जैसे अपने बच्चों में भी तो यह ampicillin resistance दा देगा तो पूरी colony ampicillin resistant हो जाएगी तो मरेगी नहीं यह ampicillin डालते ही dead हो जाएगा अगर यह dead हो जाएगा यह colony नहीं बनाएगा तो हम easily जिसकी colony बन गई मतलब उसमें ampicillin resistance का gene था ampicillin resistance का gene था नहीं था तुमारे पास plasmant था तो मर गए तो देखा तुमने कैसे एक छोटे से gene ने हमें कितना help कर दिया select करने में transformants को non-transformants को ऐसी ऐसी gene को selectable marker कहते है antibiotic resistance का एक example है में तो में एक और example दोंगी ठेक है जब PUC8 vector पढ़ेंगे के color वाला भी map को example दोंगी selectable markers के बारे में और हम example पढ़ेंगे हम दो example पढ़ेंगे selectable markers में आगे PBR322 first artificial plasmid है और PUC8 vector PBR322 से भी अच्छा है दोनो selectable markers का हम example पढ़ेंगे मतलब यह दोनों vectors हैं इनके अंदर कौन से selectable markers हैं उनका हम example पढ़ेंगे आपको और जाद अच्छे तरीके से समझ जाएगा clear आजाओ अभी cloning site पे आजाओ cloning sites क्या है recognition अच्छा यह मैं आपको यह आपके मैंने उसके लिए लिखा है क्या पढ़ लो यह वह है जो मैंने आपको समझा है ठीक है transformation क्या होता है selectable marker क्या होता है आपढ़ सकते हैं इसको now cloning sites क्या है recognition sites are also called cloning sites the vector needs to have very few preferably single recognition site for restriction enzyme बेटाजी यह NEET में true false में question आसकता है यह line यह true है यह false है एक vector में एक restriction enzyme के लिए बहुत ही कम preferably single recognition site होनी चाहिए अब तुम मुझे बताओ मानलो यह vector है e-core 1 के लिए मानलो इसमें e-core 1 के लिए recognition site है recognition site for e-core तो जब e-core 1 आएगा तो वो यहां से काट देगा वो यहां से काट देगा और यह ऐसे खुल जाएगा और फिर यहां पे मेरा gene of interest एड हो जाएगा यह तो बहुत बढ़िया बात हो गई लेकिन अगर इस vector में so this is case A अगर इस vector में e-core 1 के लिए ही पांच recognition sites होती sites for e-core 1 अगर पांच recognition site है तो भाया तुम यह सोचो जब इसके e-core 1 लगेगा तो इसके कितने टुकडे हो जाएगे यह तो ऐसा हो गए आपका vector fragments बन गए vector के तो आपका तो vector ही destroy हो गया इसे लिए हमेशा आप prefer करोगे एक restriction endonucleals के लिए बहुत ही कम recognition site होनी चाहिए आपके vector में preferably one preferably one recognition site only ताकि सिर्फ एक ही जगे से कटे अगर हम वो restriction endonucleals use कर रहे है पहला point समझ में आ गया, यह मतलब vector needs to have very few preferably single recognition site for a restriction enzyme अब अगला point यह है कि क्या क्या एक vector में सिर्फ एक ही restriction enzyme की recognition site होनी चाहिए जाहिए मानलो यह एक और 1 की recognition site है क्या सिर्फ एक restriction enzyme की तो एक ही होनी चाहिए लेकिन क्या एक ही restriction enzyme की होनी चाहिए नई, आपका vector वो ज्याधा successful है जिसमें फोड़ी flexibility हो क्योंकि gene of interest gene of interest में आप decide नहीं कर सकते कि आपने कौन सा restriction endonucleals आपको वो ही करना पड़ेगा जिसकी recognition site gene of interest के side-side में पड़ी होगी काटने के तो वहां पर आपके मजबूरी है कोई एक particular restriction endonucleals आपको वहां यूज करना पड़ेगा आप अपनी मर्जी से यूज ने कर सकते लेकिन जो भी आप वहां यूज कर रहे हो आपके पास इतनी flexibility होनी चाहिए कि वह आपको उसकी recognition site यहां पर मिल जाए आपको जैसे आपके पास भहिया सिर्फ e-core 1 की नहीं होनी चाहिए आपके पास say hind 2 की भी होनी चाहिए आपके पास मानलो वहां पे क्लावन से काट रहे हो आप अपना gene of interest आपके पास कोई option नहीं है क्योंकि gene of interest के side side में जो recognition site हो क्लावन की है तो आपके पास एक क्लावन का भी होना चाहिए या मानलो आपके पास कोई से PST का भी होना चाहिए समझ रहो आपका जो cloning vector है उसके पास एक एक बहुत सारे restriction enzymes की recognition site होनी चाहिए बहुत सारे restriction enzymes की ताकि आपको flexibility मिल जाए जिससे आप gene of interest काटो उसकी recognition site आपको easily यहाँ पे मिल जाए लेकिन हर एक restriction endonucleus की सिर्फ एक होनी चाहिए ताकि fragments ना बन जाए कैसे लिखो इसको मैं कैसे इसको मैं अपनी सुंदर भाषा में लिखों बताओ one recognition site for each restriction endonucleus but recognition sites ya cloning sites for many restriction endonucleus I hope यह हमने समप सही किया जो हमने बताया भी हर restriction endonucleus के लिए preferably एक होनी चाहिए लेकिन होनी चाहिए बहुत सारे restriction endonucleus के लिए ताकि आपको flexibility मिल जाए Vector needs to have very few preferably single recognition site for each restriction enzyme recognition site को ही cloning site कहते है I hope आपको यह तीनो points पता चल गए है ORI पह चल गया दो बात है copy number decide करता है replication start करता है selectable marker पह चल गया transformant और non-transformant को separate करने में help करता है and cloning site क्या होती है recognition site ही होती है कितनी होनी चाहिए एक की होनी चाहिए very good, very clear अब हमें दो वेक्टर को study करना है जहां पे हम clear ली देख पाएंगे कि एक अच्छा वेक्टर कैसा दिखता है और हम उसके selectable markers को कैसे use करते है तो जो सबसे पहले हम पढ़ेंगे that is PBR 322 plasmid PBR 322 जो है वो first artificial plasmid है artificial plasmid का मतलब यह है कि भाया आपने एक natural plasmid लिया तो basically आपने इसमें E coli का plasmid लिया और फिर इस plasmid को अपने हिसाब से ताकि एक better vector बन सके इसको modify कर दिया और modify करके आपने इसको PBR 322 का plasmid बना दिया तो first artificial plasmid है इसके नाम का मीनिंग क्या है जो P है that stands for plasmid जो BR है जिनोंने बनाया है उनका नाम है यह Bolver and Rodrigues ठीक है और 322 वो sequence है जिसमें बना होगा इनकी लाब में और भी plasmids बने होंगे तो यह sequence बताया हुए बसके अच्छा यह वाला plasmid PBR 322 एक beautiful सा example है कि कैसे selectable markers work करते हैं और कैसे एक vector के अंदर बहुत सारे restriction endonucleases के लिए recognition site होनी चाहिए आओ PBR 322 हम लोग बना के देखते हैं यह आपको दिल से याद होना चाहिए इस पर question आएंगे PBR 322 में एक नहीं दो anti-biotic के resistance के genes है एक gene है और इसी आपने shape में बनाना है यह नहीं कि आपने इदर उदर कर देना है तेक हैं मैं इस side बना रही हूँ NCRT में इस side बना हुए तो आपने भी इस side बनाना है fixed है यह चीज यह वाला जो gene है यह ampicillin के resistance का gene है और जो यह वाला gene है यह वाला gene है यह tetracycline के resistance का gene है बिल्कुल आपको ऐसे बनाना है और आपको याद गरना है कि कहां पे क्या होएगा कोई भी चीज आप इसमें मिस नहीं करोगे कैसा भी question बन सकता है PBR 322 के डाइग्राम से अब इसमें यहां पे आपको ORI नजर आएगा यह आपको ORI नजर आएगा जो कि आपको नजर आना भी चाहिए किसी भी vector में होगा यहां पे आपको एक और sequence नजर आएगा जिसको बोलते है ROP sequence ठीक है यह basically ROP sequence एक ऐसा protein बनाता है जो कि plasmid की replication में help करेगा यह जहां पे PBR 322 का diagram दिया हुआ है उसके नीचे mention किया हुआ है एसा एक protein बनाएगा जो कि replication में help करेगा basic diagram समझ में आ गया यहां पे एक ampicillin resistance का gene है यहां पे एक tetracycline resistance का gene है यहां पे ORI है यहां पे ROP है अब कौन कौन से restriction enzymes का recognition site हमको यहां पे मिलता है और कहां पे मिलता है exactly आपको location जो है वो याद गरनी है tetracycline में दो restriction endonucleases का recognition site आपको मिलेगा आपको याद करना है Bansal Bansal एक बहुती सरनेम है इंडिया में common सरनेम है ठेक है Bansal बोलते हैं Bansal classes Dr. Bansal Bansal आपने याद रखना है tetracycline में Bansal है दो recognition sites है इसका मतलब का यागी किसी gene के अंदर recognition site है कोई मतलब नी है यहाँ पे कुछ sequence of वो चल रहा है nitrogenous basis चल रहा है उनी में से कुछ sequences जो है वो restriction endonuclease पहचान सकता है यहाँ पे कुछ sequence है ऐसा जिसको की BAMH1 नाम का restriction endonuclease पहचान सकता है यहाँ पे पूरा sequence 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 से कल रहा है यहाँ पे बीच में फिर से कुछ ऐसा sequence आ गया जो की एक और restriction endonuclease पहचान सकता है जिसको हम बोलते हैं Sal1 समझ में आ गया अगर आप इस plasmid को BAMH1 से काटोगे तो tetracycline का resistance का gene है वो डिस्ट्रॉई हो जाएगा क्योंकि आपने gene भी तो बीच में से काट दिया तो अब यह plasmid tetracycline के लिजिस्टंस नहीं दे पाएगा समझ रहो? अगर आपने Sal1 से काट दिया तो भाईया यह gene तो डिस्ट्रॉई हो गया जो tetracycline resistance का gene है तो भाईया अब यह plasmid tetracycline का resistance नहीं दे पाएगा bacteria को समझ रहो? किसी antibiotic resistant gene के अंदर किसी recognition site होने का मतलब यह होता है कि भाईया अगर आपने काट दिया कि बड़े वाला gene डिस्ट्रॉई हो जाते है और हम डिस्ट्रॉई करेंगे भी क्यों करेंगे और क्यों करेंगे वो मैं आपको आगे बता दूँगी ठीक है? Now, ampicillin में भी दो restriction endonucleus के recognition sites है आपको याद रखना है पवन-past ठीक है? पवन थी, हवा थी, वो पस्त हो गई, ठक गई वो ठीक है? पवन-and-past PV-U-1 P-S-T-1 यह restriction endonucleus के नाम है molecular scissors के नाम है यह 1-1 1-1 आपने आद रखना है कि जो दोनो जो antibiotic resistance genes हैं उनमें जो दो-दो restriction endonucleus के recognition site मिल रही है उनमें सब में, लास्ट में 1 है ठीक है? बन-sal, BAMH1 साल 1 1-1 वाले हैं ठीक है? पवन-past PV-U-1 PST-1 ठीक है? यह रट्टा मारना है बन-sal और पवन-past तो आपको याद हो गया आपको बस याद रखना है कि बन-sal जो है वो tetracycline का है ठीक है? और पवन-past जो है वो एंपिसलेंट का है ठीक है? तीन और रिस्टिक्शन एंड़नुकलियस के recognition sites आपको यहाँ पर इस रीजन में मिलेंगे जहाँ पर कोई antibiotic resistance gene नहीं है आपको यहाँ पर रखना है जय हिंद याद रखना है जय हिंद यहाँ पर जय हिंद इसको छोड़ दो हिंद ह-I-N-D समझ रहो है, हुमफालस इंफ्लूएंजी से मिलेगा कौन सा हिंद है? यह 3 है जो फर्स्टिक्शन एंड़नुकलियस था हिंद 2 था हिंद 3 है, जय के जग है कला, C-L-A-1 पला हिंद है वैसे, लेकिन हम जय हिंद से जयाद रख लेंगे, ठीक है? यह E-COR-1 का recognition site है यह भी रट्टा मारने आपको, यह 3 recognition sites है यहाँ पे और R-O-P के बीच में भी एक recognition sites है PV-U, पवन जो यहाँ पर पस्त होगी थी, यहाँ पर एक और पवन है PV-U2 है तो एक तो आपने PV-U2 कभी नहीं यूज करना, इस plasmid में क्योंकि अगर आपने PV-U2 यूज कर लिया तो यह R-O-P का जीन काट देगा अगर R-O-P का जीन काट दिया तो वो प्रोटीन नि बनेगा जिस से replication होती है तो फिर दिक्कत होएगी समझ नहीं, O-R-I origin of replication है, यह replication का starting point है, यह एक ऐसा protein produce कर रहा है, जो कि replication में help कर रहा है तो दोनों में difference है तो आपने यह ना तो कभी O-R-I काटना अगर O-R-I के अंदर भी तो कोई recognition site हो सकती है हाला कि इसमें है नहीं इसमें है नहीं, लेकिन हो तो सकती है तो कभी आपने ऐसे restriction endonuclease से नहीं काटना जो O-R-I कोई काट दे आपने कभी ऐसे restriction endonuclease से नहीं काटना जो R-O-P कोई काट दे आपने कहां काटना है, आपने यहां काटना है, यहां काटना है क्यों करना है मैं सिखा देती हूँ चलो चलते हैं ठीक है यह याद हो गया बंसल पवन पस्त जय हिंद इक और कला हिंद ठीक है और एक यहां पर PBU2 है अब मैं तुम्हें दिखाऊंगे कि PBR322 कैसे हेल्प करता है यहां पर मैं यहलो कलर में एमपेसलन रिजिस्टन्स का जीन बना रहे हूँ बाकी मैं कुछ नहीं बना रहे हूँ सिर्फ मैं दो रिजिस्टन्स जीन बना रहे हूँ ठीक है यहां पर मेरे पास ब्लू कलर में से टेट्रसाइकलिन का रिजिस्टन्स जीन आ गया जब आप इस प्लाजमेट को यूज करते हो तो आप मेक्शिर करोगे कि आप कम से कम एक एक एंटिबाटिक रिजिस्टन्स का जीन डिस्ट्रॉई करो तो आपने ऐसा ही रिस्ट्रिक्शन अन्यूक्लियस जीन के बीच में पढ़ता हो जैसे कि मालो में टेट्रसाइकलिन का रिजिस्टन्स का जीन डिस्ट्रॉई करना चाहरे हो मैं क्या करूँगी मैं जीन डिन उफ इंट्रस्ट जो है आपना वह इसके बीच में गुसा दूँगी और तो मैं इसको काट दूँगी इससे बिम 열 एच वन से एप काट दूगी मैं एक यह पर लए O क्यँ कि जो जीन ओफ इंट्रस्ट है, उसको किस रिस्ट्रिक्शन एंड नुकलेस से काटा है, मालो उसको भी BMH1 से काटा है और इसको भी BMH1 से काट दूँगी, मैं, काट देती हूँ, यह क्या हो गया, यह मेरा टेट्रसाइकलिन का जीन जो है, डिस्ट्रॉय हो गया, जब बीच म इंट्रस्ट यहां घुस गया, तो यह कैसा प्लाजमिड बन गया, यह बन गया, री कॉम्बिनेंट प्लाजमिड, यह क्योंकि मेरा जीन ओफ इंट्रस्ट इसमें आ गया, अब मेरे बच्चों ध्यान दो, ज़रूरी नहीं कि हमेशा आपका जो प्लाजमिड है, वो आपका जीन ओफ इंट्रस्ट ले ही लेगा, मैंने गा था प्लाजमिड को खुद बहुत खुरकोती है, यह कभी-कभी ऐसे कटके, खुद ही बन दो जाता है अपने आपे, जीन ओफ इंट्रस्ट को लेता है, नहीं मालो यह जीन ओफ इंट्रस्ट है, होना तो यह चाहिए कि जीन बैठ गया और इसने इसको ऐसे होल्ड कर लिया और यह रिकॉमिनेंट प्लाजमिड बन गया, क्या होता है, इसके आने से पहले ही कहीं बार, इसके यहां लगने से पहले ही यह ऐसे खुला और यह खुद ही जाके ऐसे बंद हो गया, तो यह प्लाजमिड रिकॉमिनेंट हु ही होगा plasmid. So PBR 322 की beauty ही है कि आपको ये भी बता देता है कि आपका plasmid recombinant हुआ है कि नहीं हुआ है और ये भी बता देता है कि प्लasmid host cell के अंदर गया है कि नहीं गया कैसे जानने के लिए बने रहे है मेरे साथ ऐसा भी हो सकता है कि ये दोनों ही gene बने रहे और destroyed ना हो तो इस case में मैं से बोलूँगी this is a non recombinant plasmid दो case हो सकते है case 1 की recombinant हो जाया और case 2 की recombinant ना हो अब ही मुझे नहीं पता कौन सा recombinant हुआ है कौन सा recombinant नहीं हुआ वो बाद में ही मुझे पता चलेगा अब हम इनको cells में डालने की कोशिश करेंगे अब देखो मुझे नहीं पता कि ये recombinant नहीं हुआ है तो मैं तो इसको भी cell में डालने कोशिश करेंगे तो cell में जाने के बाद मुझे पता चलेगा कि ये recombinant हुआ था या नहीं कैसे मैं तुम्हें यहां पर तीन प्रकार के host cell बन जाएंगे एक तो तीन एक प्रकार का host cell जिसमें की कोई plasmid गया ही नहीं न ये गया न ये गया ऐसा हो सकते मैं ने कहा था तुम्हें पहली बताया था मैंने कि बहुत मुश्किल है plasmid को cell के अंदर डालना जैसे plasmid में जीन डालना मुश्किल है पहले plasmid को recombinant करना मुश्किल है फिर plasmid को cell में डालना transformation भी उतना ही मुश्किल है तो एक चांस ये है और बहुत बड़ा चांस ये है कि दोनों में से कोई भी न आ जाए तो मैं इसको बोल सकते हूं ये non transformant host है these are host cells non transformant host है इसमें कुछ आया ही नहीं अब ये दो हैं ये this is 1 this is 2, this is 3 3 तो बिलकुली बेकार है इसमें तो कुछ आया ही नहीं अब first में मानलो हमारा बढ़िया वाला plasmid जला गया, recombinant वाला plasmid जला गया, और second में मानलो हमारा plasmid चला गया बेकार वाला, देको plasmid ही ये गया तो भी तो बेकार ही है, क्योंकि इसमें जीन ओफ इंटरस्ट तो है नहीं तो जो second वाला case है, इसमें दोनों का resistance ampicillin, ampicillin दोनों में resistance होगा क्योंकि ampicillin का जीन तो दोन जगे है इसमें, first वाले में tetracycline resistance नहीं होगा क्योंकि यहां मेरा gene of interest आये हुआ है second वाले में tetracycline resistance भी होगा क्योंकि यहां पे मेरा gene of interest आये नहीं यहां पे tetracycline resistance है यह ampicillin resistance है यहां पे ampicillin resistance तो है tetracycline resistance हट गया, समझ में आगया मैंने क्या बोले तिब आपके plasmid ने recombinant DNA gene of interest लिया या तो आपके plasmid ने gene of interest नहीं लिया अगर आपके plasmid ने gene of interest ले लिया तो आप recombinant plasmid बनगे ये हमें चाहिए था बनाना अगर आपके plasmid ने कटा वो, कट तो गया, लेकिन इससे पहले की gene of interest आता, वो खुदी बंद हो गया, तो ये non-recombinant plasmid है, मतलब ये normal plasmid है, ऐसा भी तो हो सकता है, फिर जब आप इसको host cell में डालने लगे, तो host cell में डालने के से तीन आपको तरह के case मिल सकते हैं, एक जिस of them are transformants, क्योंकि transform तो हो गई ये दोनो, transform होने का मतलब है कि भाया, plasmid आपके अंदर घुज गया, transform तो हो गई ये दोनो, लेकिन हमें दोनों की requirement नहीं है, हमें चाहिए ये वाला, जो transformant तो है, साथ में recombinant plasmid भी लेके आया है, transform तो आप हो गई हो, लेकिन आपको recombinant plasm से transform होना है, तब आपके transform होने का फाइदा है, ये second वाला नलाक है, ये transform तो हुआ है, लेकिन ये non-recombinant plasmid से transform हो गया है, तो तुम्हारा कोई फाइदा नहीं है, तो you are a bad person, not a bad person, but you are not, we don't need you, now, आप देखो PBR 322 का कमाल, कैसे transformant और non-transformant को separate कर देगा PBR 322, और उसके बाद ये भी बता देगा कि किस में recombinant plasmid आया है, किस में non-recombinant plasmid आया है, पहले स्टेप में आप क्या करो, जो जीन आपने काटने की कोशिश की है, टेटरसाइकलिन को आपने destroy करने की कोशिश करी है, आप इन तीनों को टेटरसाइकलिन पर प्लेट कर दो जरा, प्लेट करने का मतला समझते हो, आप एक petri dish लो, आप उसमें nutrient medium डालो, जाकि बैक्टिरिया उसपे ग्रो कर सके, और आप उसमें tetracycline भी डाल दो, अभी tetracycline वाला nutrient medium है, इसमें आप अपने ये तीनों प्रकार के बैक्टिरिया को डाल दो, अगर आपने यहाँ पर tetracycline छिड़क दी, तो मैं क्या बोलूँगे, tetracycline plating बोल देते हूं, इसको, tetracycline plate पर मैंने इनको उगाने की कोशिश करी, तो आप मुझे बताओ, कौन मरेगा, नहीं, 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 tetracycline मत प्लेट करो भई, हमारा सही वाला भी मर जाएगा, क्योंकि इसके पास भी tetracycline, नहीं, गल्त, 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 पेले आपिसलिन पर प्लेट करते हैं, tetracycline भाग में करेंगे, अरे, अरे, मत मारो, मत मारो, मत मारो, भाई, फुरसा वापस चलेंगे, सबसे पहले मैं क्या करती हूं, बिल्कुल ही बेकार को हटा लेती हूं, ये दोनों तो फिर भी ठीक है, नहीं, कम से कम प्लाजमेड लिया, तो सही, ट्रांसफॉर्म तो हुए, तो मने तो प्लाजमेड लिया, सबसे पहले मैं क्या करूँ, इनके पास, देखो, एमपिसलिन जीन दोनों के पास बचा हुआ है, इसी का भी एमपिसलिन जीन डिस्ट्रोइड ने है, क्योंकि हमने एमपिसलिन को छेडा ही नहीं, है ना तो मैं इनको सबसे पहले एमपिसलिन पे प्लेट करती हूँ, मैं टेटरसाइकलिन प्लेट करूँगी, मैं करूँगी पहले, एमपिसलिन प्लेटिन करूँगी, तो आपने याद रखना है और मेरे वाली गलती नहीं करनी है, जो मैंने करी है, जो आपने जीन काटा है, कभ तो दोनों का ही बचा हुआ है, डिस्ट्रॉइड नहीं है जीन, सबसे पहले दोनों को अगले पेज पर ले जाती हुआ है, एम्पिसलिन का दोनों के पास जीन है, तो यह दोनों एम्पिसलिन वाले से बच गे, टेट्रासाइकलिन का जीन नहीं है पहले केस में, यह मेरा जीन ओफ इंट्रस्ट है, यहाँ पे टेट्रासाइकलिन का जीन बचा हुआ है, tetracycline resistance भी है, इसके पास ampicillin resistance भी है, ampicillin तो दोनों के पास ही है, यहाँ पर gene of interest है, so this is the case 1 and this is case 2, दो प्रकार के host cells बच चेगे मेरे पास, पहली platings है, ठीक है, अब आप क्या करोगे, अब आप इसकी replica plate बनाओ गए, रेप्लिका plate का मतलब क्या होता है, आप एक और plate लीजे, यह plate तो है, कौनसी वाली plate है, यह वाली plate है, ampicillin वाली, ampicillin plate है, ampicillin plate में, जो थर्ड वाला था, वो तो destroy हो गया, थर्ड वाला तो है नहीं, फर्स्ट और सेकंड वाहाँ पर colonies बना रहे हैं बढ़िया तरीके से, हमें यह पता है कि भाहिया, तुम में से एक ऐसा है, जिसके पास gene of interest नहीं है, उसको कैसे पकड़े है, हम एक और nutrient medium लेंगे, second plate बनाएंगे यहाँ पर, और इसमें हम डालेंगे ampicillin, ampicillin plating करेंगे हम यहाँ, आप बोलोगे, माम दिक्कत हो जाएगी, ampicillin में तो मारा अच्छे वाला, तो, tetracycline, I'm sorry, ampicillin तो पहले ही plate कर रखा है, क्या हो रहा है मुझे, कोई बात नहीं, बेटा, होता है, होता है, कभी-कभी होता है, tetracycline plating करेंगे आप, आप tetracycline plating में दिक्कत है, आप को, meham अगर tetracycline plate क्या, replica plate बनाने का मतलब क्या होता है, आप इस प्लेट को इस पे एक कपड़ा लेते हो आप इस प्लेट पर ऐसे कपड़ा वो टच कर देते हो इससे क्या होता है इससे मालनो कपड़ा लिया तो colony 1 यहां चे बग गई थोड़े से cells, colony 2 यहां चे बग गई और यही कपड़ा उठा के आप इस पर लगाते हो चुक तो Colony 1 के cells यहाँ पर आजाने चाहिए, Colony 2 के cells यहाँ पर आजाने चाहिए, तो same आपकी colonies यहाँ पर बननी चाहिए, मतलब exactly आप same colonies बनाने की कोशिश करते हो, दूसरी प्लेट पे, तो आप उसको replica plate बोल देते हो, लेकिन same colonies नहीं बनेंगी, क्योंकि इसमें tetracycline डला हुआ है, ठीक है, tetracycline ने पहली colony मर जाएगी, क्योंकि इसका tetracycline का gene तो हमने काट दिया, gene of interest गुशा दिया, इसमें, सिर्फ second colony बढ़िया तरीके से उगेगी, second colony बढ़िया तरीके से उगेगी, बढ़िया तरीके से यहाँ पे ग्रो कर जाएगी, क्योंकि इसके अंदर tetracycline का gene भी है, ampicillin के साथ साथ, tetracycline का gene भी है, तो यह सबसे जादा खुश, कि देखो मैं दोनों पे उग ग्या हूँ, मैं तो ampicillin पे उग ग्या हूँ, अब क्यों न तुम मुझे बायो रियक्टर में डाल दो, हम कहेंगे भाईया तुम नहीं बायो रियक्टर में जाओगे, अगर तुम दोनों के दोनों एंटिबाइटिक्स पर उग पा रहे हो, तो तुम हमारे काम के नहीं होगे, तुम हमारे पास तो जीन ओफ इंट्रस्ट ही नहीं है, हमारी तो यह है बिचारा जो एक पे तो उग पाया, ampicillin पे तो उग पाया, पर टेट्रसाइक्लिन पे नहीं उग पाया, क्योंकि इसने अपना टेट्रसाइक्लिन का जीन सेक्रिफाइस कर दिया है, जीन ओफ इंट्रस्ट गुसाने के लिए, तो हम वापस से ampicillin वाली प्लेट पे जाएंगे, ठीक है, और हम कहेंगे आप विनर हो, आप दुखी मत हो, आप एक्चलिमें विनर हो, आपको सिर्फ एक ही प्लेट पे उग ना था, ampicillin पे प्लेट पे उग के, आपने प्रूफ कर दिया कि आपके पास प्लाजमिट आ चुका है, जो amicillin के प्लेट पे भी नहीं उगेगा, मतलब तो प्लाजमिट हो प्लाजमिट हैं, और टेटरसाइकिलिंग पे ना उग के, आपने ये साबित कर दिया है कि आपके पास gene of interest भी है, क्योंकि आपके पास gene of interest है, इसलिए तो आप tetracycling पे ओग नहीं पा रहे है, क्योंकि आपका tetracycling का gene ही कट गया है, समझ में आ गया, तो हमें ये बंदा चाहिए, जो कि recombinant भी हो, recombinant भी हो और transformant भी हो, ठेके हैं, हमें ये नहीं चाहिए, ये तो गंदा है, ये transformant तो है, पर ये non-recombinant से transformant हुआ है, non-recombinant plasmid से transformant हुआ है, तो ये नहीं चाहिए हमें, आपको ये logic समझ में आगे इस्परिमेंट का, देखो, बहुत clearly हमने समझा है, बट मैं आप लोगों के लिए revise करा देती ये नहीं दुबारा से, PBR 322 के दो एंटिबाटिक रिजिस्टन्स के जीन होते हैं, ampislin और tetracycline, दोनों को के माध्यम से, हम हमें help मिलते हैं ताकि हम transformant भी ढूंड सके हैं, ऐसा cell जो transform भी हो चुका है, और transformant भी ऐसा होना चीज, इसके वास recombinant plasmid आया है, तो हम क्या करत काटके, हम किसी एक resistance के gene को काटके, antibiotic resistance के gene को काटके, उसमे अपना gene of interest गुसा सकते हैं, अब mind you, आप ampislin को भी काट सकते थे, यहाँ पे भी gene of interest गुसा सकते थे, आपकी मर्जी है, बात वही होती, जो भी gene of interest आप पहले काटोगे, और उसमें gene of interest गुसाओगे, आपने plating पह जैसे कि मेरे example में मैंने tetracycline का resistance gene काट दिया और gene of interest गुसाने ही कोशिश करी, इसमें दो cases होंगे, या तो गुसेगा, या तो नहीं गुसेगा, या तो recombinant बनेगा, तो नहीं recombinant बनेगा, अब जब मैं पहली plating करूँगी इनको host cell में डालने के बाद, तो तीन cases तो जब आपने पहली plating करनी है, मेरी बात कान खोल के सुनो, ध्यान से सुनो, बिल्कुल ध्यान से सुनो, जब आपने पहली plating करनी है, तो आपने हमेशा उस antibiotic पे plate करना है, जो कि दोनों के पास present है जिसका resistance वाला gene, ठीक है, आपने कभी भी इस पे plating नहीं करनी जो काट द पाएगा, अगर आपने इसको कार्ड दिया, अपने सीधा tetracycline पे plate कर दिया, तो यह तो मर जाएगा, इसकी तो को भी colony नहीं बन पाएगी, इसका तो इतिहास के पन्नों से नामिंग चला जाएगा, पिर क्यासे डूंड होगी अपना अच्छे वाला सेल जो आपको आपको अप्लाजमेट का रेजिस्टंस का जीन है, वोगी तुम ने प्लास्मेट लिए और हमने उओ काटा नीए जीन, इसलिए आप पहले अप्लाजमेट पे plate करते हो, ताकि अटलिस्ट ट्रांस्पर्मेंट और नोन ट्रांस्पर्मेंट का फैसला हो सके, जो अटीबियटिक जी उससे opposite वाले पर प्लेट करना है, अब यह दो ट्रांसफोर्मेंट्स हैं, इन में प्लासमेट चला गया, अब यह देखना है, कि कौन सा रिकॉंबिनेंट वाला ट्रांसफोर्मेंट है, कौन सा नॉन रिकॉंबिनेंट वाला ट्रांसफोर्मेंट है, अब इसकी replica plate बना दो, replica plate का मतलब होता है exact same plate बना दो, कपड़ा लगा के ऐसे लगा दो, ताकि यहाँ पे भी colony 1 और colony 2 बन जाए, लेकिन अब किस पर plate करो, tetracycline पर, अब सचा ही सामने आ जाएगी, tetracycline पर plate करोगे तो जिसमें gene of interest होगा, अगर उसमें gene of interest होगा, अगर उसम तो तुम्हारा कट के वापस जोड़ा नहीं, क्योंके gene of interest घुज गया, तो यह tetracycline पर उगेगा नहीं, तुम कट के दुबारा जोड़गे, tetracycline का gene दुबारा बन गया, तो तुम जाके उग जाओगे, तो यह दोनों पर उग जाएगा, मतलब इसके दोनों antibiotic resistance के gene, सही सल तुम्हारा मतलब कभी gene of interest लिया ही नहीं तुमने, तो you are not accepted, तुम्हें bio-reactor में जाने का मौका नहीं मिलेगा, तुम सर्फ ampicillin पर उग पा रहे हो, मतलब कि तुम्हारा पस plasmid है, लेकिन तुम टेटracycline पर नहीं उग पा रहे हो, मतलब कि तुम्हारा पस gene of interest है, tetracycline का गया होगा कि माम यह तो बहुत महनत है यार, दो प्लेट्स बनानी पड़ रहे है मुझे, तुम्हारा को एक बार एक बार करना पड़ रहा है, तो महनत बहुत है, सच कह रहे हो, महनत बहुत है, लेकिन PBR 322 से आप recombinant और non-recombinant का भी फैसला कर पा रहे हो, और transformant और non-trans का भी फैसला कर पा रहे हो, क्या मैम इस से easy way है, कि मैं एक ही प्लेट में फैसला कर लूँ, कि किसने plasmid गेन किया है, और वो भी अच्छा plasmid गेन किया है, recombinant वाला गेन किया है, कि non-recombinant वाला ही गेन कर लिया, हाँ बेटा, method है, उस plasmid का नाम है, PUC8 vector, यह इतना beautiful plasmid है, इस plasmid में, दो important gene है, एक तो ampicillin resistance है, ampicillin resistant gene है, दूसरा जो इसका gene है, वो किसी antibiotic के resistance का gene नहीं है, एक enzyme produce करने वाला gene है, इसको LAKZ gene बोलते हैं, यह एक enzyme produce करता है, beta galactosidase, ठीक है, आप क्या करते हो, यह beta galactosidase का gene काड़ देते हो, और आप इसमें अपना gene of interest घुसा देते हो, कभी ampicillin वाला नहीं काटना, beta galactosidase काड़ जीन of interest घुसा दिया, अब फिर से वो ही है, या तो यह recombinant बनेगा, या यह non-recombinant बनेगा, यह non-recombinant बनेगा, यह cut के वापस जोड़ जाएगा, अगर यह cut के वापस जोड़ गया, तो ampicillin का resistance तो यहाँ पे ही है, साथ में, यहाँ पे इसका, beta galactosidase वाला जीन भी बिल्कुल सही सलामत है, beta galactosidase नाम का enzyme प्रडूश करने वाला जीन, बिल्कुल सही सलामत है, this is a non-recombinant plasmid, दोनों में से कोई भी बन सकता है, यह दो cases बन सकते हैं, plasmids के, case 1 of plasmid and case 2 of plasmid, यह basically plasmid recombinant हुआ है या नहीं, उसके case हैं तो, अब host cell में डालोगे तो आप समझ रहे हो फिर से, तीन प्रकार के host cell बनेंगे, जब आप host cell में डाल रहे हो, तो आपके तीन प्रकार के host cell बन सकते हैं, 1, 2 and 3, फ्री, जो transform ही नहीं हुआ, non-transformant, second, जो transform तो हुआ, लेकिन गलत उससे transform हो गया, मतलब इसमें gene of interest नहीं है, यह दोनों transformant हैं, transformant हैं, लेकिन यह recombinant वाला transformant है, यह non-recombinant वाला transformant है, पहले की तरह ही, तीन cases बन गए, यहाँ पर सबके पास ampicillin का resistance gene है, ampicillin का resistance gene को कोई color दे देते हैं, blue color दे देते हैं से, ठीक है, तो यह ampicillin का resistance का gene है, यह तो दोनों में आ गया, यहाँ पर beta-galactosidase का gene आ गया, तो आपका gene of interest नहीं आया, यह beta-galactosidase वाल आ गया, और यहाँ पर आपका gene of interest आ गया, तो beta-galactosidase नहीं आया, अब आप मुझे बताओ कि आपको कौन सा select करना है, आपको 1 चाहिए, 2 चाहिए, 3 चाहिए, कौन सा host चाहिए आपको, आपको चाहिए 1, फिर तो बिल्कुल ही वेकार है, ट्रांसफोर्म ही नहीं हुआ, 1 और 2 ट्रांसफोर्म हो है, लेकिन जो recombinant plasmid से ट्रांसफोर्म हो है, हमें वो चाहिए, हमें non recombinant plasmid का क्या करने, तुम्हार पास gene of interest ही नहीं है, एक ही plate करो के बेटा, दूद का दूद, पानी का पानी हो जाएगा, अभी देखो, आप कितनी बढ़िया plate करोगे आप, एक ही plating करनी है हमने इसमें, एक, only one plate, इसमें डालो पहले ampicillin, ampicillin की plating करो इस पर, ठीक है, सबसे पहले कौन मरेगा, ampicillin की plate डालते ही तुम्हारा हो जाएगा, राम, नाम, सत्व, क्योंकि तुमने तो plasmid gay नहीं नहीं किया, ठीक है, अब ये दोने के रेत, हमें पकड़ के दिखाओ, हमें पकड़ के दिखाओ, मैंगा पकड़ लेत पकड़ियों मैं, X-gal, X-gal की खास बात ये है, कि जब ये बीटा-galactosidase enzyme से react करता है, जैसे यहां से बीटा-galactosidase enzyme निकलेगा, जब ये बीटा-galactosidase enzyme से react करता है, X-gal तो ये blue color देता है, ठीक है, तो बेटा, X-gal जो है, यहां पर जब इस के ओपर add करेगा, इस colony के ओपर तो कोई blue color नि देगा, क्योंकि बीटा-galactosidase का gene destroy हो चुका है, कोई बीटा-galactosidase नि बन रहा है यहां पर, तो ये colorless colony बनेगी, क्योंकि बीटा-galactosidase है नि, लेकिन colony 2 से अभी भी बीटा-galactosidase रिकल रहा है, क्योंकि उसके पास gene of interest ही नहीं है, gene of interest होता तो तो तुम बीटा-galactosidase निकल रहा है, मतलब तुम तो non-recombinant हो, जैसे ये बीटा-galactosidase X-gal के साथ रियाट करेगा, ये blue colony बनाएगा, बेटा, जो भी blue colony बनाएगा, एक ही प्लेट पे कर दिया, हमने एक काम, दो प्लेट नहीं करी, कि एक पे ampicillin डालेंगे, फिर एक replica plate बनाएग उस पे X-gal डालेंगे, एक ही प्लेट पे हो गया काम, ठेक है, एक ही प्लेट पे प्लेट पे पे ampicillin डाला, थर्ड गाला मर गया, जो non-transformant था, फिर हमने X-gal डाला, X-gal डालते है, सच्चा ही सामने आगे, तु आज भी beta-galactosidase produce कर रहा है, तेरी जरूत नहीं है हमें, ठ चारा शरीफ है, इसने अपना gene of interest लेकर रखा हुआ है, यह colorless colony बनाएगा, क्योंकि इसके पास beta-galactosidase का gene destroy चुका है, आपने colorless colony को choose करना है, choose the colorless colony, कितना beautiful है, ठीक है, यह सोच रहा है, मैं ज्यादा colorful more बन गया हूँ, तो ज्यादा नाचूंगा, मैं more बन के, नाचलो more बन के, तुम्हारी हमें जरूत नहीं है, तुम्हारी, हमें इसके जरूत है, जिसके बास gene of interest है, एक ही plate में आपने Mp-Clinor X-gal डाल देना है, कर रहे हो, PBR 322 is a bit hectic, because आप पहली plate में, जब आप Mp-Clinor X-gal डाल रहे हो, पहली plate में आप सिर्फ transformant और non-transformant को separate कर पा रहे हो, transformants को आपस में separate नहीं कर पा रहे हैं, सिर्फ इसको आपने मार दिया Mp-Clinor X-gal में, second plate में, जब आपने second plate करी है, tetracycling के साथ plate के, फिर आप आपने recombinant और non-reorganod को, यह non-retombinant था, non-retombinant और recombinant को separate कर पाया है, तो आपको दो plates लगी है, पहली plate में transformant और non-transformant को, second plate में recombinant और non-retombinant को, पी उसी में आपको सिर्फ एक प्लेट लगी है, एक ही प्लेट में आपने M.P.C.L.N. से पहले non-transformant और transformant का फैसला कर दिया, X.G.L. से आपने recombinant और non-recombinant का फैसला कर दिया, अभी एक concept है, जो आप समझ चुकियों, बस आपको इसका नाम नहीं पता, इस concept का नाम है, insertional inactivation. insertional inactivation होता है, जब आप किसी particular gene में, यह कोई भी gene हो सकता है, इसमें कोई और gene घसा दो, इसको काट दो, इसमें अपना gene of interest घसा दो. अरे यार, चलो, मैं ऐसे बना रहती हूँ, इधर आ जाए, यह मेरा icon, वो दूसरे icons के नीचे दब गया है, तो मैं अपने icon को access नहीं कर पा रही हूँ, इसमें बीच में एक और gene घसा दिया अपना gene of interest घसा दिया आपने, तो tetracycline का gene inactivate हो गया, इसी को insertional inactivation बोलते है, when another gene is inserted inside an existing gene, the existing gene gets destroyed, gets inactivated, इसी को insertional inactivation केते हैं, बहुत अच्छी definition नहीं है, आप समझ पा रहे हो कि क्या होता है, समझ रहो, यसे हमने पहले वाले में किया, PBR322 में किया, हमने tetracycline का gene inactivate कर दिया, उसमें gene of interest कुसा के, हमने second case में भी किया, PUC8 में भी किया, हमने beta-galactosidase का gene destroy कर दिया, उसमें अपना gene of interest कुसा के, तो वो जो destruction है ना, पहले वाले gene की, उसको insertional inactivation बोलते हैं, उसमें आपने नाम से पहाचल रहा है, उसमें आपने कोई और gene insert कर दिया, उसकी वज़े से पहले वाला gene जो है, इन अक्टिवेट हो गया, समझ में आगे insertional inactivation क्या होता है, बहुत बढ़ी, आपका vectors वाला topic खतम है, NCIT से पढ़ते हैं, questions करते हैं, देखो, यह PBR322 का diagram है, I hope it's very clear, ORI, ROP, Bansal, Pavanpast, Ecorvon, Kla, Hind, E-Coli, Cloning Vector, Showing Requestriction Enzymes, यह, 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 and antibiotic resistance gene, जो दो है, छे कहाजिए, बढ़िया, you know that plasmids and bacteriophages, अच्छा, यह, हमने पढ़ लिया है, हा, यह, यह, पढ़ रहा हैं, हा, यह, आप लोग खुद पढ़ लोगे, यह मैं पढ़ा हूं, चलो, मैं पढ़ा देते हूं, you know that plasmids and bacteriophages, have the ability to replicate within bacterial cells, independent of the control of chromosomal DNA, ठेक है, वो अलग से पना replicate करते हैं, bacteriophages, because of their high number per cell, have very high copy number of their genome, उनका ORI ही होता ही होता हो, यह, हाई copy number बनता होगा, within the bacterial cell, some plasmids may only have one or two copies per cell, whereas others may have 15 से 100 copies per cell, their numbers can go even higher, if we are able to link an alien piece of DNA, alien piece of DNA का मतलब, gene of interest ही है, with bacteriophages, और plasmid DNA, we can multiply its number equal to the copy number of the plasmid, or bacteriophage, vectors used at present are engineered in such a way, that they help in easy linking of foreign DNA, foreign DNA, alien DNA, sab gene of interest ही है, and selection of recombinants from non-recombinants, origin of replication, this is a sequence from where replication starts, and any piece of DNA when linked to this sequence, can be made to replicate, this sequence is also responsible for controlling the copy number, do points है है, so if one wants to recover many copies of the target DNA, target DNA भी हो मारा gene of interest ही है, it should be cloned in a vector, whose origin support high copy number, selectable marker, in addition to ORI, the vectors require a selectable marker, which help in identifying, the and eliminating non-transformants, and selectively permitting the growth of transformants, ठेक है, transformation is the process, through which a piece of DNA is introduced, into the host bacterium, piece of DNA यहांपे बेक्टर को बोला हुआ है, Normally, the genes encoding resistance to antibiotics, such as ampicillin, chlor, amphenicol, tetracycline, canamycin, are considered useful selectable markers for E. coli, the normal E. coli cells, do not carry resistance against any of these antibiotics, cloning sites क्या है, recognition sites को ही बोलते है, in order to link the alien DNA, the vector needs to have very few, preferably single recognition site, for commonly used restriction enzymes, presence of more than one recognition site, within the vector will generate several fragments, tookड़े tookड़े कर देगी vector के, which will complicate the gene cloning, the ligation of alien DNA is carried out by restriction, at a restriction site, restriction site पे ही तो आप चिपकाते हो न, अपने gene of interest को, क्योंकि restriction site से ही तो काटते हो आप, restriction site, recognition site, or cloning site, same cheese का नाम है, एक है, हां, present in one of the two antibiotic resistance genes, यह PBR-3200, इतना गंदा paragraph लिखा हो है, I don't know why, if somebody reads PBR-322, and does not get help, to understand it, nobody can understand, I could not understand it, when I was a kid, nobody could understand it, जब तक आपका teacher नहीं समझा रहा है, इस तरीके से लिखने का क्या मतलब है, कुछ बताया, कि यहां पे PBR-322 की कुछ बात हो रही है, two antibiotic resistance genes, for example, you can ligate a foreign DNA at BAM H1 site of tetracycline, यह हमने किया, BAM H1 को यह काटके देखा, था हमने अपने एक्सेम्पल में, of the vector PBR-322, the recombinant plasmids will lose tetracycline resistance, due to insertion of foreign DNA, but can be selected out from non-recombinants, by plating on the transformants on tetracycline, इतनी गंदी लाइन है, क्या कहना चाहरा है, recombinant और non-recombinant को आपने कैसे किया, transformant और non-transferment को आपने कैसे गया, कुछ नहीं समझ में आ रहा है, हमने जब पढ़ा है, हमें clearly समझ में है, कि आपको जब transformant और non-transferment को separate करना है, तो आप ampicillin पे करो, क्योंकि ampicillin सभी transformants के पास होगी, और non-transferment के पास नहीं होगी, तो आपको recombinant और non-recombinant को separate करना है, तो आप tetracycline पे करो, क्योंकि जो recombinant है, वो tetracycline पे नहीं होगेगा, और जो non-recombinant है, वो tetracycline पे उगेगा, NCIT ने पता नहीं क्या लिखा होगी, the transformants growing on ampicillin containing medium are then transferred to medium containing tetracycline, इसलाइंड क्या मतलब है, the recombinant will grow in ampicillin containing medium, ये ठीक लिखा हुए, the recombinants will grow in ampicillin containing medium, but not on that containing tetracycline, but non-recombinants will grow on the medium containing both the antibiotics, in this case one antibiotic resistance gene helps in selecting the transformants, कुच भी लिखा हुए, gene gets inactivated due to insertion, और एंडियान है, अब ये इन्हों ने, PUC8 vector की बात लिखी हुए, बट PUC8 vector नहीं mention किया हुआ, चिक है, और उसमें, आप देखो, PUC8 vector को mention किया हुआ, बट, नहीं पर भी नहीं बता है कि PUC8 vector में अच्छा antibiotic ampicillin के लिए resistance gene होता है, मैंने किसी और बुक से पढ़ा, बहुत पहले, जब मैं इसको समझने कोश्च कर दी, तब मुझे समझ मैं है था, NCRT में clearly diagram होना चिए, PUC8 vector का, ampicillin resistance gene के साथ, lagzat gene के साथ, और properly उसकी colonies बना के दिखाई होने चिए, तब हम कह सतते हैं कि NCRT really में एक बच्चे को support कर रही है पढ़ने के लिए, जो बच्चा जिसके पास help नहीं है कहीं हों से समझने के लिए, selection of recombinants due to inactivation of antibiotics is a cumbersome procedure, क्योंकि आपको दो plates करनी पढ़ती है, therefore alternative selectable markers have been developed which differentiate recombinants from non-recombinants on the basis of their ability to produce color in presence of a chromogenic substrate, यह X-gal की बात कर रहे है, chromogenic substrate में बचलर देने वाला substrate, in this, a recombinant DNA is inserted within the coding sequence of an enzyme beta-galactosidase, this results in inactivation of the enzyme, beta-galactosidase का जो gene है वो inactivate हो जाएगा, for synthesis of this enzyme, which is referred to as insertional inactivation, उसकी insertional inactivation हो जाएगी beta-galactosidase की, the presence of a chromogenic substrate gives blue colored colonies, if the plasmid in the bacteria does not have the insert, presence of insert results in insertional inactivation of this gene, and the colonies do not produce color, they are identified as recombinant colonies, question देखते हैं, NEET 2023 में question आई वाएगा, which of the following is not a cloning vector, yak cloning vector है, PBR 320 बाक है, probe नहीं है, probe क्या होता है, probe होता है, जब आपको कोई piece of DNA ढूंडना होता है, ऐसे आप जल येक्टोफरसस करते हो, येक्टोफरसस में ऐसे DNA होता है, आपको कोई piece of DNA ढूंडना है, इसमें से कोई fragment ढूंडना है, आप इन fragments को nitrocellulose sheet पर transfer कर लेते हो, जैसे हम blotting कहते हैं, नाइट्रो cellulose sheet पर आपने transfer कर लिए, फिर आप उसको piece of DNA को ढूंडने के लिए, इसका complementary piece of DNA बनाते हो, complementary piece of DNA बनाते हो, लेकिन ये radioactive होता है साथ में, तो ये complementary जाके इस पर लग जाएगा, ठीक है, फिर आप इसली ढूंड लेते हो, कि radio activity इन में से कहां लगी हुई है, radio activity फर्स सेग्मेंट में लगी है, फो प्रोब कहते हैं, प्रोब का English meaning है, to find something, ठीक है, इवन जब, मतलब बहुत ही common word है प्रोब, जैसे आप medical procedures में देखते हैं कि, जैसे कोई आपने कोई instrument मुझ में डाला, तो भई प्रोब बोल देते हैं उस instrument को, हम प्रोब कर रहे हैं ऑन दे, गुंड है ऐ हैं वी सी समेजन को, फो प्रोब इस प्रोब ईयुड डे ठीक है, अट पीस अटन पीस तेनल आफ पीस अटन आप रहे हैं, थू आंपलिक स्ट्राइनरान एक selectable marker के रूप में use हो जाता है, जो transformation, यह PBR 322 के लिए specifically नहीं है, यह एक general statement है, जो उन्होंने उपर दी हुई थी, selectable marker वाले paragraph में, कोई भी antibiotic resistance gene as a selectable marker use हो सकता है, यह भी सही है, दोनों का आपस में कोई link नहीं है, तो correct explanation तो नहीं है, but both of them are correct, यह 2022 का question है, 2022 में फिर से question है which of the following is not a desirable trait of a cloning vector, presence of origin of replication है, presence of marker gene, marker gene मतलब seleptical marker presence of single restriction enzyme site, presence of two or more recognition sites, तो थोड़ा confusion है, एक recognition site के लिए बोल रहे हो हो, एक restriction enzyme के लिए पूछ रहे हो, यह बहुत सारों के लिए पूछ रहे हो, यहाँ पे हमें वो लाइन याद रखने है, in a cloning vector preferably a single restriction site should be present तो यह सही है basically यह एक restriction enzyme के बारे में पूछना है कि उसकी एक होनी चाहिए यह multiple होनी चाहिए यह नहीं होनी चाहिए एक restriction endonuclease की बात करे तो तो आपने वो लाइन याद रखने है very few, preferably single recognition site should be there for each restriction endonuclease plasmid this, this, this has PST1 restriction enzyme within gene ampicillin that confers ampicillin resistance if this enzyme is used for inserting a gene for beta galactosidin production and there you can insert an equalized strain okay यह example based question आपसे चाहिए चाहिए कि आपो कितनी knowledge यह PBR 322 है यह आपका ampicillin resistance का gene है okay now I need this आपका ampicillin resistance का gene है से आपको I hope यह दिख रहा है blue पे blue दिखना थोड़ा मुश्किल है बद चलो you can see यह ampicillin resistance का gene है and यह से this is tetracycline से है अब हो क्या कह रहा है PST पे काट रहे है हम ठीक है जो कि ampicillin resistance के gene को destroy कर देगा यहाँ पे PST की side यहाँ पे है PVU PST यहाँ पे sorry यहाँ पे PST उपर PUV है ठीक है अब हमने यहाँ पे एक gene गुसा दिया beta-galactosidase का अब आपने इससे डरना नहीं कि मैं यह beta-galactosidase तो वो PUC8 vector का गया कोई बात नहीं वो सिर्फ यह कह रहा है कि beta-galactosidase का gene यहाँ पे कुसा दो is used for inserting a gene for beta-galactosidase that means मेरा ampicillin resistance तो गया मेरा beta-galactosidase का gene मैं यहाँ डाल दिया मतलब मेरा gene of interest डाल दिया basically beta-galactosidase कुछ निया मेरा gene of interest है डाल दिया ampicillin मेरा हट गया resistance ठीक है and the recombinant plasmid is inserted in E. coli और यह plasmid हमने फिर E. coli में insert कर दिया ठीक है it will not be able to produce a novel protein with a dual ability पता नहीं क्या कहना चाहरा है it will not be able to confer ampicillin resistance to the host cell ठीक है यह सही है कि host cell को ampicillin resistance नहीं मिलेगा क्योंकि ampicillin का आपने point काट दिया ठीक है the transformed cell will have the ability to resist ampicillin ampicillin को नहीं resist कर सकता है of host cell host cell का lysis क्यों होगा host cell मर क्यों जाएगा lysis मतलब breakdown नहीं होगा सबसे सही statement है हमारे पास यह वाला it will not be able to confer ampicillin resistance to the host cell ठीक है जी क्योंकि ampicillin का वो कट चुका है पहला statement है it will not be able to produce a novel protein with dual ability यह शायद इस protein की बात कर रहे है इस enzyme की बात कर रहे है beta-galactosidase की बात कर रहे है वो प्रद्यूस कर रहे है ठीक है चाहिए आपको यह नहीं भी समझ में है तो भी आपको clearly बाह चल रहा है कि यह वाली चीज सही है ठीक है 2020 the sequence that controls the copy number उसको क्या बोलता है ORI copy number ही पूचहा है ORI करता है ठीक है 19 a selectable marker is used to help in eliminating non-transformants so that the transformants can be identify gene for desired trait in an alien organism desired gene भूणने के लिए थोड़ब होता है select a suitable vector no make a gene on a chromosome for isolation no mark a gene on a chromosome नहीं एक ही चीज़ के लिए यूज़ होता है selectable markers transformants और non-transformants को अलग करने के लिए recombinants और non-racombinants को separate करने के लिए 2018 which of the following is commonly used as vector for introducing a DNA fragment in human lymphocytes animal cells में कौन vector use होता है हमारा retroviruses use होता है disarmed retrovirus use होता है 17 a gene whose expression helps to identify transformed cell is known as आपको transformed cell ढूणना है ऐसे gene को हम क्या बोलेंगे vector कहेंगे plasmid कहेंगे structural gene कहेंगे या selectable market या structural gene वो होता है जिसमें से actually जो की protein में express होता है तो 016 which of the following is not a feature of plasmids transferable, single stranded, double stranded DNA independent होता है आपको बनाने में 5-6 गंटे जादा लग जाता है 100 question बनाने में और पूरे 30-32 chapters आपको जिस प्राइस पर दोंगी मदलब आपको भी खुद भी विश्वास नहीं होगा मुझे खुद नहीं विश्वास होगा मुझे खुद नहीं विश्वास होगा बट मैं सोच तो की this is the right thing to do तो मैं करूंगी मैं बताती हो आप लोगंको आप समझ की कैसे questions आ रहे हैं आप सारे के सारे सारे सौल कर पाये हैं विच वेक्टर कें क्लोन ओनली स्मॉल फ्राइमेंट अभी बड़े करते हैं तो बड़े-बड़े करते हैं इवन कॉस्मेट भी बहुत बड़ा करता है Plasmid छोटे-छोटे pieces of DNA को copy करने के लिए होता है आप सारे के सारे question कर पाएंगे अगर कोई बहुत पुराना question है तो और वो अभी NCRT में नहीं है तो उसके लिए आपने डरना नहीं है जो अब आएगा, जो अब आपके NCRTs में हैं वो सब आप solve कर पाएंगे कि भाया, जो plasmid है वो आपका gene of interest carry भी कर ले माल लो आपने जैसे कैसे plasmid में अपना gene of interest डाल दिया तो भी उसको host में डालना बहुत मुश्किल है transformation is not easy it is not easy तो आपको इस host cell का torture करना पड़ता है थोड़ा दो तरीकें torture करना है क्योंकि DNA is a hydrophilic molecule so it cannot pass through the cell membrane easily so how can a bacteria take up recombinant plasmid कैसे लेगा यह अब इसके दो तरीके हैं अब इसका torture होगा एक तो यह simple सा है electroporation, इसको लगा दो shock, shock लगा लगा यहाँ पर electricity pass कर दो इसके अंदर से जैसे ही इसके अंदर से electricity pass करोगे इसकी cell membrane में बड़े बड़े छेद हो जाएंगे और यह transient pores है transient pores का मतलब ही होता है कि बनेंगे और फिर बंद हो जाएंगे transient pores बनेंगे और यह चुपचाप इन पोर्स से अंदर घुस सकता है इस method को electroporation बोलते है यह NCRT में अभी electroporation नाम नहीं दिया हुआ बड़ आपको पता हो जाएंगे दूसरा method है वो भी torture ही है लेकिन इतना बड़ा torture नहीं है यह आप host cell को plasmid gain कराना चाहते हो आप वो ही transient pores बनवाएंगे हम इसमें transient pores कैसे बनेंगे थोड़ा तरीका लगए पहले इसको हम ट्रीट करेंगे divalent iron से divalent iron मतलब 2 valency वाला iron generally हम calcium chloride से treat करते है calcium chloride मतलब divalent iron है फिर आप इसको heat shock देते हो heat shock एस देते हो आप पहले इसको बरफ में रखते हो यह कांप जाता है विचारा ठंड हो जाता है और एकदम से फिर इसको आप heat देते हो बहुत सारा तो इसको आप ऐसा जो हो रहा है उसमें फिर से इसके transient pores बन जाएंगे और यह आपका plasmid easily gain कर जाएगा ठेक है तो दो तरीके हैं bacterial cell has to be made competent इस तरीके को bacterial cell के इस torture को host के इस torture को host has to be made ready to accept the plasmid ready to accept outside DNA इसी प्रोसेस को competent बनना कहलाते हैं अब तुम्हें काओ कि मैं तुम्हें first लियाओंगी class में तो आपको इतना competent भी तो बनाना पड़ेगा पहले मुझे क्या first आ जाओ तो मैं कहरे हूँ कि मेरे host में मैं प्लास्मिट डाल दूंगी तो पहले host को इतना competent भी तो बनाओ कि ये प्लास्मिट को गेन कर ले तो इसको इतना competent बनाने का एक तो आपको बतावने चाहिए competent बनाने का मतलब क्या होता है अब आपको समझ में आ गया you make the cell ready for you know for it to take the plasmid आपको competent बनाने है उसके दो तरीके हैं competent बनाने के एक तो इलेक्ट्र पॉरेशन शॉक लगा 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 और दूसरा आप डाइवलेंट आयन से करो और आप फिर उसके बाद हीट शॉक दो आइस में हीट में आइस में transient ports बनेंगे प्लास्मिट अंदर समझ में आगे competent host बनाने का मतलब क्या है then एक और बात जो मुझे host के बारे में आपको बतानी है वो ये है कि कभी-कभी आप ये आप लोग पढ़ लोगे इसमें कोई दिक्कत नहीं है अच्छ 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 नहीं नहीं एक चीज एक चीज बतानी हो जाए competent वाली बात हो गए मैं आपको एक और बात बताने चाहती हूं कभी-कभी आप अपना gene of interest क्याते हो कि मुझे तो नहीं यूज करना vector vectorless transfer भी आप करने की कोशिश कर सकते हो तो ये दो topics actually host में आते हैं जिसे पहले आपने restriction enzyme पढ़ा उसके topics पढ़ लिए फिर आपने बढ़ा cloning vector, cloning vector में आपने पढ़ा कि किस के लिए कौन सा cloning vector चाहिए cloning vector की 3 properties पढ़ी आपने good features पढ़े फिर आपने 2 cloning vectors के बारे में पढ़ा PBR 322 और PUC 8 vector तो cloning vector के आगे 3 parts हैं जो आपने पढ़े हैं कि हम host पे आए host पे हमने पहला पार्ट पढ़ा कि host को competent कैसे बनाना है electroporation और उससे dialant iron से अब हमने पढ़ना है कि क्या हम host में vectorless transfer भी कर सकते हैं कर सकते हैं बेटा दो तरीके हैं एक plants के लिए और एक animals के लिए कोशन आता है इससे animals के लिए अब मैं आपको दो नाम बता रही हूं आप बताना कौन से plant में करो कौन से animal में एक है micro injection एक है gene gun तुम्हें लगता है तुम्हें gun से कोई animals को मारने देगा जेल हुजाती है बटा री ट्रंक्स पर कोई दिक्कत नहीं मरते भी नहीं plants के ही होता है इसको बायोलिस्टिक्स भी कहते है आपने ऐसी याद रखने है जब भी gene gun animal में डालने का कुमन करें तो आपने याद रखने animals को आप गन से नहीं मार सकते है micro injection pretty simple question आ जाता है free के char number आपको मिल जाते है plants में क्या होता है आप plant cell में high velocity से अपना DNA फैक के मारोगे या आपका gene of interest है gene of interest है gene of interest है इसको फैक के मारोगे जोर से गन की तरह कि ये आप hope करोगे कि बस इतना ही जोर से मारना है कि इतना दीरे भी नहीं मारना कि बस यहां पर अटक जाए इतना जोर से भी नहीं मारना है कि ये nucleus में चला जाए and then you will pray to God कि ये यह यहां पर join कर जाए क्योंकि इसके पास अपना ORI तो है नहीं ORI तो इसने यह यूज करना है यह इसका ORI तो आप यह होप करते हो कि मुझे इतनी स्पीड से मारना है कि यह बस nucleus में आ जाए और nucleus में आके इससे जुड़ जाए वह यह trial and error की बात है हो जाता है नहीं भी हो जाता है बार-बार करते हो कभी नगभी तो होई जाएगा तो आपने एक instrument बनाना है जो कि of course labs में बना हुआ है और वह फैक के मारेगा लेकिन आपने सिर्फ अपने DNA को ऐसा हवा में नहीं उड़ा देना है पहले इसको थोड़ा bullet की तरह पहले इसको बनाओ तो सही तो आप क्या करोगे आप एक piece ले लो पहले you take a piece ऐसे bullet बनाओ पहले इसकी तेक है यह bullet आप यह तो gold की बनाओ यह tungsten की बनाओ इतना महेंगा metal यूज करोगे आप लेकिन करना पड़ता है ठेक है फिर उनने करके देखा होगा और कोई metal नहीं काम कर रहा होगा फिर आप अपना gene of interest इसके ओपर लपेट दो ऐसे है ठीक है आपकी bullet बनगी फिर आप इसको मारो इसमें and then आप यह hope करो कि आपकी bullet रह जाए side में यह आपकी bullet रह गई और यह आपका gene of interest हो जाए side में और यह gene of interest यहां से ऐसे जाके चिपग जाए इसे gene gun कहते है, biolistics भी कहते है plants के लिए यूज की जाती है, यह question आजाता है, इस पे gold tungsten पे question आजाता होता है, किसके लिए use होता है animal या plant उसके लिए question आजाता है, micro injection is pretty simple, इसमें कोई ऐसा हमने वो नहीं करना है violent काम नहीं करना है we will just take a cell and we will put it under microscope and आप एक micropipet लेके microscope के नीचे, micropipet होती है बहुत पतली, बहुत पतली, मतलो cell के अंदर ही ऐसे घुश जाएगी आपने अपनी micropipet ऐसे घुसा दे नहीं है नूकलिस के अंदर ही घुसा दे नहीं है यह micropipet है pipet होता है जब आप लाब में जाओगे तो आप देखो कि pipet होता है, पतली सी ग्लास की नाली होती है जिससे हम जैसे हम लोग के mystery lab में करते हैं आप थोड़़दा chemical ले सकता है यह निकी वो chemical पी जाओ वो थोड़ा सा उपर ऐसे आजाएगा और फूक मारो के तो वो chemical पीरा कहीं पर निकाल भी सकता है तो वो properly measure करने के लिए होती है वैसे pipet में आप लो एक ml कोई liquid लेना है तो आप pipet में ले तो ऐसे करके ठीक है ठीक है अपना gene of interest इसमें भरना है और आपने इसमें डालने की कोशिश करने है तो white में बनाना था मुझे और then you hope to god कि आप यहां पर ऐसे इसको deliver कर दो और यह दिर दिरे आपका ऐसे चिपक ही जाए इससे आके चिपक जाए समझ में आगे है बोट अफ दिस बोट अफ दिस यू अद़स्टाइज ऑके इसमें पर आपका बहुत प्यार से पढ़ सकते हैं इसमें कुछ है नहीं है एक है ठीक है नेक्स चलते हैं In Gene Gun method used to इंट्रूस alien DNA into host cells Microparticles of dash metal वो जो bullet si tii microparticle वो कौन से उसका use किया गया है 2023 में ही आके हटा है ये question तो 2024 में तो नहीं आएगा ये question 2017 DNA fragments are negatively charged neutral either positive or negatively charged depending on size इस topic में क्यों डाला है question क्योंकि इसमें बताया है DNA negatively charged है तो easily अंदर नहीं घुसता तो आपको competent बनाना पडता है 12 12 for transformation microparticles coated with DNA to be bombarded with gene gun are made up of same question gold and platinum biolistics gene gun is suitable for disarmed pathogen vectors vector to use ही नहीं होता है na gene gun में transformation of plant cells construction of recombinant DNA vector to use ही नहीं होता है DNA finger 2012 question चलिए सब कुछ पढ लिया अब gene of interest को काटने से लेके उसको vector में डालने से लेके डालने के लिए जो यूज किये गए enzymes and restriction enzymes and DNA ligase लेके vectors के प्रकार, vectors की properties से लेके host cell कैसा होना चाहिए से लेके, vectorless transfer क्या होता है आपने सब कुछ पढ लिया है अब इस chapter का last part आ गया है कि हमें एक foreign gene product बनाना है ultimately मेरे पास एक cell है जिसके पास मालो यह कोई bacterial cell है अब इसके पास किसी और का gene आ गया है यह plasmid है और इसमें हमारा gene of interest आ चुका है gene of interest है अब मुझे इसको ultimately मैंने कहना है भाई तू अब मुझे प्रोटीन बनाके दे मेरा recombinant protein बनाके अब आप दीजिए क्योंकि अब बहुत हो गया है बहुत मैंने महनत करी है आपको बनाने में आपको सिलेक्ट करने में आप तो इतने सारे host cells के बीच में गूम हुआ थे ऐसे cells जिनके पास plasmid ही नहीं है ऐसे cells जिनके पास plasmid है लेके मेरा gene of interest नहीं है मैंने आपको बहुत मुश्किलों से ढूंडा है रीकॉंबिनेंट ट्रांसफोर्मेंट से लही अब मुझे चाहिए इससे रीकॉंबिनेंट प्रोटीन तो यह जो पूरा टॉपिक है यह इसके उपर है बहुत छोटा टॉपिक है बहुत प्यार से आपको समझ में आ जाएगा सुनिये इन अल्मस्ट और रीकॉंबिनेंट टेक्नोलोजीजीज आप प्रोटीन ही बनाना चाहते है अगर किसी होस्ट में किसी और इन और गानिजम का जीन आ चुका है तो वो है तिलोगस होस्ट कहलाएगा और ऐसा अगर प्रोटीन बन रहे है तो उसे रीकॉंबिनेंट प्रोटीन कहा जाता है ठीक है जी, आईए बात करते हैं, अब मुझे क्या करना है, बेसिकले, मुझे क्या करना है, मुझे एक बरतन लेना है, और मुझे इसमें डालना है nutrient medium, nutrient medium मतलब बैक्टिरिया को जो भी खाने में अच्छा लगे, nutrient medium मुझे डालना है इसमें एक carbohydrate source होगा source होगा और क्या चाहिए बेक्टिरिया को पुछ मिनरल्स चाहिए हो सकते हैं ताकि वो अपने enzymes वगरा बना सके यह सब डाल दिया मैंने फिर मुझे चाहिए क्योंकि इसमें बेक्टिरिया को ग्रोव करते हम यहाँ पर डाले है जिससे कि हम स्टेराइल एर perfectly स्टेराइल एर कायृ क्यों बढलें गे हम भीढ़िया एर में भी तो बेक्टिरिया है अगर हम मैं नॉर्मलैया दौँ तो यहाँ तो दूसरा बेक्टिरिया हुज ये अपे सब खाना मिल रहा है, सब कुछ मिल रहा है, तो एर से तो और बेक्टिरिय भी आ जाएगा, तो मैं सटराइल एर डालूगी ता कि कोई अब ये आ गया बायो परसेस इंजिनेरिंग, बायो परसेस इंजिनेरिंग में क्या होता है, आप ऐसे महाल बनाते हो इतना स्ट यहां से पूरा कवर्ड है मैं तो मतलब एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन बना के बता रहे हूं यह सब कुछ कुछ कवर्ड है कि देन आप एक कुछ मिक्सिंग के लिए यहां पर कुछ रख लो जैसे कि आप यहां पर ऐसे ऐसे ब्लेड से लगा लो ऐसे लगा लो यहां पर एक मोटर लगा लो आप तो हैसे घूमेंगे तो यह प्रॉपर कर देंगे, मेरा recombinant protein बनना यहां पर शुरू हो जाएगा, तो बैटा, अगर एक जगह पर बैक्टीरिया उगता रहेगा, तो यहां पर दिक्कत हो जागी, यहां पर air की भी कमी हो सकती है, बैक्टीरिया अगर जंदा रह रहा है, खाना खा रहा है, तो वो जोड़ेगा, तो यह वेस्ट मेटीरिया इसकी डेथ हो सकती है, जैसे येस्ट अपने ही वेस्ट मेटीरिया इथन आल से मर जाता है, तो यह इसको घुमाने के लिए, ताकि यह बैक्टीरिया हर जगे फेले, ऐसे हर जगे फैले और इसको proper air मिलती रहे और proper उसको nutrition मिलता रहे तो अब हमने ये काम करना रहा है एक ऐसा हमने vessel बनाना है जिसमें हमने फूड मैटीरियल को प्रोटीन में कंवर्ट करने की कोशिश करने इतने pH पे ही बेक्टीर्या होगए." तो आप बार-बार सैंपल लेते रहो, फिर देखते रहो इसका pH ठीक है, अगर मालो जादा acid ही कुर रहा है, तो थोड़ा base मिला दो, या जादा base ही कुर रहा है, थोड़ा acid मिला दो, ताकि इसका pH बढ़िया रहे, यहां से आप सब कुछ चेक करते रहोगे, A, R, R, E, बढ़ या, bio-reactors कहते हो, ठीक है, लेकिन industrial scale पे लेके जाने से पहले, आप क्या करोगे, इसको आप पहले pilot production कर लोगे, pilot production क्या होता है, आप देखा है, जब भी कोई series Netflix पे शुरू होती है, तो वो सीधा series ने शुरू होती है, पहले एक pilot आता है, pilot का मतलब होता है, कि हम एक episode निका पूरा पनाएंगे, इस series को पूरा पनाएंगे, pilot का मतलब होता है, तो चेक की सब सही है, तो पहले आप इसका pilot production करते हो, इन लाब, आप एक, मानलो, छोटी सी, आप एक shake flask ले ले लेते हो, shake flask क्या होता है, ऐसे flask होती है, वो एक चीज पैसे पढ़ी होती है, यह ऐसे- प्रॉपर मिक्सिंग के लिए, जैसे यहाँ पे तो बायो रियाक्टर में तो आपने पूरा यह mixing के लिए impeller लगा दिया, यह ऐसे-से mix कर रहा है, अब shake flask तो छोटा से है, इसमें मिक्सिंग के लिए आप इसको shaker पर रख देते हो, यह ऐसे-से shake होती रहती है, हल टाइम, यह shake होती रहती है, और इसमें आप अपना bacteria होगा आकर देख लेते हो, और आप देख लेते हो कि अच्छा, इतना अगर मैं अपना food material डाल रही हूँ, मेरा इतना पैसा लग रहा है, तो मुझे इतना प्रोटीन मिल रहा है, ठीक है, और फिर मुझे इतना प्रोटीन इतने काल रही हूँ, और मैं बेच पा रही हूँ, तो आपको लगा ठीक है, मिझे दस गुना फायदा है, फिर आपको scale कर लोगे, आप एक बार आप लाब में करके देखोगे, अगर आपको सही लगेगा, फिर आप पूरी एक factory खरीद होगे, या आप हायर करोगे, बड़े- लगेगा, तो दस करोड कर भीगेगा, तो आप उसको industrial scale पे लेके जाते हो, यह होता है pilot production का मतलब, कि आप लाब में थोड़ा सा प्रडियूस करके देख लो, कमझ में आगया, दोनों में कॉंसर्ट सेम है, शेकर फ्लास्क में भी, और बायो रियाक्टर में भी, बेक्टिर इतनी अच्छी mixing नहीं है, इसमें mixing अच्छी, इसमें aeration अच्छी, इतनी अच्छी aeration नहीं है, और क्या-क्या फायदे हो सकते हैं, मैं चाहती हूँ, आप यह गूगल से पता करिए, मुझे पता है, मैं चाहती हूँ, आप खुड ढूडो, आप ढूडो, और आप कॉमेंट section में पताइए, मैं इसके लिए एक अलग से short बना दूँगी, ठीक है, कि यह फायदे होते हैं, तो आपको आंसर तो ultimately पता चली जाएगा, पुड मैं चाहती हूँ, उससे पहले आप खुड रिसर्च कीजिए, पहली बात हमारी over हो गई, कि भई यह industrial scale क्या होता और pilot production क्या ह देन, दूसरी बात, आप दो प्रकार के cultures method अपना सकते हैं, चाहे आप अपनी industry में कर रहे हो, चाहे आप lab में कर रहे हो, ठीक है, culture करने का तरीका, एक को बलते हम batch culture, BATCH, एक को बलते हम continuous culture, batch culture में आप एक बंद डब्बे में जितना आपने fixed nutrition डाल दिया, fixed nutrients डाल दिये, ठीक है, आपने air डाल दिये, यह तो सब ही है, air wear तो ही है बेटा, सब कुछ है, fixed nutrient है, यहाँ पे आपने mixer डाल दिया, ऐसे mixer डाल दिया, सब कुछ हो रहा है, लेकिन आप अब इसको तब तक नहीं बंद करोगे, जब तक यह सारा nutrition medium, बैक्टीरिया खा ने ले और ग्रोएगा और प्रोटीन बनाएगा, यहाँ पे बैक्टीरिया ग्रो रहा है, यहाँ पे आपका प्रोटीन बन रहा है, यहाँ पे आपका प्रोटीन बनाएगा, जब तक सारा nutrition medium खतम ने हो जाता, तक आप बन ने करोगे, अब इसमें क्या है, इस culture में थोड़ी दिक् बैक्टिरिया से दो ही बैक्टिरिया बन सकता है, लेकिन अगर हजार बैक्टिरिया है, तो उससे 2000 बैक्टिरिया बनेगा, जैसे वो माई हमाई टासस करेंगे, है ना, तो एकदम से ऐसे log phase आएगा, लेकिन फिर क्या होगा, नूट्रिशन की कम ही होने लग जाएगी, ठीक है और बैक्टीरिया का waste material बढ़ता जाएगा, ठीक है, बैक्टीरिया ठीक है, विल accumulate waste अलसो waste also, plus साथ में खाना भी खतम हो जाएगा, तो इनकी growth धीरे-दीरे ऐसे खतम हो जाएगा, तो आपको यहाँ पर जब यह आ जाएगा तो आपको यह रोकना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप नहीं रोकरे, तो फिर तो waste इतना बढ़ जाएगा, यह नीचे भी जा सकता है तो यह होता है batch culture, कि आपने एक बार बंद कर दिया, फिर जब तक पूरा nutrition medium नहीं यूज हो गया, तक आपने नहीं खोला तेक है, continuous culture में होता है, यह ज़्यादा efficient है, continuous culture में क्या होता है आप continuously new medium डालते रहते हो, fresh medium डालते रहते हो, ताकि खाने की कमी ना हो आप continuously fresh medium डालते रहते हो, ताकि कभी भी बेक्टीरिया के पस खाने की कमी ना हो और आप continuously यहाँ से remove भी करते रहते हो, removal of product, जो आपका protein है, plus waste, plus bacteria, सब कुछ आप निकालते रहते हो यहाँ से आप निकालते रहते हो, ताकि बेक्टीरिया की concentration कभी भी जादा ना हो यहाँ पे, और कभी भी food की कमी ना हो, कभी भी भी भीड़ना हो, कभी भी waste material इतना जादा ना हो, कि बेक्टीरिया मरने लग चाहे इससे आपका product भी आपको मिलता रहते हैं, लेकिन product गंदा है, product में waste भी मिला हुआ है, जो आपका protein है, वहीं पे बेक्टीरिया का waste है, वहीं बेक्टीरियल सेल है, सब गंदा है, तो आपको basically बेक्टीरिया करना पड़ेगा इन सब चीजों से, इसको बलते है, continuous culture, कि continuously चीज नीचे नी आएगा यह, क्योंकि प्लाट्यू आई रहा, यहां पे तो प्लाट्यू आगया ना जैसे, यहां पे प्लाट्यू आई नी रहा, क्योंकि ना तो खाने की कमी है, ना भीड जादा हो रही है, ना waste material एक्टीरियल एक्टीरियल आप सीज़े नीचे से निकालता रह यह, लॉग यह, एक्स्पोनेंशल पे रहना चीए, हम क्यों प्लाट्यू फेस में है, ले रहे है, नेक्स्ट टॉपिक जो बायो रियाक्टर्स में है, वो यह है कि भाया, बायो रियाक्टर्स कितने प्रकार के होते हैं, बायो रियाक्टर्स कितने प्रकार के होते हैं, बा raw material को specific चीज़ों में convert करने के लिए, raw material को खाएगा cell और specific चीज़ों में convert करते का मतलब product बना देगा साथ, लेके, bioreactors में आपको NCRT दो प्रकार के bioreactors दे रही है, simple stirred and spar stirred, stirred हैं दोनों bioreactors, stirred क्या होता है, being, mix, stir करना, stir करते हैं, जिसे आप चम्मत चीनी डालिए, फिर उसको spoon से stir कीज़े, stir करना होता है, mix करना, being mixed, stir का मतलब होता है, being mixed, तो obviously, bioreactor है तो वो mix तो हो ही रहा है, तो उसमें चीज़े mix हो रही है, लेकिन एक है simple stirred, एक है sparsed stirred, इन में सिर्फ एक ही distance है, एक ही difference है, पहले मैं आपको simple stirred दिखा दू, फिर मैं आपको sparsed stirred में जो difference है, वो मैं आपको बता देती हूँ, आईए, यह पढ़ लेंगे, आप यह देखिए, this is a simple stirred bioreactor, जैसा कि मैंने बताया था, आपके पास एक container है, उसको बिल्कुल हमने sterile रखना है, steam for sterilization, continuously यहाँ पर steam डाल रहे हैं यह ताकि कोई भी और कोई bacteria यहाँ पर ग्रो ना कर सके, लेक है, then sterile air आपके एंटर हो रही है, culture broth मतलब आपका जो culture है, bacteria है, प्लस उसका जो food है, उसका mix हो रहा है, यह impellers है, flat bladed impellers की घुमाने के लिए, mixing के लिए, अगर मैं word stir use कर रहे हूं, तो मैं stir word क्यों use कर रहे हूं, इनकी वज़े से use कर रहे हूं, यह stir कर रहे हैं, घुमा रहे हैं, घुमा रहे हैं, दिरे-दिरे, foam breaker क्या है, वो यह impeller उपर यहाँ पर जाग बन जाएगी, उस ज्वाग को destroy करेगा, यहाँ से घुमा रहे है, यहाँ से घुमा रहे है, यहाँ पर, of course, यहाँ पर मोटर है, इसके भी, difference क्या है, simple stir और sparse stir में, पहली बात तो base का difference है, इसका curved base है, better mixing होती है, curved base है, इसका है flat base, लेकिन वो एक बहुत बढ़ा difference नहीं है, बहुत बढ़ा difference यह है, कि इसमें air जो डालने के लिए, इसकी air normal आ रही है, अराम राम से air निकल रही है, इनोंने air डालने के लिए, एक sparger रखा हुआ है, यह वाला जो यह चीज है, यह sparger है, sparger में बहुत सारे छेद हैं यहां पर, ऐसे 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 और यहां से बहुत जोर से bubbles के रूप में air निकल रही है, तो यहां air सिर्फ air supply का ही काम नहीं कर रही, यहां पर वो air mixing का काम भी कर रही है, ठीक है, तो ब्रॉथ is being mixed by air also, air also, अच्छे से mixing हो रही है air की, तो यह अच्छली में better mixing है, इससे भी इससे, तो सिर्फ impeller से mixing हो रही है, इसकी impeller से भी mixing हो रही है, साथ में sparger से जो air निकल रही है, bubbles उससे भी mixing हो रही है, ठीक है, देखो यहां पर क्या लिखा है, increase surface area for oxygen transfer, जिब उपर हवा जाएगी, निच्छे से bubbles निकल रहा है, तो surface plane तो नहीं होगा, ऐसे, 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 पानी का surface ऐसे सरहेगा, तो air trap भी हो रही है यहां से, air अंदर trap भी हो रही है, ठीक है, अगर air trap हो रही है, तो और ज्यादा bacteria को air मिल रही है, और ज्यादा अच्छी mixing हो रही है, और ज्यादा air भी मिल रही है bacteria को, bubbles dramatically increase the oxygen transfer area, then bubbles से, जो bubbles के अंदर जो air है, वो ज्यादा अच्छी तरीके से bacteria को मिल रही है, कि इसमें, मैं summarize कर रही है, जो मैंने बोला है, इसमें air नॉर्मल रूप से ना देखे, air bubbles के रूपे बहुत forcibly नीचे से मारी जाती है, जिससे एक फाइदा ये है, कि अच्छी से mixing हो जाती है, दूसरा फाइदा ये है कि bacteria को जादा air मिलती है, कैसे जादा air मिलती है, एक तो जो उपर सर्फेस एरिया बनता है, उबडखावड उससे air trap होती है, अंदर की साइड, और सो जब bubbles निकलती है, तो bubbles का खुद का सर्फेस एरिया काफी जादा होता है, तो यहां से easily जो oxygen है, जो air है, वो बेक्टिरिया को मिल जाती है, क्योंकि bubbles का सर्फेस एरिया काफी जादा होता है, यह फाइदा है sparsed का simple stud के ऊपर, आप समझ गए? simple stud, tank bioreactor, sparsed stud, ठीक है? sparsed stud में क्या है? sterile air bubbles are sparsed, ठीक है? यह आपका bioreactors का topic हो गया, पूरा, यह आप सब पढ़ लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, नाओ, आपको मैं कोईशन कराते हूं, फिर लास्ट टॉपिक करते हैं, डाउंस्ट्रीमिंग प्रोसेस, एले आपको थोड़े कोईशन कराते हूं, आजो, इसमें बढ़ते हो, जब आप वो बनाते हो, सिटी का जो होता है, मुनिसिपल वाटर है, उसको क्लीन करने के लिए, जब आप वो बनाते हो, प्रोजेक्ट्स बनाते हो, सेंपल कोईशन 2019 में देखो, फाल तो किए चार नमबर है, प्रोजेक्ट्स बनाते हो, कि सब कुछ मिक्स होता है, कहीं पे भी अनरॉबिक कंडिशन ना बने, आपका बेक्टिरिया एक ही जगे जाके बस यहीं पर प्रडक्शन करेगा, तो यहां पर सारी औक्सिजन यूज़ कर लेगा, वो अनरॉबिक कंडिशन बन जाएगी, स्टरिंग से, वो प्रॉपर हर जगे एर और फूड पहुंचेगा, तो अरॉबिक कंडिशन मेंटेन करने के लिए स्टर किया है, हमने, 2010, स्टर्ड टैंक बाइयर्क्टर्स हैब बन डिजाइड फॉर सेम कोश्चन, इन सेम रिपीट में कौन कोश्चन देता है भाई, 2016 वारों ने 2010 का कोश्चन उठाया हुआ है, ठीक है, अब आजाओ, डाउन स्ट्रीमिंग प्रॉसेस पे, यह क्या स्टेप्स है, मैं आपको बता देती हूँ, डाउन स्ट्रीमिंग प्रॉसेस क्या होता है, तेखो बेटा, जब आप बायो रिएक्टर के अंदर हो, आप तो क्या, बेक्टीरिया है, आप तो क्या ही करोगे बायो रिएक्टर के अंदर, तो यहाँ पर, एक्स्प्रेशन ओफ, डीनने हो रहा है, तो प्रोद्यूस प्रोटीन, expression of DNA का मतलब क्या होता है expression of DNA का मतलब होता है DNA से RNA बनना, RNA से प्रोटीन बनना यहाँ पर expression of DNA हो रहा है इस बायो रियक्टर के अंदर this is a बायो रियक्टर ठीक है now इसको बायो सिंथेटिक फेज भी कहते है जब कोई प्रड़क्शन हो रही है वहाँ से expression हो रहा है इसको बायो सिंथेटिक फेज भी कहते है बायो सिंथेटिक फेज होने के बाद आप यहाँ से पाइप लगापते हो और यहाँ से सारा मेटीरिल बीच में निकालते हो अब भाया जो आपके पास आया है आप भो भी तो देखो इसमें क्या क्या है इसमें प्रोटीन है प्लस इसमें वेस्ट है प्लस इसमें डेड सेल्स है क्या क्या नहीं है इसमें आपको अगर अपना यह जो इंसुलिन अपने मानलो प्रड्यूस किया है इकोलाई में, इसको अगर आपको human being को देना है, तो आपको कुछ steps करने पड़ेंगे इसको इसमें आप क्या करोगे? इसमें आप separation करोगे पहले आप अपना protein separate तो कर लो फिर आपने जो separate किया, उसको purify कर लो purify तो कर लो, क्या impure ही थोड़े भी human being की body में inject कर दोगे, फिर इसमें थोड़ा preservative तो डाल लो ताकि ये थोड़ टाइम तक preserve तो रहे, इसका को शेल्फ लाइफ तो ये निकि आज प्रोटीन बना कल खराब हो गया ये जा के मानलो ये मुंबई में बना चन्डिगर पहुचने दली पहुचने टाइम लगेगा ना preservative तो डालो patient पहुचने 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 टाइम लगेगा ये सारे steps बायो सिंथेटिक फेज के बाद भी protein आपका यूज करने लायक नहीं है बायो सिंथेटिक फेज के बाद जो steps होंगे जिससे की protein आपका separate किया जाएगा, purify किया जाएगा preservative अला जाएगा और market में ले जाने लायक बन जाएगा इन सारे steps को आप downstreaming process कहते हो downstreaming process आप इनको कहते हो I hope this is very clear to you क्योंकि यहीं से question आते हैं बायो सिंथेटिक फेज क्या होता है expression क्या होता है then downstreaming process में क्या-क्या steps आजाते है समझ है downstreaming process समझ रहा है NCRT पे आजो चलो after completion of biosynthetic phase the product has to be subjected through a series of processes before it is ready for marketing as a finished product the processes include separation and purification क्या-क्या process separation होएगा, purification होगा which are collectively referred to as downstreaming processes the product has to be formulated with suitable preservatives such formulation has to undergo through clinical trials बगरा भी रहेगा उसका विनिकल ट्राइल होता है कि भईया क्या वो safe है human के लिए नहीं है strict quality control testing for each product is also required the downstreaming process and quality control testing vary from product to product खता में वेटा आपका chapter सिर्फ आपके questions है अब मुझे बताना बायो टेक्नोलोजी की कैसी समझ आपको आईए कैसी पकड़ा है कभी इतने अच्छी से समझ में आया भी था पहले कि नहीं आया था यह मुझे आप कॉमेंट सेक्शन में बताएंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा जानके अब बताओ कैसा है तुम्हें बायो टेक्नोलोजी बे कंट्रोल आया कैसा तुम्हें confidence आया जाया 25 बत्चा हो चाया 24 बत्चा हो I would like to know your feedback एक भी step अगर तुम्हें कहीं miss हो आया तुम्हें नहीं समझ में आरा तुम्हें पता होना चिये I would like to know एक भी step तुम्हें clear हो आया जो पहले नहीं clear था I would like to know Okay and thank you so much for your feedback पहले सी मैं आप लोगों को थांक्यू बोल रहे हूं Now, the process of separation and purification of expressed proteins expressed proteins का मतलब जो DNA के expression से बने हैं Of course, all proteins are expressed proteins before marketing is called इस step को क्या बोलते हैं? Simple question, downstreaming processing ठीक है जी Which of the following is not a component of downstreaming processes ये भी है, ये भी है, ये भी है expression नहीं है expression तो biosynthetic phase या upstream Biosynthetic phase को upstream process भी बोलते हैं Upstream process भी बोलते हैं ठीक है, इसी को biosynthetic phase भी बोलते हैं चलो, बहुत बढ़िया फटम, ये ही दो question थे मेरे पास Test के लिए आप ready हो जो मुझे लगते है, test के लिए आप ready हो अगर आपने इतनी महनत से ये 4-5 घंटे में chapter खतम किया है आपको कुछ नहीं गरना एक बर NCRT पढ़ो मेरे questions लगाओ, DPPs लगाओ आप दुनिया का कोई भी test देने के लिए ready हो जो की 2024 के नीट के pattern पैदे को ऐसे देने को तो कोई कुछ भी test बना सकता है पिल्कुल हमारा pattern चेंज हो गया है 2017-18 के बाद बिटा सब कुछ NCRT से आता है अगर आपको ये doubt है कि नई NCRT से आता है पुराणी NCRT से क्योंके बीस बार NCRT चेंज भी है कोई बात नी ये chapter तो सेम है नई और पुराणी NCRT में अगर कोई NCRT test आप करोगे या आप नीट 2014 का paper करोगे या 25 का paper करोगे एक भी question ऐसा नहीं है जो आप नहीं कर पाऊगे अगर आपने ये lecture मेरा लगा लिया है तो और इसके बाद NCRT पढ़ लिया है तो अच्छी तरीके से question practice आपका धर्म है आपकी speed नहीं आएगी अगर आपका नीट नहीं clear हो रहा है मुझसे पढ़ने के बाद अगर आपके bio में number नहीं आए है तो वो speed की problem होगी कभी concept की problem नहीं होगी question practice ना करने की problem होगी वो आप लोगों को जिम्बा लेना पड़ेगा question practice करने का और speed maintain करने का अगर आप दिन में 200 questions नहीं कर रहे हो तो problem है ठीक है 500 questions तो करो 100 questions तो करो speed तो build up करो जो clock के साथ ठीक है alarm लगा के अगर आपको lecture अच्छा लगा तो please let me know आप video को like कर दिजे आपके likes से ही मुझे पाई चलता है कि you really like my lecture and thank you so much for watching and जल्दी ही हम plus two के और chapters आप लोगों के लिए ले के आएंगे क्योंकि हम लोगों को December January में अपना plus two खतम करना है बोर्ड वाले बच्चों के लिए भी खतम करना है और जो neat वाला सिर बच्चा डॉपर बच्चा है उसके लिए भी खतम करना है January मेरा Crash Course आजाएगा उसमें सबसे पहले plus two ही खतम करेंगे I'll see you at the next chapter Thank you so much Bye Bye